प्रेजेंटेट बाई पतंजली शुद्ध सरसो तेल जहां सैसी की आए आँख में पानी स्वाद ऐसा की आए मू में पानी नमस्कार शाम के पांच बजने को हैं डिबेट के नमबर बंशो दंगल में आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है आपके साथ मैं हूँ चुत्रात्रेबाठी राजधाने दिल्ली में मचे हुए रण के बात होगी जो लगातार हर गुजरते दिन के साथ भी शड़ होता हुँ चला जा रहा है एक तरफ आमाद्वी पार्टी के मुक्या अरवंदी केजरवाल जिनके मुश्किले कम होने का नाम नहीं ले रही है 23 अपरेल तक के लिए उनकी न्याएक फिरासत बढ़ा दिया अरवंदी केजरवाल ने देश के सर्वोच दालत का दर्वाजा खटकटाया था इस उम्मीद के साथ ताकि उनको चुनाव प्रचार की इजाज़त मिल पाए पूरे मामले में एडी को नोटिस जारी किया गया है लेकिन 29 अपरेल को अगली सुनवाई होगी तब तक के लिए यारे के दिल्ली के मुख्यमंद्री को राहत नहीं मिल रही है वो फिलाल दिल्ली से अपनी सरकार चलाने के लिए वो फैसले जेल के भीतर से लेते रहेंगे ये बड़ी जानकारी निकल कर सामने आई है वही दूसरी तरफ आपको बता दे नौर्थी सीट जहांसे मनोश दिवारी तीसरी बार हैट्रिक लगाने की रादे से मैदान में उतरे है उनके सामने कॉंग्रिस पार्टी ने कनहिया कुमार को मैदान में उतार दिया है वैसे तो कनहिया कुमार ने पिछला 2019 का चुनाव बिहार के बेगुसराय से लड़ा था बुरी तरह से हार का सामना भी उनको करना पड़ा था गिराज सिंग के सामने लेकिन इस बार माना जा रहा है कि तेजस्वी यादब की वज़से लालू प्रसाद यादब ने उनको बाहर कर दिया यानि कि बिहार के बाहर वो चुनाव लड़े और उनको बिहार की किसी भी सीट से चुनावी मैदान में नहीं उतारा गया है लेकिन उत्तर पूर्वी दिल्ली के सीट बेहत महत अपुन होती चली जा रही है क्योंकि एक तरफ कनहया कुमार लगातार हुंकार भर वह है मनोश दिवारी को हराने के लिए दो तिहाई से जादा वहाँ पर पूर्वांजली मत दाता है 23 पीसिदी के आसपास मुसिम्मत दाता है ऐसे में कनहया कुमार अपना दंभर रहे है तो वही दूसरी तरफ सनातन के पक्षवाले और दूसरी तरफ देश विरोधी वाले कहकर कनहया कुमार पर वार कर रही है भारती जनता पार्टी मनोश दिवारी ने तीन लाग से जादा मतों से पिछले बार जीत दर्श की थी लेकिन इस बार की परिस्टी क्या रहेगी ये देखना महत्वपूर्ण हैगा पक्ष विपक्ष की महमान हमारे साथ जुडने वाले हैं क्योंकि दोनों ही तरफ से एक दूसरी पर वार पलट वार का दौर जारी है लेकिन इस सब की बीच नौर्थ इस्ट की सीट सबसे जादा महत्वपूर्ण हो चली है वनों उस देवारी के सामने क्या मुश्किले बढ़ेंगी या फर पिछले दो बार की तरह वो हैट्रिक मानने में काम्याब रहेंगे या फर करहिया कुमार बासी मार ले जाएंगे क्यूंकि उनके साथ कॉंग्रेस पार्टी के साथ इस बार आम आदबी पार्टी की ताकत भी जुड़ गई है नौर्थ इस सीट पर दस में से साथ वधायक आम आदबी पार्टी के हैं दोनों ही पक्षों के तमाम मेहमानों की मौजूद्गी रहेगी उनसे करेंगे बड़ी चर्चा दंगल में लेकिन उसके पहले हमारी रिपोर्ट देखिए देश में एंडिये बनाम इंडिया की चुनावी जंग जोरों पर है मगर सबसे दिल्चस्प दिल्ली की सियासत है यहां एक तरफ करप्शन के आरोप में जेल गए केजडिवाल सबसे बड़े सियासी संकट से गुजर रहे हैं जेल में ही उनकी भेट मुलाकातों का दौर चल रहा है दूसरी तरफ केजडिवाल के साथ गड़ बंधन करके दिल्ली की साथ में से तीन सीट पाई कॉंग्रिस ने ऐसा कैंडिडेट उटारा है जिसे लेकर सियासी पारा हाई है दिल्ली की उत्तरपूर्वी सीट से बीजेपी के मनोश तिवारी के मकाबले कॉंग्रिस ने करहिया कुमार को उतार दिया है इससे एक मेसेज जाएगा देश में कि हम मजबूती से लोग सभाचुनाव लग रहे हैं जो टुकले-टुकले गएंग का नितरतो करता हो ऐसे व्यक्ति को अगर कॉंग्रेस अपना परत्यासी बनाती है तो कॉंग्रेस अपनी मानसिक्ता का परचे दे रहे हैं हम आम लोगों के नियाय की बात पिटिकर हैं जितने rejected हैं उन सब को लेके जुन-जुना बजा रहा है और जिसको जहां लड़ाना चाहे लड़ाए दुनिया की कोई ताकत नहीं कि कोई मनोज तिवारी को हडा दे दरसल ये मुकाबला भीशन होने वाला है क्योंकि 28 फीस्दी से अधिक पूरवांचली वोटर और 23 फीस्दी मुस्लिम बहूल सीट पर दोनों के बीच कड़ी टकर की उमीद जताई जा रही है खासकर उस सूरत में जब आम आदमी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी एक साथ मिलकर चुराव लड़ रहे हैं तो ये मनोज तिवारी के लिए बड़ी चुनौती हो जाती है हाला कि 2019 के आकड़े देखे तो मनोज तिवारी ने उत्तर पूर्वी सीट पर 7,87,799 वोट पाए थे कॉंग्रेस प्रत्याशी शीला दिक्षित को 4,21,697 वोट मिले थे और आम आदमी पार्टी के दिली पांडे को 1,90,856 वोट मिल पाए थे ऐसे में अगर कॉंग्रेस और आपके वोट को जोड़ भी दिया जाए तो मनोज तिवारी के पास करीब पौने 2,00,000 वोट अधिक पड़ते हैं फिर भी उत्तरपूर्वी दिली सीट से कनहिया कुमार को उतारने के बाद बीजेपी सीट पर हो रही टकर को राष्ट भग बनाम टुकडे टुकडे गैंग से लेकर सनातन बनाम देश विरोधी तक की चुनावी टकर बता रही है हाला कि कनहिया कुमार के साथ मजबूती की बात ये है कि कॉंग्रेस और आपकी साज़ा ताकत के अलावा उन्हें लेफ्ट दलो की संगठित शक्ती का भी साथ मिलने वाला है और अगर उत्तरपूर्वी लोकसभा सीट के विधान सभा सीटों पर नज़र डाले तो इनकी दस सीटों में साथ आम आदमी पार्टी के पास और तीन बीजेपी के पास है जिसमें बुराडी, तिमारपूर, सीमापूरी, सीलमपूर, बाबरपूर, गोकलपूर और मुस्तफाबाद सीट आम आदमी पार्टी के पास है जबकि रोहतास नगर, घोंडा और करावल नगर सीट बीजेपी के पास विदान सभा में आम आदमी पार्टी की पकड़ क्या लोकसभा के वोटिंग पैटर्न को बदल पाएगी ये देखना होगा लेकिन उत्तर पूर्वी लोकसभा सीट पर मतदाताओं की संख्या के जाती धर्म वाले आंकडे देखे तो यहाँ 23 फीजदी मुस्लिम, 20 फीजदी OBC, 16 फीजदी दलित, 11 फीजदी ब्राहमर, 7.5 फीजदी गुर्जर, 4.5 फीजदी वैश और 4 फीजदी पंजाबी वोटर है और खास बात ये है कि इन में एक तिहाई वोटर पूर्वांचल यानि यूपी और बिहार के हैं जो मज़दूर, कामकाजी और छोटे कारुबारी बर्क के लोग है इस दिहाद से देखें तो बिहार में भगवा के रहने वाले मनोस्तिवारी की, बेगु सराय के रहने वाले कनहिया कुमार के बीच पुर्वांचली वोट को लेकर काटे की टकर हो सकती है उधर बिहार में जेडियू कह रही है कि लाली आदव के दबाव में कॉंग्रेस को मजबूरन कनहिया कुमार को बिहार से बाहर लाना पड़ रहा है अपने पुत्र के लिए प्रेम तो माने पपु यादव जी को टिकट से बेदखल कर दियाते हैं अब देखना होगा कि पांच चरण के मदान के बाद जब जब जटे चरण में दिल्ली के मतदाता वोट डालेंगे तो उत्तर पूर्वी दिल्ली की सीट पर वोटो का रुजहान क्या रहता है अनमोल बाली के साथ रामकिनकर सिंग दिल्ली आज तक कोल मिलाकर दिल्ली की लड़ाई इस बार बेहत दिल्शस्प होने वाली है कई ऐसे सवाल है जिसको लेकर हम चर्चा करने वाले दंगल में खास महमानों का पर्चे आप से करवाओं उसके पहले आपको बता दे अपसे थोड़ी देर के बाद प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी का एक्स्क्लोसिव इंटरव्यू आप देखने वाले हैं शाम साड़े पांच बजे से लगातार आज तक पर और अब दिल्ली के लड़ाई पर बात करने के लिए खास महमानों की मौझूदगी है उनका पर्चे आपसे करवाद देती हूँ शाजेल में जी राश्ची प्रवक्ता भारती जनरता पार्टी के हमारे साथ हैं राजिश गुपता जी मले स्पोक्सपरसन आमाद भी के हमारे साथ मौझूद है और साथ ही तैसीन पुनावाला जी पॉलिटिकल एनालिस थोड़ी देर में हमारे साथ जुड़ेंगे शाजे जी सबसे पहले आपसे ही शुरुबात करते हुए अब तो कनहिया कुमार ने पूरे जेन्यू की अपनी फौज के साथ यहां पर गोशो खरोशो लेकिन होश कहीं नहीं है होश होता तो इतना बड़ा आत्मगात इंडी अलाइंस नहीं करता सोचने वाली बात है आज के दोर में जहाँ एक तरफ है राश्ट धर्म राश्ट बाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुकडे तुकडे गैंग है जो सबसे उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किसी तरह से भी काटे की टकर है और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगु सराय में हमने देखा क्या ज होई जल्वा यहां पर बिखेरेंगे दर दर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते हैं लेकिन सब जानते हैं कि तुकडे तुकडे गाइंग भारत को तोड़ने वाले जो लोग लोग जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है यह उसे और इस बार फिर से कॉंगरेस से थाबित कर दिया है कि जिस सरह से राहुल गांधी बाकायदा जर्मिनी जाकर इंगलेंड जाकर भारत का अपमान करते हैं तिरसकार करते हैं एक-एक संस्थान का मज़ाक उडाते हैं जि भीक मांगते हैं कि भाई हमारी सरकार बदल दो जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो चाहे और जितने भी सुप्रीम कॉर्ट हो और इलेक्शन कमिशन हो आप देख रहे हैं कि चाहे आर्मी हो चाहे सरकार हो चाहे इलेक्शन कमिशन हो चाहे हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं उसके सरगना उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है राश्टरवादी ही नहीं ऐसे लोगों को जो कर्मट इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही अफसोस की बात है कि कॉंग्रेस में इस बात के तदीक कर लिया है अब बात कर लेती हूं राजेश जी सीधे आपके पास आते हुए अब बार-बार करने अकुमार के ओपर टुक्रे टुक्रे गैंक कहकर ये लोग बार कर रहे हैं अब समय के साथ आमाद्बी पार्टि और कॉंग्रेस पार्टि खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आप जाजपा का ये काम है कि वो एक ब्रांडिंग करने की कोशिश करती है अर्विन केदरिवाल जी पहे कोई नाम नहीं किसी चार्टृर्ट में नाम नहीं फाइयर में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना, शीश महल, संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नहीं, जिन चीजों से ट्रैक, टिकेट ब्लै किया, हर एक के ओपर एक ब्रांडिंग करनी है, तुकडे तुकडे गैंग, अरे भाई, अगर ऐधी कोई बात है, उसमें कोई सच्चाई है, तो आपके पास में, आप क्यों नहीं कोई कारवाई कर पाए आस तक, बेवज़े ऐसे ही शोर मचाते रहोगे, कि आपको नियाले पर भरुसा नहीं है, वैसे मुझे पता नहीं है, क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नियाले ने एक आदेश पारित करा, कि दिल्ली को पावर है, ट्रांस को तुकडे-Tुकडे करने की बात करता है, तो तो इसके खिलाफ ये एक्शन नहीं ले पाए, ये जूट बोलते हैं, ये ब्लैंडिंग है, सिर्फ लोगों के मन में बात को डालने की देश को असली बातने का काम, यहीं सोच करती है, कि अपने लोगों को यंदरी, ये बातत हैं सिर्फ जीतने के लिए, दूसरी बात भाए साब जो बोल रहते हैं, शायद जानते नहीं कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये थे, जिन लोगों को चोर कहने वाले, कट्टर बेइमान वाले कहने वाले, वहीं लोग इनकी मदद में हैं, और ये वो है, ज बेइमान हैं, और इनक्या तो आगाज हुआ था ना, अस्वरात से इनका अंजाम देखा अपने, क्या हो गया शराब पर, और यही इनके कहानी है, जाडू से दारू तक की, और इनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त, क्या उनको पता है कि मनी से सोडिया भी अभी बेली तकनी मिली, देड़ साल से जेल में हैं, अर्विन केशिवाल की हिरासत और बढ़ा दी गई है, के कविता जी को भी हिरासत में ले लिया गया है, सतेंद्र चेहन तो बहुत दिनों से अपने बाकाइदा मसाज करवा रहे हैं जेल में, तो अलगी कहानी है, तो किस दु भाई साब आप रहे हैं, आप किस दुनिया में रहे हैं, भाई साब थोड़ा अकबार पढ़ लिया है, अपने नेताओं के बारे में थोड़ा संग्यान ले लीजे ना, कहा हैं आपके सीम, पता तो करा लिए जी थोड़ा बहुत, अच्छा रहेगा आपके लिए, और आप आपको एक रिक्स्वेक्ट करणा और आप रिक्स्वेक्ट करणा और आप रिक्स्वेक्ट पूछना चाहता हूं प्रीम कोटने हमको पावर दी दिली के अंदर, वो पावर हमके क्यों चिंदी गई संसक्वेक्ट के अंदर, क्यों सुपाड़ी वाली पार्टी सेटर गई थे, चाहे दुरबेश वापको आपका चाहे जी प्रीज मैं बोलो, आपने कहा कि आपने का ट्राइल अभी पैंड प्रीम को लेट करा गया क्योंकि आप जाए और यूपी तो एजम चीज इसको नटकाती रहेंगी, एक टैक्क कर दो, एक एक नेगेटिव ब्रैंडिंग करो, और चलाते हो, यूपी एक की सरकार ने बनाया था यहां जाजिए दंबरम जोलता ही नहीं, आपके प्लीज तैसीन कुनावाला जी, कॉंग्रिस पार्टी राष्ट्रिया पार्टी है, लेकिन क्या उसको आरजेडी की पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में, ये आरूप बीजेपी वाले लगा रहे हैं, ये कहते हुए कि बेगुसराय से पार्टी की, तैसेन पुनावाला जी, तैसेन पुनावाला जी, तैंक ये चित्रा जी, आपके शो में मुझे शर्कत करने का मौका मेला, दो या तीन चीज को समझ लेते हैं, मैं किसी कॉलेज बच्चे के बारे में, क्यों बड़ा नहींता है, चोटा नहींता है, इस सारी चीजों में नहीं किर गाओ, हम दो या तीन चीज को समझ लेते हैं, भाजपा के प्रवक्ता यहां कहते हैं, कि दीश को तोड़ने की साधिश्ट, क्या मान लिए, इन्हों ने कहा कि दीश को टुकड़े टुकड़ा करना चाते हैं, और ये बात मानने ने प्रधान मंत्री जी ने भी कही, अब आप सोचे चितर जी और मैं आपकी दर्शकों के विवेक पे ये चोड़ता हूँ, कि मानने ये प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री मानते हैं, कि दीश के सबसे ताकत वर दुनिया के सबसे ताकत वर लोग है, रश्य और यूक्रीन के युद रुकाने व मैं आप जानते हैं, आप या तो उनका ट्रेडर दाउन कीजिए, या तो आप बोजे बोलेगा, मैं किसी के बीच में बात हो जाओ, उसके बाद आप बोलेगा, ठीक है, ओके, जिदर जी मैं एक चीज आपके शो में कहना चाहता हूँ, मैंने नोटिस के राजी जी बोल रह है, इतने हैं आप दाकत वर रहे हैं, कि आप रश्य युक्रीन का वार लुका तो एक लड़का जो उधारी पर कैंटीन में खाना खाता है, उसको देश को तोड़ने की साधिश बना रहा है, अंतर राश्य ग्रूप्स के साथ, आप आज तक उसको प्रोसिक्यूट नहीं कर कि देश के तोड़ने की साधिश है, उन्होंने आरोप लगाया कि माननिया प्रदानमंत्री को मारने की साधिश गौतम नवलखा ने, ये इमेल निकला, आज वो सारे केसे उन्होंने विड्रॉय किये, और जो इमेल था, वो गलत साबित हुआ, ये एनाये ने, मैं टीवी प लिप्ट है, चाहे बीफ बेशने वाले हो, चाहे वो फ्रॉड हो, चाहे वो इनके हिसाब से जो लोग मनी लॉंडर करते हैं, उन्हों ये लोग देश को बचाएगे, चलो मैं मैं मान दिया को अच्छी पार्टी देश को बचाना चाहती, वो कनहिया के ओपर को आरोप लग है, भले ही वो हार गये थे, गिर्रा सिंग वहां के कद्दावर मंत्री हैं, उन्होंने जीत हासल किते हैं, बहुत बड़े मार्जिन के साथ जीत हासल की थी, लेकिन पांच सालों दक लगातार करने हैं, कुमार ने बिहार में पूरी ताकट जोगी आंद में पता चला की आप उनको दली लेकर आए, इसका जवाब आपने नहीं दिया, लेकिन मैं अर्विंद बाजपेजी से देखा आपके उदारन से देता हूं, आज आप कहां पर एच चित्रा जी आप से तिफ विननती, मैं आप पूछना चाहता हूं, कहां है आप आज, आज कि देश के किस ह अगर मैं आपको पूछू, कि चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वान शो है, आपकी स्टूडियो से नहीं करी, क्या है मत्मूर आगे, आज तब की स्ट्रा जी की स्ट्रा जी है, आपको जैसे करना आप करोगे शो, यह कोई तर्क होता है, कि भाजपा कहेगी कि क अपने आपने आवस्ट उसने, आपको जैसे नहीं करें आप गलत उदारन देकर इसलिए फस गये हैं, क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूँ, दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है, इसी वज़े से हमारा शो नंबर वन है, लेकिन चुनाफ के वक्त वोटर बेगु सराय का आकर दिल्ली में वोट नहीं डालेगा, और दिल्ली का वोटर बेगु सराय में नहीं डालेगा, इस वज़े से ये सवाला शो जाता है, लेकिन अर्विंद वाजपे, इस सीदिया आपके पास आते हुए, वाजपे, आप कॉंग्रेस पार्टी अपने नेता को दिल्ली से उतारे, या बेगु सराय से उतारे, या जहां से मन वहां से उतारे, आप लोगों को क्या दिक्कत हो जाती है, उनके नेता है, जहां से उनको लगएगा चुनाव जीतने के सिती बनेगी, वहां से उतर जाएंगे मैदान में हमें कोई अत्राज नहीं है कोई अत्राज बिल्कुल नहीं है लेकिन अत्राज देश की जनता को है दिल्ली की जनता यह जानेगी कि इस आदमी का इत्यास क्या है यह आदमी का वो टुकड़े टुकड़े गैंग वाला जेन्यू में जो क्रिमिनल के एक्टिविटीज की थी उ तो ऐसे लोगों को जैब वोट मिलेगा और जिंदिगी आपर ये सक्स को गाली देते रहे आज कॉंग्रेस के पाले में कड़े हो गए और ऐसे सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा ये देश की जन्त को गुमराण नहीं कर सकते हैं करेंगी अलाल कि क्या बैकराउंड है लेफ पाले नहीं लड़ सकते इसलिए तो मिल गए ने कॉंग्रेस और आप और दोनों कों लोगे कॉंग्रेस की गर्दन तक ये ब्रस्टा चार में डूबे हुए हैं इनके सीर्ट सेनेता अभी भी वेल पे हैं और यही हाल आप वालों का हो गया है इनके मुक्यमत्री भी जैल मे हैं सेज्जी अधब भी जैल में हैं सतन्दर जैन भी जैल में हैं पंजाम में तेंच्वार्ण जेल में क्या बोलेंगे चुनाओं में देश की जनता को ये ज़्यादा देर आप मूर्क नहीं बना पाएंगे गुम्रा नहीं कर पाएंगे ये बात तय हैं और इसलिए मनोस सिवारी जी के पीछे चैरा है मोदी का चैरा मोदी की घरंटी मतलब बोधी की विस्ट जनीता दस सालों के जो काम है दिली की जनता भी देख रही है देश की जनता भी देख रही है क्या बात झेंगे किस मुंसे चनावां में जीतने एक लें कि झाले हैं यह तो इनको बताना कि और से बीजेपी के नेताओं के ओर से ठीक है सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादव के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रसाद्यादव इस वज़र से बह दो जर्मोही बोल रहा है ना यह बात तो सही है कि कनया वाक पुटता में तेजस्वी से बहुत आगे और यह बात भी सही है कि अटश्री को ढर लगता है का अगर कनया जैसे लोग आ गए तो कहीं तेजस्वी जो साइद एज्यूकेशन उनकी सबको मालूम है कहीं वह लुगों का है और उनसे उंचा है और ब्यार की जो भविश्य है वो चिराग पासवन में भी दिखता है लालू यादव किसको काटेंगी पॉल्टिक्स में कोई काटेंगी थोड़ी देर के लिए तो काटेंगी तैसीन कुनावाले जी आप जबादें बियार से किसी को लालू बहुत जरूरी है जो नारे भी लगनेंगे और यह कॉंग्रेस पार्टी और आमादवी मिलकर जो नारे लगाएंगी वो वही सारे नारे हैं जो कनहिया जी लगाते थे अफजल हम शरमिंदा हैं तेरे कातिल जिन्दा हैं भारत की बरबादी तक जंग चलेगी जंग चलेग है इसके रावा अगर मैं आपको पता दू जो उनकी ट्वीट से हैं अगर मैं शादी करूंगा तो अपनी बीवी से कहूंगा कि अपना जो है अपना नाम कर दो भारत माता की जै सोचिए यह किस तरह की बाते जो शक्स करता है वो है और यह नारे होंगे कॉंग्रेस और आम आ ऑफेश सफेश्व हिंदू विरोधि देश व रोधि है वह पूरी तरह से और यह उन्होंने आप सबूत भी देदिया कर फ़िए तरह से भारत विन कंज पार्टी और आमांडी पार्टी के बारे में हम जानते हैं सित्राजी मैं उत्तर देता हूं एक कॉंग्रेस और आम आपनी पार्टी हिंदु विरोधी मैं दुवारा से कहता हूं बीफ कंपनी से चंदा इन लोगों ने चंदा का धंदा किया बीफ कंपनी से 200 करोड उपे यह कह रहे हिंदु विरोधी राजीश भाई को और मुझे यह कह रहे हैं इनसे मैं सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बार नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरी दीश लिखिला यह भाजपा की ऑफिशल प्रवक्ता ने आज तक के मंच पेका है अब चित्रा जी मैं आपसे अगर करता हो हाथ चित्रा जी यह आज तक की इंडिया टुड़े की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट थी जो नारे लगाए गए थे यह बाहर से थे वो ओडियो फॉरेंसिक जाज गलत थी आज तक की जाज थी यह कोट में भी साविट हुई गलत नहीं यह यह रिपोर्ट गलत निकली यह जो नारे निकले उसके बावचूद आज तक के मंच पे आके दो पुलिटिकल राष्ट्र क्या सित्रा जी आपको आज तक को यह लगता है कि और फॉचर में लगाए कि करने के लिए यह किस तरह की बाद ही वुर्ट के इस आप तरकों पर इसका विरूट कि यह आप पर जीने बाच्पई जी ने बाच्पई जी ने तर्क दिये उस तर्क से नहीं होता ने डिबेट चितरा जी नहीं इसे डिबेट करता हूँ अगर आप चार बार यह कहेंगे कि मैं छोड़ कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूँ आप छोड़ कर जा सकते हैं अगर हम राली में स्पीच दे रहे होते हैं तो वहाँ पर वन वे कम्निकेशन होता है आप भी जानते हैं आने की जुरत नहीं है एनिवे मैं नहीं चाहूंगी आप छोड़कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाज़े उसके बाद जबाद जबाद देंगी इसलिए करते कि एक हमारा फ्लोट उट जाए और जंता तक सच ना जाए अगर हमें कोई जैनुएन बात पर रोके मैं इस चीज को मानता हूं यह रोकते हैं ताकि हमारी बात ना जाए इनकी स्ट्रेटिजिया में एक्स्पोस करना है लेकिन अपनी बात समाप करना जाता हू चीज करने को त्यार हूं वह अच्छी डिवेट है यहां आकर कहना हाइपोटेटिकली दो रास्ट्रे पार्टी देश के तोड़ने के नारे लगाने वाले चुनों के दागयां और भाजपा के राश्ट्र प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे इक है इसमें मुझे सक्त चित्रा जी और यह जाएज है आप किस बास के आधार पर यह कह रहे हो तो इस पर मुझे आपको जबाब लेगा था जी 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 चित्रा जी मैं आप से ये कहना चारी हूं कि देखे इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाइदा कर्काइदा कर रॉड्र में पररोसिक्यूट में पेंडिंग है इन्होंने भी पी क्या कि ग्रोसेक्यूट नहीं हुआ हुआ जाते है चीजोरा जे जाते हैं यह जनűश है नहीं के तो वकील हे जामना चल रहा होता है चाहिवा शाहर के सारा की प्रोफ सबकい सामने दिया गय को कि उन्होंने उस वंग जा उमर खालीद ये सब नारे लगा रहे थे तो वह वहाँ पे मौझूद नी थे और उन्होंने इसके साथ समर्थन नहीं किया बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम होगणाइस कराया है नहीं उसके लिए कभी माफी मांगी है तो क्यों नहीं हम मानें कि आप फिसमें वो इनारे नहीं लगाएंगे इसी जिस वक्तत्व के लिए जिस भारत विरोधी नारों के लिए आपने उनका चैन किया है और आपने उनको उमीदवार बना है तो आपको क्या लगता है कि किसी को कुसी और तरीके के आशंका होगी कि को इनारे नहीं लगाएंगे आपकी सोच है यह पुरी तरह से दर्शाती है कि जो इनसान इस तरह के भाशन और गनाइस करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और उम्मीदवार बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे कि नहीं कनहिया कुमार तो देश जोडने वाले लोगों में से हैं भारत जोडो यातरा में जो लोग मौजूत होते हैं कि उनमें से एक है भारत तोडो यातरा का में एहम भूमिका निभाने वाला कनहिया कुमार उसको प्रतीक बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने और आपने इसको सुभी कारा है ये देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो सबसे भद्दे और गंदे नारे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी नहीं मांगी गई एक एक इनसान जाएगा करेया कुमार की रैली में और ये पूछेगा कितने शर्मिंदा भाई तुम हमारे सुप्रीम कोड को लेकर बताओ देश की बरबादी की बनोकावना करते हो है ना इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की समृद्धी होगी निशानला तब कहते ना तब मानते है पर्सेप्चन को बहुत बड़े पैमाने पर लेकर जा रही है और मेरे सवाल ये भी राजिश गुप्ता जी देखे आप में और कॉंग्रिस पार्टी में सीटों का ताल मेल हो गया अब सब कुछ बड़ा गुड़ गुड़ होकर आप लोग चुनावी मैदान में जा रहे ह तो वहाँ पर क्लीन स्वीप एक तरफा फैसला होता रहा है मनौश तिवारे जिस सीट से जीते हैं नौर्थी सीट से वहाँ पर एक तरफा मुकाबला है पचास-पच्पन फीसदी से जादा वोट उनको हसल हुए है दोनों लोग मिल भी जाएंगे अगर तो क्या कर लेंग इंकंबंसी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनिया बदल देंगे 2019 के चुनाव में पुलवावा के ऊपर खेला गया सेनाव के ऊपर वोट मांग लिया गया इस बार वह वाला चुनाव नहीं है ज्ल्कूरвин धीर्यू की बाद करने वाले लोग और शादय धी कहरें कि सथानातर के खिलाफ हैरे कौन सथानातर के खिलाफ है नोगर बडना अचम्बा होता है जो लोग सथानातर को मांनते ही नी Less कि बात करने लगते हैं मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे आईए मैं तो दो 2 के निवाande की तने खिलाप हैं और मिरी एक बात को समझिए कि आप बैठके कहते हैं कि लोग जाके भी नौशकmbлы not कश्टिल को सुक्रबस नवरातरी कि बहुत बहुत शुश्बाबना जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किसी तरह से भी काटे की टककर है और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगु सराय में हम भारत को तोड़ने वाले जो लोग हैं जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है यह उसे और इस बार फिर से कॉंग्रेस से थाबित कर दिया है कि जिस तरह से राहुल गांधी बाकाइदा जर्मिनी जाकर इंग्लेंड जाकर भारत का अपमान करते हैं तिरसकार करते हैं एक एक संस्थान का मज़ाक उडाते हैं जिससे मनीशंकार एयर जाते हैं रशलमान कुरुची जाते हैं पाकिस्तान से भीक मांगते हैं कि भई हमारी सरकार बदल दो जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो जितने भी सुप्रीम कॉर्ट हो और इलेक उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है राश्टरवादी ही नहीं ऐसे लोगों को जो कर्मत इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही अफसोस की बात है कि कॉंग्रेस ने इस बात के तदीक कर लिया है और मान लिया है कि वाकई में वो शेहनशाय आजम है तुकड़े तुकड़ कहकर ये लोग बार कर रहे हैं सब्सक्राइब के साथ आहमाद्वी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं हो जाएगा राजेश जी देखिए चित्रा जी भाजपा का ये काम है कि वो एक ब्रांडिंग करने की कोशिश करती है अर्विन केद्रिवाल जी पर कोई नाम नहीं किसी चार्डशीट में नाम नहीं एफाई एर में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना शीश महल संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नह किया हर एक के ओपर एक ब्रांडिंग करनी है तुकड़े तुकड़े गैंग अरे भाई अगर ऐसी कोई बात है उसमें कोई सच्चाई है तो आपके पास में सारी एजनसीज है आप इस देश में एजनसीज को 49 पार्टियों के इलावा जिसके साथ आपका गढ़बंदन है उन दिल्ली के फिवर में नयाले ने एक आदेश पारित करा कि दिल्ली को पावर है ट्रांपर पॉस्टिंग की वो भी आपने संसेट में छीन लिया तो ये सिरफ ब्रैंडिंग करते हैं लोगों के मनों में कुछ बात को जानते हैं अगर किसी की इतनी जुरत हुई इस देश मे को असली बातने का काम यहीं सोच करती है कि अपने लोगों को यंदरी यह बाटते हैं सरफ जीतने के लिए सबस्क्राइब बता दू करनहिया कुमार के किस अभी पेंडिंग है दूसरी बात भाई साब जो बोल रहते हैं शायद जानते नहीं कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े यह थे जिन लोगों को चोर कहने वाले कटर बे-इमान वाले कहने वाले वही लोग इनकी मदद में है और ये वो है जो कटर बे-इमान है और इनकी तो आगाज हुआ था था ना अस्वरात से इनका अंजाम देखा अपने क्या हो गया शराब पर और यही इनकी कहानी है जाडू से दारू तक की और उनको क्या पता नहीं किता नहीं किया हो रहा है शक्त kya पता है कि मनी-स-सोडिया भी पे इनको बेली तक नहीं मिली मिली ए और देर साल से जेल में है अर्विन केशिंवाल की हiraसत और बळा दि गई है कि कविता जी को भी हiraसत पर ले लिया गया है सतेंडर जेहन तो बहुत दिनों से अपने बाकाइदा मसाज करवा रहे हैं जेल में वो अलगी कहानी है तो किस दुनिया में भाई साथ अब रहे हैं आप किस दुनिया में रहे हैं भाई साथ थोड़ा अग्बार पढ़ लिदी आ aigon kवारा के खिे खिला अधालत अधालत पने जाने के लिए और बाकातर केस करने के लिए इन्नोंने मन्सूरी दी ती भूल rót gente है भाई ठीक है हाँ बोले राजी जी मैं जवाब दू और न्यायले रहत नहीं दे रहा है ना मुख्यमंद्री को चित्रा जी बिल्कुल ठीक कहा कि हमने हमने मंदूरी दी थी हम तो हम तो कह रहे हैं अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो ना तो आपके एजनसी क्या कर रही है शा चाहता हूं कि अपने आपने कहा कि आपने का ट्राइल अभी पेंडिंग है अगर कोई आदमी देश के खिलाब बोल रहा है ट्राइल पेंडिंग चलता रहा आर्विन केजरिवाल जी को तो आपने पीमें एक्ट में बंद कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आदमी इतना लेट क्यों हो गया क्योंकि इसको लेट करा गया क्योंकि आप जाने को कुछ ही नहीं और यूपी तो एजम्ची इसको नटकाती रहेंगी एक टैक कर दो आप फिर एक नेगिटिव बैंडिंग करो यूपी एक की सरकार ने बनाया था यह आपके पर रहते हैं तैसीन पुनावाला जी कॉंग्रिस पार्टी राष्ट्रिय पार्टी है लेकिन क्या उसको आरजेडी की पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में यह आरूप बीजेपी वाले लगा रहे हैं यह कहते हुए कि बेगुसराय से पिछले बार चु पार्टी की तैसेन पुनावाला जी तैकिए चित्रा जी आपके शो में मुझे शरकत करने का मौका में ला दो या तीन चीज को समझ लेते हैं मैं किसी कॉलेज बच्चे के बारे में यह बड़ा नहींता है चोटा नहींता है इस सारी चीजों में नहीं किर गाओ हूं हम दो कोई व्यक्ति एक कॉलेज का बच्चा जो उधारी पर खाना खाता है उधारी चुकाने के मुश्किल होती है वो देश को तोड़ रहा है और यह लोग आज तक उसको प्रॉसेक्यूट नहीं कर पाए अच्छा खुद ही कहते हैं कि प्रॉसेक्यूशन की जो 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 इज प्रॉसेक्शन की जो जो तो एक लड़का जो उधारी पर कैंटीन में खाना खाता है उसको उस देश को तोड़ने की जो साधिश बना रहा है अंतराश्यों ग्रॉप्स के साथ आप आज तक उसको प्रॉसेक्यूट नहीं कर पाए आज तक को जेल में नहीं है अच्छा देखें मैं आपको दूसरा एक उधारन देता है आप ही के आज तक पर मैं आता था एनाए डेश की सबसे प्रत्तम इंव किये और जो इमेल था वो गलत साबित हुआ यह एनाए ने में टीवी पे चाटी ठोक कर के रहा हूं मैं आज तक पर इस चीज के उपर और मैंने प्रदान मंतरी का साथ दिया कि मेरे प्रदान मंतरी को मारें यह कैसे लोग है अरे यह ऐसे लोग है चित्रा जी जो इलेक्ट यह लोग देश को बचाएगे चलो मैं मान दिया कोई अच्छी पार्टी देश को बचाना चाहती वो कनहिया के उपर को आरोप लगा दी बात यह लेकिन मैंने जो सवाल पूछा था तहसीम कुनावाले जी आपने उसका जबाब नहीं दिया बिहार के बाहर लाने की क्या ज जीत हासल की थी लेकिन पांच सालों दक लगातार करनेया कुमार ने बिहार में पूरी ताकत जोगी आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं फिर आप उनको दिल्ली लेकर आए इसका जवाब आपने नहीं दिया लेकिन मैं अपने उम्मीद्वार अगर मैं आपको पूछू कि चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वन शो आप क्यू स्टूडियो से नहीं करी क्या है मतूरा गए आज तब की स्ट्रा जी की स्ट्राइजी आपको जैसे करना आप करोगे शो यह कोई तर्क होता है कि भाजपा कहेगी कि कॉंग्रिस इसकी स्ट्राइजी क्या है कि बारी है प्लीज ठीक है ठीक है ठीक है अर्विंद वाजपेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उदारन देकर इसलिए फस गए हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूँ आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़े से हमारा शो नंबर वन है लेकिन चु bark के वक्त वोटर वेगुसराय काकर दिल्ली में वोट नहीं डालेगा और दिल्ली का वोटर वोटर वीगुसराय में नी में डालेगा विशपेस आपके पास आते कि हमें कोई अत्राज नहीं है कोई अत्राज बिलकुल नहीं है लेकिन अत्राज देश की जनता को दिल्ली की जनता को थे भूल गए खालिद को आज तक जवान पे नाम नहीं आए कि खालिद की बेल क्यों नहीं हो यह है ऐसे लोगों को क्या वोट मिलेगा और जिंदिगे बर यह सक्स कांग्रेस को गाली देते रहे आज कांग्रेस के पाले में खड़े हो गए ऐसे सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा यह देश की जन्ता को गुमरान नहीं कर सकते हैं करेंगे लाल कि क्या बैकराउंड है लेफ्टिस्ट रहे ना पूरी जिंदिगी कांग्रेस को गाली देते रहे कि नहीं देते रहे सबसे ज़्यादा अगर मुखर कोई होता था तो यह लेफ्ट वाली लोग होते थे आज यह बड़े बारे इतासी बन रहे हैं और यह आपके साथ सपोर्ट ले रहे हैं पहले यहार मान चुके हैं यह तो कि अकेले नहीं लड़ सकते इसलिए तो मिल गए ने कांग्रेस और आप और दोनों कों लोग हैं कांग्रेस की गर्दन तक यह ब्रस्टा चार में बोलेंगे चुनाओं में देश की जनता को यह ज्यादा देर अब मूर्ख नहीं बना पाएंगे गुम्रा नहीं कर पाएंगे यह बात तैय है और इसलिए मनोस्तिवारी जो काम की है और खाली मनोस्तिवारी जी के पीछे चैरा है मोधी का चैरा मोधी का चैरा मतलब मोधी क कि विश्रिस नीता दस सालों के जो काम है दिली की जनता भी देख रही है देश की जनता भी देख रही है क्या बात रहे हैं यह थे लोगों को ऐसा देखें जेडिव की नेताओं के ओर से ठीक है सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादव के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रसाद्य यादव इसे सब इसलिए मोदी जी कहते हैं यह पुत्र मों वाले लोग है लालू जी का पुत्र मों ही बोल रहा है ना यह बात तो सही है कि कनया वाकपुरता में तेजस्वी से बहुत आगे हैं और यह बात बीजिए कि उनके पिता श्री को डर लगता कि अगर कनगिया जैसे लोग आ गए तो कहीं तेजस्वी जो साइद एजूकेशन उनकी सबको मालूम है कहीं वह एजूकेशन में कंपीट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे कहीं ब्यार की जंता के विश्वास उनकी तरफ चला गया तो थोड़ी ज़र के लिए तो कार तो तैसीन कुनावाले जी आप जबादे बीजिए लालूट साथ यादव नहीं चाहते हैं कि पेजस्वी यादव कि चवी कमजोर हो इसलिए कनहया कुमार उभरते वे लीडर उनको बाहर कर दिया गया शाज़े इसके बाद में फौर अ हैं तेरे कातल जिन्दा हैं भारत की बरबादी तक जंग चलेगी जंग चलेगी भारत के तुकड़े तुकड़े होंगे इन्शालला इन्शालला तो ये नारे लगेंगे मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई टक्कर होंगी तो आप समझ जाईएगा और क किस तरह की बाते जो शक्स करता है वो हैं और ये नारे होंगे कॉंग्रेस और आम आद्नी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासिस्पद है और पर फिर से कॉंग्रेस दिखा रहे ये साफ तौर से क्या उसका चरितर है क्या कितनी विरोधी सनातन विरोधी हिंदू विरोधी देश विरोधी है वो पूरी तरह से और यह उन्होंने आप सबूत भी दे दिया कनहिया जी का कैंडिटेशर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी पार् चाप का जुसेंगे, एक कांग्रेस और आम आपनी पार्टी हिंदु विरोधी में दुवारा से चाहिए हों, बीफ कमपनी से चंदा, इन लोगों ने चंदा का धंदा किया, बीफ कमपनी से, धाई सो करोड उपे ये कह रहे हिंदू विरोधी राजीश भाई को और मुझे ये लोग कह रहे इनसे मैं सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बाद नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरे दीश लिखिला ये भाजपा की ओफिशल प्रव अब लगे ये जो नारे लगे थे उस कॉलेज के अंदर ये आज तक कि और राहुल कवल की रिपोर्टी मैं अपने चित्रा जी में जिए किसी के बीच में ने बोलता हूं जब ये बीच में बीचते आप का सम्मानित कैस्ट तो चित्रा जी आपको कि बात हो जाए हुँए चित्रा जी ये आज तक की इंडिया टुडे की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट थी, कि वो जो नारे लगाए गए थे ये बाहर से थे, वो और्डियो फॉरेंसिक जाज गलत थी, आज तक की जाज थी, ये कोट में भी साबित हुई गलत नहीं ये रिपोर्ट कलत निकली है, जो नारे निकले, उसके बावचूद आज तक के मंच पर आके दो पुलिटिकल राश्ट्रिय पार्टी के बारे में भाजपा के प्रवक्ता इस तरह के जूट कह रहे है, चित्रा जी क्या इस पर अब्जेक्शन होना चाहिए या नहीं होना आप आज तक को यह लगता है कि चित्रा जी आपको अज तक को यह लगता है कि और पावच्पा के लिए और यह फूर после नने चिख करें अब बाजपई जी ने बाजपई जी ने तर्क दिए उस तर्क से नहीं होता ने डिबेट चितरा जी नहीं इसे बेट करता हूं आप मुझे माफ कर दीजे मैं जा रहा हूं जोड़ेता हूं अगर कहीं लगेगा तो वो इंटरप करेंगी रहा ठीक है ओके अगर आप लाइब डिवेट में आप चार बार यह कहेंगे कि मैं छोड़कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूं आप छोड़कर जा सकते हैं को समझना होगा जब हम डिबेट का हिस्सा होते हैं तो एक दूसरे के बीच पर क्रॉस कर्शन करते हैं अगर अगर हम रैली में स्पीच दे रहे होते हैं तो वहाँ पर वन वे करते हैं और यह इसलिए करते कि एक हमारा फ्लोट उट जाए और जन्ता तक सच ना जाए अगर हमें कोई जैनुएन बात पर रोके मैं इस चीज को मानता हूं यह रोकते हैं ताकि हमारी बात ना जाए इनकी स्ट्राटिजिया में एक्स्पोस करना है लेकिन अपनी बात समा हो वह अच्छी डिवेट है यहां आकर कहना हाइपोटेटिकली दो रास्ट्रे पार्टी देश के तोड़ने के नारे लगाने वाले चिनुप के दान्मया और भाजपा के राश्ट्र प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे इक है इसमें मुझे सक्त अब्जेक्शन है चित जी चितरा जी मैं आपसे यह कहना चारी हूँ कि देखे इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाइदा हाई कॉर्ड में पेंडिंग है इन्हों ने भी भी क्या क्या कि प्रोसीक्यूट नहीं हुआ ना तो हमारी एजिंसी है और यह तो उनका यह तो इनका दावा है और यह तो इनका जूट है ना यह तो वकील है यह जानते गार मामना चल रहा होताया है तो जाहरे को उसकों पर प्रोग्राम ओंगि मांगी है तो क्यों नहीं हम माने कि आ तत्व के लिए जिस भारत विरोधी नारों के लिए आपने उनका चैन किया है और आपने उनको उमीदबार बनाई है तो आपको क्या लगता है कि किसी को उसी और तरीके के आशंका होगी कि वो इनारे नहीं लगाएंगे आपकी सोच है ये पूरी तरह से दर्शाती है कि जो इस तरह के भाशन और्गनाईज करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और उम्मीदवार बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे ये कि नहीं करनेया कुमार तो देश जोडने वाले लोगों में से हैं भारत जोडो यातर का में एहम भूमिका निभाने वाला करनेया कुमार उसको प्रतीक बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने और आपने उसको सुभीकारा है ये देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो सबसे भद्दे और गंदे नारे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी न नुकाबना करते हो है ना इसके लिए अरे देश के आबादी होगी देश की समर्दी तब कहते ना तब मानते देश चित्राजी पार्टी से भी रियक्शन ले ले लेती हूं फिर उसके बाद वरना दो लोगों में ये डिवेट रह जाएगी दो लोगों राजिश गुपता में सीटों का ताल मेल हो गया अब सब कुछ बड़ा गुड़ गुड़ होकर आप लोग चुनावी मैदान भी जा रहे हैं लेकिन पर दो चुनाव की नतीजे अगर हम आप देखें तो वहाँ पर क्लीन स्वीप एक तरफा फैसला होता रहा है मनुश तिवारी जिस सीट से जीते हैं नौर्थी सीट से वहाँ पर एक तरफा मुकाबला है 50-55 फीसदी से जादा वोट उनको हसल हुए हैं दोनों लोग मिल भी जाएंगे अगर तो क्या कर लेंगे आप मनुश तिवारी जी का वोट प्रतिशत में तो दोनों मिल कर भी उनका कुछ भी बिगारते में दिखाई नहीं दे रहे हैं अगर 2019 के लिहाज से देखे तो पार्टी वह यह पार्टी चुनाव लड़ रही है जो लोग तंसर को खतम करना चाहती है जो सविधान को बदलना चाहती है शादिया ने बाद बार कहा कि यह वाले नारे लगेंगे देखे कैसे लोगों को उकसाते हैं कि टू नीशन ठेरियों की बात करने वाले लोग और कि सनातर के खिलाफ है अरे कौन सनातर के खिलाफ है नुजया बड़ा अचमबा होता है जो लोग सनातर को मानते ही नहीं वो सनातर की बात करने लगते हैं मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे आए मैं तो दो बार का विदाये कूँ मैं तो जमीन पर चलता हूँ अब जमीन पर ताके राश्टरबाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुक्डे तुक्डे गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं कि किसी तरह से भी काटे की टकर है और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगु सराय में हमने देखा क्या जलबा था करहिया भाई साब का अब ये वही जलबा यहां पे बिखेरेंगे दर दर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते हैं लेकि कि जिस तरह से राहुल गांधी बाकाइदा जर्मिनी जाकर इंग्लेंड जाकर भारत का अपमान करते हैं तिरसकार करते हैं एक एक संस्थान का मजाक उडाते हैं जिस तरह से मनी शंकार रयर जाते हैं रशल्मान खुरुचिन जाते हैं पाकिस्तान से भीक मांगते हैं कि भ चाहे इलेक्शन कमिशन हो, चाहे सुप्रीम कॉर्ट हो, हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं, उसके सरगना, उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है, राश्टरवादी ही नहीं, ऐसे लोगों को जो करमट इतने हैं, तो मुझे लगता है बहुत ही अफ आपके पास आते हुए, अब बार-बार करनेया कुमार के ओपर टुकड़े टुकड़े गैंक कहकर, ये लोग बार कर रहे हैं, सनावाद्वी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है, ऐसे में बचाफ करना क्या आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं हो जाएगा, राजेशी, देखें चित्रा जी, भाजपा का ये काम है, कि वो एक ब्रांडिंग करने की कोशिश करती है, अर्विन केद्रिवाल जी पे कोई नाम नहीं, किसी चार्ट शीट में नाम नहीं, एफाइयर में नाम नहीं, लेकिन शराब सरगना, शीश महल, संजे सिंग जी का क कोई सच्चाई है, तो आपके पास में सारी एजनसीज है, आप इस देश में एजनसीज को 49 पार्टियों के इलावा, जिसके साथ आपका गढ़बंदन है, उन तीन एजनसीज को भी आप गढ़बंदन की तरह इस्तवाल करते हो, ED को, CBI को, Income Tax को, दिल्ली की पुलिस आप के पास में, आप क्यों नहीं कोई कारवाई कर पाई आज तक, बेवज़े ऐसे ही शोर मचाते रहोगे, कि आपको नयायले पे भरुसा नहीं है, वैसे मुझे पता नहीं है, क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नयायले ने एक आदेश पारित करा, कि दिल्ली को पावर है, पुस्टिंग की वो भी आपने संसेट में छीन लिया तो ये सिरफ ब्रैंडिंग करते हैं लोगों के मनों में कुछ बात को जानते हैं अगर किसी की इतनी जुरत हुई इस देश में इतनी हिम्मत हुई कि वो भारत को भारत को तुकड़े-Tुकड़े करने की बात करता है तो शाल जाजी आप जब आप दे दीजिए उसके बाद बाकिन अगरत करता हैं बिल्कुल जली से चित्रा जी करने कुमार के खिलाफ केस अभी पेंडिंग है दूसरी बात भाई साब जो बोल रहते हैं शायद जानते नहीं कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये असवरात से इनका अंजाम देखा अपने क्या हो गया शराब पर और यही इनके कहानी है जाडू से दारू तक की और इनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त क्या उनको पता है कि मनी से सोडिया भी अभी इनको बेली तक नहीं मिली देड़ साल से जेल में है अर्विन पर रहे हैं भाई सब्सक्राइब थोड़ा अगबार पढ़ लिए अपने नेताओं के बारे में थोड़ा संग्यान ले लीजे ना कहा है आपके सीम पता तो करा लिए जी थोड़ा बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए जब आपको याद है आपने क्या कहा था ठीक है अपन सब्सक्राइब करता हूं लेकिन मैं आपको एक रिस्पेक्ट करणा और आप तो रिस्पेक्ट पूछना चाहता हूं पूछना चाहता हूं अपने आपने कहा कि आपने का ट्राइल अभी पैंडिंग अगर कोई आदमी देश के खिलाप बोल रहा है अरविन केजरिवाल जी को तो आपने प्येमें बंद कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आदमी तुकडे-टुकडे की बात कर रहा था उसमें ट्राइल पैंड आपके पास आते हुए प्लीज तैसीन पुनावाला जी कॉंग्रिस पाटी राश्ट्रिय पार्टी है लेकिन क्या उसको आरजेडी की पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में यह आरूप बीजेपी वाले लगा रहे हैं यह कहते हुए कि बेगुसराय से पिछली बार चुनाव लड़े हार गए दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब में साफ क्या दिया कि यह बिहार में नहीं रहेंगे इनको बाहर भेजिए इस वज़़े से कनिया कुमार को बिहार से बाहर का टिकट देना पड़ा है क्या मजबूरी बन गई है कॉंग्रिस पार्ट अब आप सोचे चितर जी और मैं आपकी दर्शकों के विवेक पे यह चोड़ता हूँ कि मानने ये प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री मानते के दीश के सबसे ताकत वर दुनिया के सबसे ताकत वर लोगे रश्य और उक्रीन के युद रुकाने वाले इंडों कोई व्यक्ति एक कॉलेज का बच्चा जो उधारी पर खाना खाता है उधारी चुकाने को मुश्किल होती है वो देश को तोड़ रहा है और ये लोग आज तक उसको प्रोसेक्यूट नहीं कर पाए अच्छा खुद ही कहते हैं कि प्रोसेक्यूशन की जो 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 इजाज़त है अच्छी साल जी मैं ऐसे डिबेट नहीं करता हूँ मैं आप जानते हैं आप या तो उनका फेडर दाउन कीजिए या तो आप मोजे बोलेगा चीज़तर जी मैं एक चीज़ आपके शो में कहना चाता हूँ मैंने नोटिस किया राजी जी जी बोल रहे थे मैं जो भाज़प जी आप इतने ताकतवर लोग हैं इतने आप ताकतवर कि आप रश्य युक्रियन का वाउ लुका तो एक लड़का जो उधारी पे कैंटीन में खाना खाता है उसको देश को तोड़ने की साधीश बना रहा है अंतर राश्य ग्रूप्स के साथ आप आज तक उसको प्रॉस् प्रदानमंत्री को मारने की साधिश गौतम नव लखाने लिए इमेल निकला आज वो सारे केसे उन्हों ने विड्रॉक किये और जो इमेल था वो कलत साबित हुआ यह ने टीवी पे चाटी ठोक कर रहा हूं मैं आज तक पर इस चीज के उपर और मैंने प्रदानमंत्री का स सारे गलक कामूं में लिख थे चाहे बीफ बेचने वाले हो चाहे वो फ्रॉड हो चाहे वो खुड इनके हिसाब से जो लोग मनी लॉन पिर पैसे लिए इन लो यह लोग देश को बचाएगे चलो मैं मान दिया कोई अच्छी पारटी देश को बचाना चाती वो कनिया के कुछ सराय में उनको चुनाव लड़ते हुए देखा है भले ही वो हार गये थे गिरासिंग वहां के कदावर मंत्री हैं उन्होंने जीत हासल की थी लेकिन पांच सालों दग लगातार करनेया कुमार ने बिहार में पूरी ताकत जोगी आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी अगर मैं आपको पूछू कि चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वन शो है आपकी स्टूडियों से नहीं करी क्या है मत्रूरा गई आज तब की स्ट्रा जी की स्ट्राइजी आपको जैसे करना आप करोगे शो यह तर्क होता है कि भाजपा करेगी कि अरवंद बाजपाईजी की बारी है प्लीज ठीक है ठीक है अरवंद बाजपेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उदाहरन देकर इसलिए फस्ट गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूँ दरशक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़े से हमारा शो नंबर बन है लेकिन चुनाफ के वक्त वौटर बेगुसराय का कर दिल्णी में मोट नी डालेगा और दिल्ली का वोटर बेघू सराय में डालेगा इस वज़ए वहांplement जिते सीधरस आते वे वाज्फेस आप कौंग्रेस पार्टी अपने नेता को दिल्ली से उतारे या बेगू सराय से उतारे या जहांसे मन वहाँ से उतारे आप लोगों को क्या दिक्कत हो जाती है उनके नेता है जहां को लगेगा चुनाबजीतने के सितीब बनीगी वहां से उतर जाएंगे मैदान में कि हमें कोई इतराच बिलकुल नहीं है लेकिन इतराच देश की जंतां अन्ट है दिली की जंतां या जानेगी कि इस आदमी का इत्यास क्या है यह आदमी का वो टुकड़े टुकड़े गैंग वाला जेन्यू में जो क्रिमनल के एक्टिविटीज की थी उसमें एक खालिद भी बंद हुआ थे एक स्टुडेंट इनके साथ के थे भूल गए खालिद को आज तक जवान पे नाम न को गुमरान नहीं कर सकते हैं करेंगे लाल कि क्या बैक्राउंड है लेफटिस्ट रहें ना पूरी जिंदगी कॉंग्रेस को गाली देते रहें कि नहीं देते रहें सबसे ज़्यादा अगर मुखर कोई होता था तो यह लेफट वाली लोग होते थे आज यह बड़े बारे जाता अभी भी बेल प्यूंग है और यही हाला आपवलों का हो गया है इनके मुक्यमत्री पी जेयल में है सातंदर जैन भी जेल में हैं पंजाम में तिंचार मिनिस्टर जेल में क्या बोलेंगे चुनावा में देश की जनता को ये ज्यादा देर आप मूर्क नहीं बना पा कि यह घृट रहे हैं कि अभागे वह देश हैं लाट कर रहे हैं तो वह सो देखे लिएंपनी आति हैं ब्लोगों को एसा जेडियू के नेताओं के ओर से वीजेपी के नेताओं के ओर से ठीक है सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादब के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रसाद्य यादब लालू जी का पुत्रमो ही बोल रहा है न ये बात तो सही है कि कनईया वाकपुर्ता में तेजस्वी से बहुत आगे हैं और ये बात ही सही है कि अनके प्ताश्री को डर लगता है कि अगर कनईया जैसे लोग आ गए तो कहीं तेजस्वी जो साइद एजूकेशन उनकी सबको मालूम है कहीं वह एजूकेशन में कंपीट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे कहीं ब्यार की जंता के विश्वास उनकी तरफ चला गया तो क्या होगा लेकिन यह भूल जाते हैं कि चिराग पासवन भी ब्यार में हैं वो भी उनीका भी कद वह है जो इन लोगों का है और उनसे उंचा है और ब्यार की जो भविश्य है वो चिराग पासवन में भी दिखता है लालू यादब किसको काटेंगी फॉल्टिक्स में कोई काटेंगी ठोड़ी जर के लिए तो काटेंगे तो तैसी लिए इसके बाद में फॉर्ट अच्छा बोलीजे दस सेकंड बोलीजे शाज़े मैं देखिए मैं आपको मैं ब्रेकिंग न्यूस बता दूं आपको चित्रा जी बहुत जरूरी है जो नारे भी लगनेंगे और यह कॉंग्रेस पार्टी और आमादी मिलकर जो नारे मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई टकर होगी तो आप समझ जाएएगा और कनिया जी ने ना तो कभी इसके लिए माफी मांगी है इसके रावा अगर मैं आपको पता दू जो उनकी ट्वीट से हैं अगर मैं शादी करूंगा तो अपनी बीवी से कि अपना जो है अपना नाम कर दो भारत माता की जै सोचिए ये किस तरह की बाते जो शक्स करता है वो है और ये नारे होंगे कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासेस्पद है और एक बर फिर से कॉंग्र इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी पार्टी के बारे में थम सब जानते ही है तितरा जी मैं उत्तर देगा है मुझे लगता है इस पर तैसी जी आप जवाब दे दीजे बोलिए बोलिए मैं इस पहले इस पर टूपे ये कह रहे है हिंदू विरोधी राजीश भाई को और मुझे ये लोग कह रहे है इंसे मैं सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बार नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरी दीश लिखिला ये भाजपा की उफिशल प्रवक्ता अब चित्राजी मैं आप से अघ्रफ करता है आज चो बहुर्ट करता है चितरा जी यह आज तक थी इंडिया टुडे की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट ती कि वो जो नारे लगाए गए थे यह बाहर से थे वो और यो फॉरेंसिक जाज गलत थी आज तक की और की की जाज थी यह कोट में भी साविट हुई गलत नही यह रिपोर्ट कलत निकली है जो नारे निकले उसके बावचूद आज तक के मंच पे आके दो पुलिटिकल राश्ट्रिय पार्टी के बारे में भाजपा के प्रवक्ता इस तरह के जूट कह रहे है चितरा जी क्या इस पर अब्जेक्शन होना चाहिए और नहीं होना चाहि सब्सक्राइबर है अगर आप आप चार बार ये कहेंगे कि मैं छोड़ कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूँ आप छोड़ कर जा सकते हैं लेकिन इस बात की गरिमा को समझना होगा जब हम डिबेट का हिस्सा होते हैं तो एक दूसरे के बीच में क्रॉस क्रेशन करते हैं अगर हम रैली में स्पीश दे रहे होते हैं तो वहाँ पर वन वे कम्मुनिकेशन होता है आप भी जानते हैं इस बात को आप इतने सीनियर हैं मुझे तो यह संजाने की जूरत नहीं है एनिवे मैं नहीं चाहूंगे आप छोड़कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाजय उसके बाद जबाद देंगी वो लिए मैं इसलिए कहारा हूं चाहिए चाहिए इसलिए कर लोट जाए और जनता तक सच ना जाए अगर हमें कोई जैनूइन के रोकते था कि हमारी बात ना जाए लेकिन अपनी बात समात करना जात हूं बाद पर जींच बुद्द उठा है उन मुद्दों में तर्थ था हम उस पे अपोस कर सकते हम कह सकते चेदाग जी बड़े नेता है चीज़ स्वी बड़े नेता है कर नहीं या नहीं है उस चीज़ पे मैं डिबेट करने को त्यार हूँ वह अच्छी डिबेट है यहां आकर कहना हाइपोटेटिकली दो राष्ट्र पार्टी देश के तोड़ने के नारे लगाने वाने चिनुप के दागया और भाजपा के राष्ट्र प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे एक है इसमें मुझे सकत अबजेक्शन है चित्रा जी और यह जाइज है आप किस बास के आधार पर यह कह रहे हो तो यह जबाब लेगा था आप उनको इतना बोलने देंगी जी जी चित्रा जी मैं आपसे यह कहना चारी हूं कि देखे इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाइदा हाइपार्ट में पेंडिंग है इन्हों ने भी पूटे ना यह तो कि ले यह जानते हैं गर मामना चल रहा होता है तो जाहर एक कोर्स इस पर तैकर करता है और सारे की सारा प्रूफ सबके सामने दिया गया है ऐसा कोई भी लिए डिया गया है कनेया कुमार को कि उन्होंने उस वख जा उमर खालीद यह सब नारे लगा रहे तो क्यों नहीं है कि आप इनारे नहीं लगाएंगे इसी जिस वक्तत्व के लिए जिस भारत विरोधी नारों के लिए आपने उनका चयन किया है और आपने उनको उमीदवार बना है तो आपको क्या लगता है कि किसी को कुसी और तरीके की आशंका होगी कि वो इनारे नहीं लगाएंगे आपकी सोच है, यह पुरी तरह से दरशाती है कि जो इनसान इस तरह के भारशन औरगनाईस करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और उम्मीदवार बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे ये कि नहीं कनहिया कुमार तो देश जोडने वाले लोगों में से हैं भारत जोडो यातरा में जो लोग मौजूद होते हैं कि उन मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी नहीं मांगी गई है एक एक इनसान जाएगा करेया कुमार की रैली में और यह पूछेगा कितने शर्मिंदा हो भाई तुम हमारे सुप्रीम कोड को लेकर बताओ देश की बरबादी की मनों काबना करते हो है ना इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की सिम्रिदी होगी इंशानला तब कहते ना तब मानते देश चित्रणी अमादी पार्टी से भी रियक्शन ले लेती हूँ फिर उसके बाद बढ़ना दो लोगों में ही ये डिबेट रह जाएगी दो लोगों राजिश गुप्ता जी आ पर चुनावी मैदान में जा रहे हैं लेकिन पर दो चुनाव की नतीजे अगर हम आप देखें तो वहाँ पर क्लीन स्वीप एक तरफा फैसला होता रहा है मनुझ तिवारी जिस सीट से जीते हैं नौर्थी सीट से वहाँ पर एक तरफा मुकाबला है 50-55 फीसदी से जादा व मनुझ तिवारी जी का वोट प्रतिशत में तो दोनों मिलकर भी उनका कुछ भी बिगारते वे दिखाई नहीं दे रहे हैं अगर 2019 के लिहाँ से देखें तो देखें चित्रा जी हर चुनाव एक अलग चुनाव होता है 2015-14 का जो चुनाव था वो कॉंग्रिस की एंटिंकमंसी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनिया बदल देंगे 2019 के चुनाव में पुलवा चाहती है जो सविदान को बदलना चाहती है शाधिया ने बाद बार कहा कि ये वाले नारे लगेंगे देखे कैसे लोगों को उकसाते हैं कि टू नीशन थेरियू की बात करने वाले लोग और शाधिया बड़ा अचंबा होता है जो लोग सब्सक्राइब को मानते ही नहीं व लोगों से सुनिये लोग क्या किरें लोग कितने खिलाफ हैं और मेरी एक बात को समझिये कि आप बैटके कहते हैं कि लोग जाके राष्टवाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुक्डे तुक्डे गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया आया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं कि इसी तरह से भी काटे की टकर है और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगु सराय में हमने देखा क्या जलबा था कर नहीं या भाई साब का अब ये वही जलबा यहां पे बिखेरेंगे दर दर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते हैं लेकिन सब जानते हैं कि तुकडे तुकडे गाइंग भारत को तोड़ने वाले जो लोग हैं जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है और इस बार फिर से कॉंग्रेस से साबित कर दिया है कि जिस सरा से राहुल गांधी बाकाइदा जर्मिनी जाकर इंग्लेंड जाकर भारत का आप मान करते हैं तिरसकार करते हैं एक एक संस्थान का मज़ाख उडाते हैं जिससा से मनी शंकार रयर जाते हैं रशलमान कुरुची जाते हैं पाकिस्तान से भीक मांगते हैं कि भई हमारी सरकार बदल दो जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं चाहे सर्जिकल स्ट्राइ हो हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं उसके सरगना उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है राश्टरवादी ही नहीं ऐसे लोगों को जो कर्मत इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही अफसोस की बात है कि कॉंग्रेस में इस बात के तदीक कर लिया है और मान लिया है कि वाकई में वो शेहनशाय आजम है तुकड़े तुकड़े गैंग के ठीक है मैं बात कर लेती हूँ राजेशी सीधे आपके पास आते हुए अब बार बार करनेया कुमार के ओपर तुकड़े तुकड़े गैंग कहकर ये लोग बार कर रहे हैं अब एक काम है कि वो एक ब्रांडिंग करने की कोशिश करती है अरविन केदरिवाल जी पहे कोई नाम नहीं किसी चार्डशिट में नाम नहीं एफ़ाइर में नाम नहीं लेकिन शराप सरगना शीश महल संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नहीं जिन चीज़ों से ट्रैक के इलावा जिसके साथ आपका गढ़बंदन है उन तीन एजेंसिस को भी आप गढ़बंदन की तरह इस्तवाल करते हो एडी को सीबी आई को इंकम टैक्स को दिल्ली की पुलिस आपके पास में आप क्यों नहीं कोई कारवाई कर पाया आस तक बेवदे ऐसे ही शोर मचाते रह अगर किसी की इतनी जुरत हुई इस देश में इतनी हिम्मत हुई कि वो भारत को भारत को तुकडे-तुकडे करने की बात करता है तो इसके खिलाफ ये एक्शन नहीं ले पाए ये जूट बोलते हैं ये ब्लैंडिंग है सिर्फ लोगों के मन में बात को डालने की देश को असली बातनी का काम यहीं सोच करती है तो अपने लोगों को यंदरी ये बातते हैं सिर्फ जीतने के लिए शाल जाजाजी आप जब आप दे दीजिए उसके बात बाकी महान अपास है तो बिल्कुल जली से चित्रा जी करहिया कुमार के खिलाफ केस अभी पेंडिंग है दूसरी बात भाई साब जो बोल रहते हैं शायद जानते नहीं कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे केने«ए वालेए कटर बेहिए निकी मदद में हैं और ये वो है जो कतर बेहिमान हैं और इनक過 आगाज हुआ था ना ? आसवारात से انका अंजाम देखा अपने क्या हो गया शराब पर और यहीं के कहानी है ज़ाडू से दारू सकी और उनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त कि उनको पता है कि मनीस सोडिया भी अभी इनको बेली तक नीम ली देड़ साल से जेल में है अरविन केशिवाल की रासत और बढ़ा दी गई है कि एक कविता जी को भी हिरासत पर ले लिया गया है सतेंद्र चेहन तो बहुत दिनों से अपन संग्यान ले लिजे ना कहा हैं आपके सीम पता तो करा लिए जी थोड़ा बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए जब आपको याद है आपने क्या कहा था ठीक है ठीक है में जबाब दूँ और न्यायले रहत नहीं दे रहा है ना मुख्यमंत्री को शाध्या जी ने बिल्कुल ठीक कहा कि हमने हमने मंदूरी दी थी हम तो हम तो कह रहे हैं अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो ना तो आपके एजंसी क्या कर रही है शाध्या दीने कहा कि मैं करता हूं लेकिन मैं आपको एक रिस्पेक्ट करवा और आप तो एक बात पुछना चाहता हूं कि अपने आपने कहा कि आपने का ट्राइल अभी पेंडिंग है अगर कोई आदमी देश के खिलाप बोल रहा है ट्राइल पेंडिंग चलता रहा अर्विन केजरिवाल जी को तो आपने प्येमें अक्ट में बंद कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आदमी तुक्डे तु आपके पास आते हुए प्लीज तैसीन पुनावाला जी आपके पास आते हुए प्लीज तैसीन पुनावाला जी कॉंग्रिस पार्टी राष्ट्रिय पार्टी है लेकिन क्या उसको आरजेडी की पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में ये आरूप बीजेपी वाले लगा रहे हैं ये कहते हुए कि बेगुसराय से पछली बार चुनाव लड़े हार गए दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब में साफ कह दिया कि ये बिहार में नहीं रहेंगे इनको बाहर भेजिए इस वज़े से कनिया कुमार क को बिहार से बाहर का टेकर देना पड़ा है क्या मजबूरी बन गई है कॉंग्रूस पार्टी की तैसीन पुनावाला जी तैंकिए चित्रा जी आपके शो में मुझे शरकत करने का मौका में दो या तीन चीज को समझ लेते मैं किसी कॉलेज बच्चे के बारे में क्यों बड अच्छकों के विवेक पे ये चोड़ता हूं कि मानन ये प्रधान मंत्री और रह मंत्री मानते के देश के सबसे ताकत वर दुनिया के सबसे ताकत वर लोगे रश्य और युक्रीन के युद रुकाने वाली इंडोग है कोई व्यक्ति एक कॉलेज का बच्चा जो उधारी पर खाना खाता उधारी चुकाने को मश्किल होती है वह देश को तोड़ रहा है और यह लोग आज तक उसको प्रोसेक्यूट नहीं कर पाएं अच्छा खुद ही कहते हैं कि प्रोसेक्यूशन की जो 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 इजाज़त है वह आम आदमी पार्टी की सदकार या एची दॉड जो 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 जाए हम ठोड़ा से चाहिए मैं और यह विपास्ति इंडियोत जो की जो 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 आपता ख़ोड़ बहुंचंद नहीं होगा तो जो तो एक लटका जो उधारी ने केंटीन में खाना कहता है इस अस देश को तोड़ने की उसा आज तक को जेल में नहीं है अच्छा देखें मैं आपको दूसरा एक उदारन देता है आप ही के आज तक पर मैं आता था एनाए देश की सबसे प्रत्थम इन्वेस्टिगेटिंग एजनसी आतकवाद के खिलाव कि देश के तोड़ने की साधिश है उन्होंने आरोप लगाया कि माननिया प्रधान मंत्री को मारने की साधिश गौतम नव लखा ने यह इमेल निकला आज और जो सारे केसे उन्होंने विड्रॉय किये और जो इमेल था वो गलत साबित हुआ यह ने टीवी पे चाटी ठोक कर के रहा हूं मैं आज तक पिता इस चीज के उपर और मैंने प्रधान मंत्री का साथ दिया कि मेरे प्रधान मंत्री को मारें यह कैसे लोग है अरे यह ऐसे लोग है चित्रा जी जो इलेक्ट्रोल बॉन्स का चंदा का ध से लेते इन लोग यह नोग देश को बचाएगे चलो मैं मान दिया को अच्छी पार्टी देश को बचाना चाहती वो कर रिया के उपर को यह आरोप लगा है लेकिन मैंने जो सवाल पूछा था तहसीं कुनावाले जी आपने उसका जबाब नहीं दिया बिहार के बाहर लान बिहार में पूरी ताकत जोगी आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी के नेता नहीं चाहते हैं फिर आप उनको दिल्ली लेकर आए इसका जवाब आपने नहीं दिया लेकिन मैं अर्विंद बाजपेजी अपने उमीद्वार को मैं आरे हूं आरे हूं अर्विंद किसे में आप आप कहा पर रहार में हूं अगर मैं आपको पूछू कि चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वान शो है आप क्यू स्टूडियों से नहीं करी क्या है मतूरा गए आज तब की स्ट्रा जी की स्ट्राटीजी आपको जैसे करना आप करोगे शो यह कोई तर्क होता है कि भाजपा कहेगी कि कॉंग्रिस की स्ट्राटीजी क्या है वाजपा वाले कहेगे अटिस साल का जो यह बालत है अर्विंद वाजपेजी की बारी है प्लीज ठीक है ठीक है अर्विंद वाजपेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उधारन देकर इसलिए फस गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूं दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़े से हमारा शो नंबर वन है लेकि सराय से उतारे या जहां से मन वहां से उतारे आप लोगों को क्या दिक्कत हो जाती है उनके नेता हैं जहां से उनको लगेगा चुनाव जीतने के सिती बनेगी वहां से उतर जाएंगे मैदान में कि हमें कोई अत्राज नहीं है कोई अत्राज बिलकुल नहीं है है लेकिन अत्राज देश की जंता को है दिली की दिली जंता यह जानेगी कि इस आदमी का इत्यास क्या है यह आदमी का वो टुकडे टुकडे गेंग वाला ज jijए हैंbas जो क्रिमिनल के एक्टिविटीज की थी उसमें एक खालिद भी बंद हुआ थे एक स्टुड़ेंटिन के साथ के थे भूल गए खालिद को आज तक जवान पर नाम नहीं आए कि खालिद की बेल क्यों नहीं हो इसे लोगों को क्या वोट मिलेगा और जिंदिगे बर ये सक्स का कॉंग्रेस को गाली देते रहें आज कॉंग्रेस के पाले में कड़े हो गए और ऐसी सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा ये देश की जन्ता को गुमराण नहीं कर सकते हैं करेंगे लाल कि क्या बैकराउंड है लेफटिस्ट रहें ना पूरी जिंदिगी कॉंग्रेस को ग कॉंग्रेस और आप और दोनों को लोगे कॉंग्रेस की गर्दन तक ये ब्रस्टा चार में डूबे हुए हैं इनके सीर्ट सेनेता अभी भी वेल पे हैं और यही हाला आपवलों का हो गया इनके मुक्यमत्री भी जेल में हैं सटंदर जेन भी जेल में हैं पंजाम में तीन मनोस टिवारी जी काम की हैं और खाली मनोस टिवारी जी के पीछे चाहरा है मोड़ी का चाहरा मौभी का च्यरह मतलब मोदी की गरंटी मतलब मोदी की विस्रेसनिदा स्वाल यह पूछे जा रहे हैं कि तेजस्फी यादब के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना चाहते हैं लालू प्रसाद्यादव इस विज़र से बाहर भी जा दिया गया है इसमें रत्तिवर भी सचाई है कि या आप लोग की वल महौल बनाने के लिए इस लिए मोधी जी कहते है नहीं यह पुत्रमोव वाले लोग हैं लालू जीं का पुत्रमो ही बोल रहा है ना यह बात तो सही है है जो इन लोगों का है उनसे उंचा है और ब्यार की जो भविश्य है वो चिराग पास्वन में भी दिखता है लालू यादव किसको काटेंगी पॉल्टिक्स में कोई कार सकते हैं थोड़ी देर के लिए तो कार सकते हैं नहीं चाहते हैं कि तेजस्पी यादव कि शवी कमजो हो इसलिए कनहिया कुमार उभरते वे लीडर उनको बाहर कट दिया गया शाज़े इसके बाद में फॉर अच्छा बोलीजे दस सेकिंड बोलीजे शाज़े देखिए आपको मैं ब्रेकिंग न्यूस बता दूँ आपको चित्रा जी बहुत जरूरी है जो नारे भी वो ही सारे नारे हैं जो कनहिया जी लगाते थे अफजल हम शर्मिंदा हैं तेरे कातल जिंदा हैं भारत की बरबादी तक जंग चलेगी जंग चलेगी भारत के तुकडे तुकडे होंगे इन्शालला इन्शालला तो ये नारे लगेंगे मुझे लगता है आपको लगता है कोई टक्कर होगी तो आप समझ जाएएगा और कनिया जी ने ना तो कभी इसके लिए माफी मांगी है इसके रावा अगर मैं आपको बता दू जो उनकी ट्वीट्स हैं अगर मैं शादी करूंगा तो अपनी बीवी से कहूंगा कि अपना जो है अपना नाम कर दो भारत माता की किजे सोचिए यह किस तरह की बाते जो शक्स करता है वह है और यह नारे होंगे कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासेस्पद है और एक बर फिर से कॉंग्रेस दिखा रही है साफ तौर से कि क्या उसका क्या कि इस विरोधी हंदू विरोधी देश विरोधी है वो पूरी तरह से और यह उन्हों ने आप सबूत भी मैं कनहिया जी का कैंडिटेचर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रिस पार्टी और आम आदनी पार्टी के बारे में तुम सब जानते ही है तितरा जी मैं उत्तर देड़ू चीक है मुझे लगता है इस पर तैसी जी आप जवाब दे दीजे बोलिए मैं इस पहले इस पर जवाब देता हूं तीन चास चीज शाजिया ने कही एक के कॉंग्रिस और आम आदनी पार्टी हिंदू विरोधी है मैं दुवारा से कहता हूं बीफ कंपनी से चंदा इन लोगों ने चंदा का धंदा किया बीफ कंपनी से धाई सो करोड उपे ये कह र मैं हैं अगर इस तरह के नारे नहीं लगे इस तरह के नारे नहीं लगे आप इनको बुला कर आप इनको एक्सपोज करें इस तरह का जूट फैला जा रहा ह। पर देखे。 शाज़ा जी प्लीज उनके बाद हुजर तरा बोलेगा वो जैसे ही चुप होंगे मैं आप से जवाब दे लूँगी मैं आप से जवाब दे लूँगी तैंक यू चितरा जी चितरा जी यह आज तक की इंडिया टुडे की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट कि वो जो नारे लगाए गए थे यह बाहर से थे वो ओडियो फॉरेंसिक जाज गलत ही आज तक की और की जाज थी यह कोट में भी साबिट हुई गलत नहीं यह यह रिपोर्ट गलत निक से लाग चीज़ अपमें से अगरी ना करें कांग्रेस से ना करें आप राजीष भाई से आप आप आंड़ी पार्ट क्या चितरा जी आपको अर्वाज टक को लगता है कि कॉंग्रस और आम आद्मी पार्टी से नारे लगाए एक जो भाजपा कह और यह फूचर में करेंगे अब था यह तरक दिए उस तरक से नहीं होता नहीं तरक से नहीं होता है यह जोड़ देता हूं अगर आप लाइब डिवेट में आप चार बार ये कहेंगे कि मैं छोड़कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूँ आप छोड़कर जा सकते हैं जब हम डिवेट का हिस्सा होते हैं तो एक दूसरे के बीच में क्रॉस क्रेशन करते हैं अगर हम रैली में स्पीच दे रहे होते हैं तो वहाँ पर वन वे कम्मूनिकेशन होता है आप भी जानते हैं इस बात को आप इतने सीनियर हैं अगर मैं नहीं चाहूंगे आप छोड़कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाजय उसके बाद जबाद देंगी वो हमें कोई genuine बात पर रोके मैं भी उस चीज को मानता हूँ यह रोकते हैं ताकि हमारी बात ना जाई इनकी strategy है strategy हमें expose करना है लेकिन अपनी बात समाप करना जाता हूँ बादपरी जी ने कुछ मुद्ध्य उठा है उन मुद्धों में तर्थ था हम उस पर अपोस कर सकते हम क पर राश्टर प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे इक है इसमें मुझे सकत अब्जेक्शन है चित्रा जी और यह जाइज है आप किस बात के आधार पर यह कह रही हो तो इस पर मुझे अब्जेक्शन है जी जी चित्रा जी मैं आप से यह कहना चारी हूँ कि देखे इस पर दाथ के लिए कणहिया कुमार जी जाने जाते हैं। नहीं थे और उन्हों ने उसके साथ समर्थन नहीं किया बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम उगनाइस करा आए नाही उसके लिए कभी माफ ये माफ्य उत्व मांगी तो क्यूं जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और उम्मीदबार बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे ये कि नहीं कनहिया कुमार तो देश जोडने वाले लोगों में से हैं भारत जोडो यातरा में जो लोग मौजूद होते हैं कि उन संदेर आ रहे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी नहीं मांगी गई एक एक इंसान जाएगा करेया कुमार की रैली में और यह पूछेगा कितने शर्मिंदा भाई तुम हमारे सुप्रीम कोड को लेकर बताओ देश की बरबादी की मनोकाबना करते हो है ना इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की समर्दी होगी निशानला तब कहते ना तब मानते देश चित्रा जी अमादी पार्टी से भी रियक्शन ले लेती हूँ फिर उसके बाद बढ़ना दो लोगों में ही एडिवेट रह जाएगी दो लोगों राजिश गुप मैदान भी जा रहे हैं लेकिन पर दो चुनाव की नतीजे अगर हम आप देखें तो वहाँ पर क्लीन स्वीप एक तरफा फैसला होता रहा है मनुझ तिवारे जिस सीट से जीते हैं नौर्थी सीट से वहाँ पर एक तरफा मुकाबला है 50-55 फीसदी से जादा वोट उनको हस दो देखें चित्रा जी हर चुनाव एक अलग चुनाव होता है दोजार पंदरा चौदा का जो चुनाव था वो कॉंग्रेस की एंटिंकंबंसी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनिया बदल देंग 2019 के चुनाव में पुलवावा के ऊपर खेला गया सेनाव के ऊपर वूट मांग लिया गया इस बार वो वाला चुनाव नहीं है लोग समझ चुके हैं कि इलेक्टरल बॉंड का धंदा करने वाली पार्टी जो जिपक्षियों को बंद गेल में करने वाली पार्टी वो ये प कौन सनातर के खिलाफ हैं नुजा बड़ा अचमबा होता है जो लोग सनातर को मानते ही नहीं वो सनातर की बात करने लगते हैं मेरी एक रिक्वेस्ट आपसे आए मैं तो दो बार का विदाय को मैं तो जमीन पर चलता हूं आप जमीन पर आए मेरे साथ में घुम ये मैं शाद् दूसरवाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुक्डे तुक्डे गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किसी तरह से भी काटे की टकर है और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगु सराय में हमने देखा क्या जलबा था कर नहीं या भाई साब का अब ये वही जलबा यहां पे बिखेरेंगे दर दर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते हैं लेकिन सब ज जिस तरह से राहुल गांधी बाकाइदा जर्मिनी जाकर इंग्लेंड जाकर भारत का अपमान करते हैं तिरसकार करते हैं एक एक संस्थान का मजाक उडाते हैं जिस तरह से मनी शंकार रयर जाते हैं रशल्मान कुरुचिन जाते हैं पाकिस्तान से भीक मांगते हैं कि भई ह हमारी सरकार बदल दो जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो चाहे जितने भी सुप्रीम कॉर्ट हो और इलेक्शन कमिशन हो आप देख रहे हैं कि चाहे आर्मी हो चाहे सरकार हो चाहे इलेक्शन कमिशन हो चाहे सुप्रीम कॉर्ट हो हमेशा सि को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं उसके सरगना उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है राश्ट्रवादी ही नहीं ऐसे लोगों को जो कर्मत इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही अफसोस की बात है कि कॉंग्रेस में इस बात के तदीक कर लिया है और मान लिया है कि वा बार करनेया कुमार के ओपर टुकड़े टुकड़े गैंक कहकर ये लोग बार कर रहे हैं अब सब्सक्राइब के साथ आमादभी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं हो जाएगा राजेश जी देखिए चित्रा जी भाजपा का ये काम है कि वो एक ब्रांडिंग करने की कोशिश करती है अर्विन केद्रिवाल जी पे कोई नाम नहीं किसी चार्ट शिट में नाम नहीं एफ़ाइर में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना शीश महल संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नह किया हरे एक के ओपर ब्रांडिंग करनी है तुकडे तुकडे गैंग अरे भाई अगर ऐसी कोई बात है उसमें कोई सच्चाई है तो आपके पास में सारी एजनसीज है आप इस देश में एजनसीज को 49 पार्टियों के इलावा जिसके साथ आपका गढ़बंदन है उन तीन इजनसीज को भी आप गढ़बंदन की तरह इस्तेमाल करते हो ED को CBI को income tax को दिल्ली की पुलिस आपके पास में आप क्यों नहीं कोई कारवाई कर पाया आस तक बेवजय ऐसे ही शोर मचाते रहोगे कि आपको नियाले पे भरोसा नहीं है वैसे मुझे पता नहीं है क्योंकि किसी की इतनी जुरुत हुई इस डेश में इतनी हिम्मत हुई कि वह भारत को भारत को तुकड़े-टुकड़े करने की बात करता है तो से खिलाफ ये अक्षन नहीं ले पाए ये जूट बोलते हैं ये ब्लैंडिंग है सफ लोगों के मन में बात तको डालने की देश को असल चित्रा जी कनहिया कुमार के खिलाफ केस अभी पेंडिंग है दूसरी बात भाई साफ जो बोल रहते शायद जानते नहीं कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये थे जिन लोगों को चोर कहने वाले कट्टर बेइमान वाले कहने वाले वही लोग इनकी मदद में हैं और ये वो हैं जो कट्टर बेइमान हैं और इनकी तो आगास हुआ था ना अस्वरात से इनका अंजाम देखा अपने क्या हो गया शराब पर और यही इनकी कहानी है जाडू से दारू तक की और इनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त क्या उनको पता है कि मनी से स मसाज करyas रहे हैं जेहली है, तो ऐह अलगी कहानी है, तो किस दुन्या में भाय साहब आप रहरो हैं, आप नहीं दूनी हैं, ठुछा आप रहा हैं, पता तो करालीजी थोड़ा रहेगा आपके लिए, आप पो यार लगा हैं, झबले हैं, आपके बार क्निया कुमार के खाला अदालत में जाने के लिए और बाखादा केस करने के लिए इन्होंने मन्जूरी दी थी भूल जाते हैं भाई साब हम लों को याद रहता है ठीक है पूत चीक कँ चीक शीता जी ने बिल्कुल ठीक कहा कि हमने मन्दूरी दी हम तो हम तो कह रहे हैं अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो ना तो आपकी एगंसे क्या कर रही है शाद्यादी ने कहा कि मैं अपने मैं अखबार नहीं पढ़ता है शाद्यादी मैं बहुत अच्छी तरीके देपड़ता हूं विद ओल्ड रिस्पक्ट जब आप टीवे पर आती थी मैं आपको भी बड़ा सब्बान करता था और करता हूं लेकिन आपको एक क्यों आदमी देश के खिलाब बोल रहा है चलता रहा अर्विन केजरिवाल जी को तो आपने प्या में बंद कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आदमी तुक्डे तुक्डे की बात कर रहा था उसमें ट्राइल पेंडिंग है इतना लेट क्यों हो गया क्योंकि इसको ल आपके पास आते हुए प्लीज तैसीन कुनावाला जी कॉंग्रेस पार्टी राश्ट्रिया पार्टी है लेकिन क्या उसको और जेडी की पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में या रूप बीजेपी वाले लगा रहे हैं यह कहते हुए कि बे दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब ने साफ कह दिया कि यह बिहार में नहीं रहेंगे इनको बाहर भेजिए इस वज़़े से कनिया कुमार को बिहार से बाहर का टिकट देना पड़ा है क्या मजबूरी बन गई ह कॉंग्रूस पार्टी की तैसीन पुनावाला जी तैंकिए चित्रा जी आपके शो में मुझे शिर्कत करने का मौका में ला दो या तीन चीज को समझ लेते मैं किसी कॉलेज बच्चे के बारे में क्यों बड़ा नहीं ता है चोटा नहीं ता है इस सारी चीजों में नहीं कि हम दो या तीन चीज को समझ लेते हैं भाजपा के प्रवक्ता यहां कहते हैं कि दीश को तोड़ने की सालिष्ट के मान लिए इन्हों ने का कि दीश को टुकड़े टुकड़ा करना चाहते और यह बात मानने में प्रधान मंत्री जी ने भी कही अब आप सोचे चितर जी और रहे हैं और यह लोग आज तक उसको प्रॉसेक्यूट नहीं कर पाएं अचा खुद ही कहते हैं कि प्रॉसेक्यूशन की जो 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 इजाज़त है वह आम आदमी पार्टी की सरकार्ट या एची साल जी मैं इसे डिवेट नहीं करता हूँ मैं आप जानते हैं आप या करने वाले तो प्लीज आप इनको रोकिए हम उनके पीच में नहीं बोलते हैं मैं दो यह तीन चीज़ के नहीं अगर आप दुनिया के ताकत वर लोग है इतने आप ताकत वर क्या रश्य युक्रियन का वाल लुका तो एक लड़का जो उधारी पे कैंटीन में खाना खाता है उसको उस देश को तोड़ने की साधिश बना रहा है अंतराश्य ग्रूप्स के साथ आप आज तक उसको प्रॉस्ट नहीं कर पाएं आज तक को जेल में नहीं है अच्छा देखें मैं आपको दूसरा एक उदारन देता है गौतम नवलका आप ही के आज तक पे में आता थ सबसे प्रथम इंवेस्टिगेटिंग एजनसी आतरकवाद के खिला कि देश को तोड़ने की साधिश है उन्होंने आरोप लगाया कि माननिया प्रधान मंत्री को मारने की साधिश गौतम नवलका ने लिए इमेल निकला आज वो सारे केसे उन्होंने विड्रॉय किये और ज इसे लोगे चितरा जी जो इलेक्ट्रोल बॉंज का चंदा का धंदा सारे लोगों से लेते ह। जो सारे गलग कामों में लिप ए ह। है orgिशने़ चाहे वो प्रॉडो चाहे वो इनके हिसाब से जो लोग मनी लोटने करते उनसे पैसे लेते इन लोग ये लोग देश को बचाएगे चलो मैं मान दिया को अच्छी पार्टी देश को बचाना चाहती वो कनहिया के ओपर को आरोफ लगा लिए बात आपने जो सवाल पूछा था तहसीम पुनावाले जी आपने उसका जवाब नहीं दिया बिहार के बाहर लाने की क्या जूरत थी कनहिया कुमार को उन्होंने पूरी ताकत जोग कर रखी वी थी बीते पांच सालों में मैंने खुद बेकुस सराय में उनको चुनाव लड़ते हुए देखा है भले ही वो ह पार गये थे गिर्रासिंग वहां के कदावर मंतरी हैं उन्होंने जीत हासल की थी लेकिन पांच सालों दक लगातार करने हैं कुमार ने बिहार में पूरी ताकत जोगी आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं फिर आप उनको दिल्ली लेकर आए इसका जवाब आपने नहीं दिया लेकिन अर्विंद बाजपेजी से देता हूं आज आप कहां पर रहे हैं चितरा जी आप सिर्फ विर्णतीर में आप पूछना चाहते हूं कहां है आप आज आज कि देश के किस हिस्से में आप अगर मैं आपको पूछू कि चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वन शो है आपको स्टूडियों से नहीं करी क्या है मतूरा गए आज तक की स्ट्रा जी की स्ट्राइजी आपको जैसे करना आप करोगे शो यह तर्क होता है कि भाजपा कहेगी कि कॉंग्रिस की स्ट् अब अब बाज पेजी की बारी है प्लीज चीक है अरवंद बाज पेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उदाहरन देकर इसलिए फस गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूं दरशक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़ कॉंग्रेस पार्टी अपने नेता को दिल्ली से उतारे यहां से मन वहां से उतारे आप लोगों को क्या दिक्कत हो जाती है उनके नेता है जहां से उनको लगेगा चुनाव जीतनी के सिती बनेगी वहां से उतर जाएंगे मैदान में ouch, हमें को describesy नहीं है, को या तराज बिलकुल नहीं है, लेकिन अथिराज देश की जनता को है, दिल्ली की जनता यह जानेगी कि इस आदमी का इत्यास क्या यह आदमी का वो टुकडे-टुकडे गैंग वाला जो क्रिमिनल के एक्टिविटीज की थी उसमें एक खालिद भी बंद हुआ थे एक स्टुडेंटिन के साथ के थे भूल गए खालिद को आज तक जवान पर नाम नहीं आएगा खालिद की बेल क्यों नहीं हुई है ऐसे लोगों को क्या वोट मिलेगा और जिंदिगे बर ये सक कॉंग्रेस को गाली देते रहें आज कॉंग्रेस के पाले में खड़े हो गए और ऐसी सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा ये देश की जन्ता को गुमरान नहीं कर सकते हैं करेंगा लाल की क्या बैक्राउंड है लफटिस्ट रहें ना पूरी जिंदिगी कॉंग्रेस को ग गए ने कॉंग्रेस और आप और दोनों को लोगे कॉंग्रेस की गर्दन तक ये ब्रस्टाचार में डूबे हुएं इनके सीड सिनेता अभी भी बेल पे हैं और यही हाल आप वालों का हो गया इनके मुक्यमत्री भी जेल में हैं सटंदर जैन पी जेल में हैं पंजाब में का तिन-चार मीनिस्टर जेल में क्या बोलेंगे चुनाव में देश की जनता को ये जादा देर अब मूर्क नहीं बना पाएंगे गुम्राह नहीं कर पाएंगे ये बात तेया है और इसलिए मनोस्तिवारी जी क्याम की है और muchas death by नहीं मनोस्तिवारी जी के पीचे चेरा है म कि अचारा मतलब मोधी की गरंटी मतलब मोधी की विश्रिस्थी नीता दस सालों के जो काम है वो दिल्ली की जनता भी देख रही है देश की जनता भी देख रही है क्या जबात देंगे किस मुझे चुनाव में जीतने की क्लेम कर रहे हैं यह तो इनको बताना पड़ेगा सवाल यह पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादव के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रसाद्य यादव इसमें रत्तिभर में सच्चाई है कि यह आप लोग की वल मह पुटता में तेजस्वी से बहुत आगे हैं और यह बात भी सही है कि उनके पिताश्री को डर लगता है कि अगर कनगिया जैसे लोग आ गए तो कहीं तेजस्वी जो साहिद एजूकेशन उनकी सबको मालूम है कहीं वह एजूकेशन में कंपीट कर पाएंगे नहीं कर पाए है और ब्यार की जो भविश्य है वो चिराग पासवन में भी दिखता है लालू यादव किसको काटेंगी फॉल्टिक्स में कोई काटेंगी थोड़ी देर के लिए तो काटेंगी नहीं चाहते हैं कि तेजस्वी यादव कि शवी कमजोर हो इसलिए कनहया कुमार उभरते वे नारे भी लगनेंगे और ये कॉंघ्रिस पार्टी और आमादी यादी मिलकर जो नारे लगाएंगी वो होई सारे नारे हैं जो कनहया जी लगाते थे अफजल हम शरमिंदा हैं तेरे कातिल जिंदा भारत की बरबादी तक जंग चलेगी जंग चलेगी भारत के तुक्डे तुकडे होंगे इन्शालला इन्शालला तो ये नारे लगेंगे मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई टक्कर होगी तो आप समझ जाएएगा और कनिया जी ने ना तो कभी इसके लिए माफी मांगी है इसके रावा अगर मैं आपको पता दू जो उनकी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासेसपद है और फिर से कॉंग्रेस दिखा रही है साफ तौर से कि क्या उसका चरित्र है क्या कितनी सनातन विरोधी हिंदू विरोधी देश विरोधी है वो पूरी तरह से और यह उन्होंने आप सबूत भी दे दिया कानिया जी का कैंडिटेचर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी पार्टी के बारे में थमसब जानते ही है सित्राजी मैं उत्तर देगा है मुझे लगता है इस पर तैसीं जी आप जवाब दे दीजे बोलिए बोलिए मैं पहले इस पर जवाब देता हूं तीन चाज चीज शाजिया ने कही एक के कॉंग्रेस और आम आदनी पार्टी हिंदु विरोधी में दुवारा से कहता हूं बीफ कंपनी से चंदा इन लोगों ने चंदा का धंदा किया बीफ कंपनी से धाइसो करोड रुपे ये कह रहे इनसे मैं सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बार नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरी दीश लिखिला ये भाजपा की ओफिशल प्रवक्ता ने आज तक के मंच पे काये अब चित्रा जी मैं आपसे अगर करता हूं हाच चोड़ते ब जाज़ी आपकी बात हो जाए इनडिया टड़े की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूस इव रिपोट के वो जो नारे लगाए कैप बाहरे द लंगा आपसे जवाग देलूगी मैं है ये तैंक्यों चित्रा जी चितरा जी ये आज तक तखी इंडिया टुड़े तो फोरेंसिक जाज गलत थी, आज तक की जाज थी, यह कोट में भी साविट हुई गलत नहीं, यह रिपोर्ट गलत निकली है, जो नारे निकले, उसके बावचूद आज तक के मंच पर आके दो पुलिटिकल राश्ट्रिय पार्टी के बारे में भाजपा के प्रवक्ता इस अगरी ना करें, आप कॉंग्रेस से ना करें, आज तक को यह लगता है कि कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी इस तरह के नारे लगाएगे जो भाजपा कह दिए, और यह फ्यूचर में लगाएगे करने के लिए, यह किस तरह की बात ही हो रिषो के इंदर? आप तर्खों बाजपई जी ने आपके चुपई विरोज किया आप बाजपई जीने बाजपई जीने तर्क दिये उस तर्क से नहीं होता ने डिवेट चित्रा जी नहीं इसे डिवेट करता हूं अगर आप लाइब डिवेट में चोड़ कर जाओंगा चोड़ कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूं आप छोड़ कर जा सकते हैं आप लाइब लेकिन इस बात की गरिमा को समझना होगा जब हम डिवेट का हिस्सा होते हैं तो एक दूसरे के बीच में क्रॉसक्रेशन करते हैं अगर हम रैली में इस पीच दे रहे होते हैं तो वहाँ पर वन वे कम्मुनिकेशन होता है आप भी जानते हैं इस बात को आप मैं नहीं चाहूंगे आप छोड़कर जाएं, दो लाइन में अपनी बात पूरी करें, शाजय उसके बाद जबाद देंगी, बोलिए. उन मुद्दों में तर्फ था, हम उस पर अपोस कर सकते हैं, हम कह सकते हैं, चेदाग जी बड़े नेता हैं, चीज़ बड़े नेता हैं, कर नहीं हैं, उस चीज़ पर मैं डिबेट करने को त्यार हूँ, वो अच्छी डिबेट है, यहां आकर कहना, hypothetically, दो राष्ट्र लगाने वाने चुनल के दान मयां, और भाजपा के राष्ट्र प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे एक हैं, इसमें मुझे सकत अब्जेक्शन है, चित्रा जी, और यह इज़क्शन में नहीं जाइज है, आप किस बास के आधार पर यह कह रहे हो, आप किसी पार्टी पर इस जो है, बाकाइदा हाई कॉर्ड में पेंडिंग है, इन्होंने भी भी क्या क्या कि प्रोसीक्यूट नहीं हुआ, ना तो हमारी एजिंसी है, और यह तो इनका दावा है, और यह तो इनका जूट है, यह तो वकील है, यह जानते हैं, गर मामना चल रहा होता है, तो जाहर है, कौर्स इस पे तैह करता है, और सारे की सारा प्रूफ सबके सामने दिया गया है, ऐसा कोई भी क्लीन चिट नहीं दिया गया है, कनेया कुमार को, कि उन्होंने उस वक्च जा उमर खालीद, यह सब नारे लगा रहे थे, तो वह वहाँ पे मौजूद नहीं थे, और उन्ह को क्या लगता है, कि किसी को कुसी और तरीके की आशंका होगी, कि वो इनारे नहीं लगाएंगे, आपकी सोच है, यह पुरी तरह से दर्शाती है, कि जो इन्सान इस तरह के भाशन और गनाईज करता है, जिस पर केश चल रहा है, उसी को आपने प्रतीक बनाए है, अपना और उम्मीदबार बनाए, कोई किया कहेगा, किसको किसको आपकगाते पिरेंगे यह, कि नहीं करनय यह प्रतीक बनाए है, कांग्रेस पार्टी ने, और आपने इसको सुपी का रहा है, यह देश जान ले, और वो चनारे लगे ते, जो सबसे भध्दें और गंदें रारे थ मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी नहीं मांगी गई है एक एक इनसान जाएगा करेया कुमार की रैली में और ये पूछेगा कितने शर्मिंदा हो भाई तुम हमारे सुप्रीम कोड को लेकर बताओ देश की बरबादी की मनोकाबना करते हो इसके लिए अरे राजिश की समर्दी होगी इंशाल्ला तब कहते ना तब मानते बेट चित्राजी चित्राजी अमादी पार्टी से भी रियक्शन ले ले लेती हूँ फिर उसके बाद बढ़ना दो लोगों में ही एडिवेट रह जाएगी दो लोगों राजिश गुप्ता जी आपकी पास देखें तो वहाँ पर क्लीन स्वीप एक तरफा फैसला होता रहा है मनुश्तिवारी जिस सीट से जीते हैं नौर्थी सीट से वहाँ पर एक तरफा मुकाबला है पचास-पच्पन फीसदी से जादा वोट उनको हासल हुए हैं दोनों लोग मिल भी जाएंगी अगर तो क्य की एंटिंकंबंसी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनिया बदल देंगे 2019 के चुनाव में पुलवावा के उपर खेला गया सेनाव के उपर वोट मांग लिया गया इस बार वो वाला चुनाव नहीं कि दिखे कैसे लोगों को उकसाते हैं कि फिंशन थिर्यू की बात करने वाले लोग और शादियादी सब्सक्राइब लोगों से आप कितने खिलाफ है और वे लोगों से आप कमरे में बैठके कुछ भी कह सकते हैं लेकिन जड़ा लोगों से सुनिये लोग क्या करें लोग कितने खिलाफ है और मेरी एक बात को समझिए कि आप बैठके कहते हैं कि लोग जाके राष्टबाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुक्डे तुक्डे गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया आया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रिस अपने पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किसी तरह से भी काटे की टकर है और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगु सराय में हमने देखा क्या जलबा था कर नहिया भाई साब का अब ये वही जलबा यहां पे बिखेरेंगे दर दर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बकते हैं लेकिन सब जानते हैं कि तुकडे तुकडे गाइंग भारत को तोड़ने वाले जो लोग हैं जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है ये उस और इस बार फिर से कॉंग्रेस से साबित कर दिया है कि जिस सरा से राहुल गांधी पाकिस्तान से खी मांगते हैं कि भैँ हमारी सरकार बदल दो जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं चाहे सरजिक्ल स्ट्राइक FA and the Supreme Court हो और इए इार्मी हो चाहे सरकार हो जाए इलेक्शन कमिशन हो चाहे सुप्रीम काउठ हो हमेशा सिर्थ देश को विभाजण करने वाल ऐसे लोगों को जो कर्मट इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही अफसोस की बात है कि कॉंग्रेस ने इस बात की तदीक कर लिया है और मान लिया है कि वाकई में वो शेहनशाय आजम है तुकड़े तुकड़े गैंग के ठीक है मैं बात कर लेती हूँ राजेशी सीधे आपके पास आते हुए अब बार बार करने हैं आकुमार के ओपर टुकड़े टुकड़े गैंग कहकर ये लोग बार कर रहे हैं सनाव के साथ आमादभी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आ अरविन केद्रिवाल जी पे कोई नाम नहीं किसी चार्ड़ शीट में नाम नहीं एफाईयर में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना शीश महल संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नहीं जिन चीजों से टिकेट ब्लै किया हर एक के ओपर एक ब्रांडिंग करनी है तुकड़े गैंग अरे भाई अगर ऐसी कोई बात है उसमें कोई सच्चाई है तो आपके पास में सारी एजनसीज है आप इस देश में एजनसीज को 49 पार्टियों के इलावा जिसके साथ आपका गढ़बंदन है उन तीन एजनसीज को भी आप गढ़बंदन की तरह इस्तवाल करते हो को, E.D. को, C.B.I. को, Income Tax को दिल्ली की पुलिस आपके पास में आप क्यों नहीं कोई कारवाई कर पाया आस तक बेवजय ऐसे ही शोर मचाते रहोगे कि आपको नियाले पर भरुसा नहीं है वैसे मुझे पता नहीं है क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नियाले ने एक आ पता है तो इसके खिलाफ ये एक्शन नहीं ले पाए ये जूट बोलते हैं ये ब्लैंडिंग है सिर्फ लोगों के मन में बात्र को डालने की देश को असली बाटने का काम यहीं सोच करती है तुभी अपने लोगों को यंदरी ये बाटते हैं सिर्फ जीतने के लिए शाल जाज़ जी आप जब आप दे दीजे इसके बाद बाकी बाटते हैं बिल्कुल जल्ली से चित्रा जी करहिया कुमार के खिलाफ केस अभी पेंडिंग है दूसरी बात भाई साब जो बोल रहते शायद जानते नहीं कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये थे जिन लोगों को चोर कहने वाले कटर बेइमान वाले कहने वाले वही लोग इनकी मदद में हैं और ये वो है जो कटर बेइमान हैं और इनकी तो आगाज हुआ था ना अस्वरात से इनका अंजाम देखा अपने क्या हो गया शराब पर और यही इनकी कहानी है जाडू से दार दी गई है कि कविता जी को भी रासत में ले लिया गया है सतेंदर जेहन तो बहुत दिनों से अपने बाकाइदा मसाज करवा रहे हैं जील में तो किस दुन्या में भाइसाब आप रहे हैं थोड़ा अगबार पढ़ लिया अपने नेताओं के बारे में थोड़ा संग्यान ले कनिया कुमार के खिलाफ अदालत में जाने के लिए और बाकादा केस करने के लिए इन्हों ने मन्जूरी दी थी भूल जाते हैं भाइसाब हम लोगों को याद रहता है ठीक है बोले राजिर जी मैं जवाब दूँ और नयायले रहत नहीं दे रहा है ना मुख्यमंत्री को चित्रा जी बिल्कुल ठीक कहा कि हमने हमने मंदूरी दी थी हम तो हम तो कह रहे हैं अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो ना तो आपके एजनसी क्या कर रही है शाधिया द तरीके से बढ़ता हूं विद आल ड्यू रिस्पेक्ट जब आप टीवे पर आती थी मैं आपको भी देखता था और आपको बड़ा सभान करता था और करता हूं लेकिन मैं आपको एक रिस्पेक्ट करणगा और आप तो रिक्स्ट्फुली बात पुछना चाहता हूं कि जि कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आदि तुक्डे तुक्डे की बात कर रहा था उसमें ट्राइल पैंडिंग है विए इतना लेट क्यों हो गया तो लेट करा गया क्योंकि आप जानी कि पुछ हाई नहीं और यूपी एक नेगिटिव बैंडिंग करो यूपी एक सरका आपके लेटिव बैंडिंग करें ने थी मुद्दे पर रहते हैं में नहीं रहेंगे इनको बाहर भेजिए इस वज़े से कनिया कुमार को बिहार से बाहर का टेकर देना पड़ा है क्या मजबूरी बन गई है कॉंग्रूस पार्टी की तैसीन पुनावाला जी तैंकिए चित्रा जी आपके शो में मुझे शरकत करने का मौका मेला दो या तीन हम इस दो या तीन चीज को समझ लेते में किसी कॉलेज बच्चे के बारे में क्यों बड़ा नेता है चोटा नेता है इस सारी चीजों में नहीं किर रहा हूं हम दो या तीन चीज को समझ लेते हैं भाजपा के प्रवक्ता यहां कहते हैं कि दीश को तोड़ने की साज़िश् प्रधान मंत्री जी ने भी कही अब आप सोचे चितर जी और मैं आपकी दर्शकों के विवेक पर यह चोड़ा हूँ कि देश के सबसे ताकत वर दुनिया के सबसे ताकत वर लोग है रश्य व युक्रीन के रुकाने वाली इंडोग है कोई व्यक्ति एक कॉलेज का बच्चा जो उधारी पर खाना खाता है उधारी चुकाने को मश्किल होती है वो देश को तोड़ रहा है और यह लोग आज तक उसको प्रोसेक्यूट नहीं कर पाए अचा खुद ही कहते हैं कि प्रोसेक्यूशन की जो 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 इजाज़त है वह आम आदमी पार्टी की सदकार जाज़त जी मैं इसे डिबेट नहीं करता हूँ मैं आप जानते हैं आप या तो उनका ट्रेडर डाउन कीजिए या तो आप मोजे बोलेगा ठीक है ओके जिदर जी मैं एक चीज़ आपके शो में कहना चाहता हूँ मैंने नोटिस के राजी जी बोल रहे थे मैं जो भाज़ जी रहे थे बाइस लिए बिच में वोड़े हैं तो आपको इनको रोकना होगा क्योंके एक लड़का जो उधारी पे कैंटीन में खाना खाता है उसको देश को तोड़ने की चाहिव बना रहा है अंत राश्यों ग्रूप के साथ आप आज तक उसको प्रोस्ट्र नहीं कर प आपको दूसरा एक उदारन देता है, Gautam Nawlakha, आप ही के आज तक में आता था, NIA, देश की सबसे प्रत्थम इंवेस्टिगेटिंग एजनसी आतकवाद के खिला, क्योंकि देश के तोड़ने की साज़िश है, उन्होंने आरोप लगाया कि माननिया प्रत्थान मंतरी को मारने की साज़िश Gautam Nawlakha, यह इमेल निकला, आज वो सारे केसे उन्होंने विड्रॉ किये, और जो इमेल था, वो गलत साबित हुआ, यह NIA ने, मैं टीवी पे चाटी ठोक कर के रहूँ, मैं आज तक पिता, इस चीज के उपर, और मैंने प्रदान मंतरी का साथ दिया, कि मेरे प्रदान मंतरी को मारे, यह कैसे लोग है, अरे यह ऐसे लोग है चित्रा जी, जो इलेक्ट्रोल बॉंज का चंदा का धंडा, सारे उन लोगों से लेते हैं, जो सारे गलत कामों में लिप्ट है, चाहे बीफ बेचने वाले हो, चाहे वो फ्रॉड हो, चाहे वो इनके हिसाब से, जो लोग मनी लॉंडर करते हैं, उनसे पैसे लिते, यह लोग देश को थी कनहिया कुमार को उन्होंने पूरी ताकत जोग कर रखी वी थी, बीते पांच सालों में, मैंने खुद बेकुस सराय में उनको चुनाव लड़ते हुए देखा है, भले ही वो हार गय थे, गिर्रा सिंग महां के कददावर मंतरी हैं, उन्होंने जीत हासल की थी, लेकिन पांच सालों दक लगातार करने हैं, कुमार ने बिहार में पूरी ताकत जोगी, आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं, फिर आप उनको दिल्ली लेकर आए, इसका जवाब आपने नहीं दिया, लेकिन मैं अर्विंद बाजपेजी सिदे आपकी देश के किस हिते में आप, आप कहा परेयाच, मैं मत्वरा में हूँ, मत्वरा में, मत्वरा की पावण धर्टी के, अगर मैं आपको पूछू, कि चितरा जी आपका शो पाच बजे का नमबर वान शो है, आपकी उस्टूडियो से नहीं करी, क्या है मत्वरा गे, आज तब क की इस स्ट्राजी की स्ट्राजी, आपको जैसे करना आप करोंगे शो, यह तरक होता है, कि भाजबा कहेगी, कि कांगरिस की स्ट्राजी क्या है, यह भाजबा वाले कि आगीए, आपने तरह सल यहे हैं, आप गलत वदारन लेकर प्लाइए, श्थेकिके अरबिन अर्विंद वाजपेज इसे बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उधारन देकर इसलिए फस गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूँ दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़े से हमारा शो नंबर वन है लेकिन चुनाफ के वक्त वोटर बेगु सराय का आकर दिल्ली में वोट नहीं डालेगा और दिल्ली का वोटर बेगु सराय में नहीं डालेगा इस वज़़े सी यह सवाल अपके पास आते हुए वाजपेस आप कॉंग्रेस पार्टी अपने नेता को दिल्ली से उतारे या बेगु सराय से उता पर आप लोगों को क्या दिक्कत हो जाती है उनके नेता है जहां से उनको लगेगा चुनाफ जीतने के सितीघी वहां से उतर जाएंगे मैदान की थी उसमें एक खालिद भी बंद हुए थे एक स्टुडेंटिन के साथ के थे भूल गए खालिद को आज तक जवान पे नाम नहीं आए गालिद की बेल क्यों नहीं हो इसे लोगों को क्या वोट मिलेगा और जिंदिगे बर ये सक्स कांग्रेस को गाली देते रहे आज कांग इसको गाली देते रहे कि नहीं देते रहे सबसे ज़्यादा अगर मुखर कोई होता था तो ये लेफ्ट वाली लोग होते थे आज ये बड़े बारे इतासी बन रहे और ये आपके साथ सपोर्ट ले रहे पहले यार मान चुके हैं यह तो कि अकेले नहीं लड़ सकते इसलि अब्ड tim उनिस्ट जेल में बूलेंगे चुनाव में जे जनता को यह ज़्यादा देर आप बूर्ख नइब्लठ नहीं कर पाएंगे यह बात और इसливоै और इसलिए मनोस्तिवारी जो युझ Monte और खाली मनोज तिवारी नहीं मनोज तिवारी जी के पीछे चेहरा है मोधी का चेहरा मोधी का चेहरा मतलब मोधी की घरंटी मतलब मोधी की विश्रिसनीता दस सालों के जो काम है वो दिल्ली की जनता भी देख रही है देश की जनता भी देख रही है क्या जो बात देंगे कि कर रहे हैं यह तो इनको बताना पड़ेगा देश की जनता को हमें कोई अतार नहीं है कि नहीं को लाएं राहूल को लाएं राहूल तो चोड़ बाग गए वाइनाड में हमें ठीकी तो बात उन्हें की नहीं तो यह आप लोगों को ऐसा देखें जेडियू के नेताओं के और स ठीक है सवाल यह पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादव के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रसाद्य यादव इस वज़र से बिहार से बाहर भेग दिया गया है इस तो सही है कि कणिया वागपुटता में तेजस्वी से बहुत आगे हैं और यह बात भी सही है कि उनके पिताश्री को डर लगता है कि अगर कनिया जैसे लोग आगए तो कहीं तेजस्वी जो साहिद एजूकेशन उनकी सबको मौलूम है कहीं वो एजूकेशन में कंपीट कर करपांगे कई ब्यार की जंता के विश्वास उनकी दरफ चला गया तो क्या होगा लेकिन यह भूल जाते हैं कि चिराग पासवन भी ब्यार में है वो भी उनीका भी कद वही है जो इन लोगों का है और नहीं चाहते हैं लालु यादव किसको काटेंगी पॉल्टिक्स में कोई कार सकते हैं तो थोड़ी ज़र के लिए तो कार सकते हैं लालु तसाथ यादव नहीं चाहते हैं कि तेजस्पी यादव के छवी कमजोर हो इसलिए कनहया कुमार उभरते वे लीडर उनको बाहर कर दिया गया शाज़े इसके बाद में अच्छा बोलीज जो कनहया जी लगाते थे अफजल हम शर्मिंदा हैं तेरे कातल जिंदा हैं भारत की बरबादी तक जंग चलेगी जंग चलेगी भारत के तुकडे तुकडे होंगे इन्शालला इन्शालला तो ये नारे लगेंगे मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई ट सौचिये यह किस तरह की बाते जो शक्स करता है वो है और यह नारे होंगे कॉंग्रेस और आमा आदमी पार्टी कर आप विरोधी की कुई जंग होगी दोनों के बीच में मतलब हासिस पद है और यह पर फिर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टि और आम आद्मी पार्टि के बारे में टूम सब जानते ही यह मुझे लगत जवाब कांग्रेस और आम आदनी पार्टि ने दुवाराइब कि बीफ कंपनी से चंदा इन लोगों ने चंदा का भीफ कंपनी से धाई सो करोड रुपे ये कह रहे हिंदू वी रोधी राजीश भाई को और मुझे ये लोग कह रहे इनसे मैं सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बाल नारे लगे गे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरे दीश लिखिला ये भाजपा क कि उफिष्यल प्रवक्ता ने आज तक के मंच पर अब चित्रा जी में आपसे एगर चुर्टे बिंदंधा़ करता हूँ talk अगर इस तरह के नारे नहीं लगे इस तरह के नारे नहीं लगे आप इनको घुट फैला आई जा रहा है ये जो नारे लागे थे सॉक्ट कामर के इ चितरा जी यह आज तक की इंडिया टुडे की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट ती कि वो जो नारे लगाए गए थे यह बाहर से थे वो और यो फॉरेंसिक जाज गलती यह आज तक की और की की जाज थी यह कोट में भी साबिट हुई गलत नही यह रिपोर्ट कलत निकली है जो नारे निकले उसके बावचूद आज तक के मंच पे आके दो पुलिटिकल राश्ट्रिय पार्टी के बारे में भाजपा के प्रवक्ता इस तरह के जूट कह रहे है चितरा जी क्या इस पर अब्जेक्शन होना चाहिए या नहीं होना चाहि क्या चितरा जी आपको और आज तक को यह लगता है कि कॉंग्रस और आम आदमी पार्टी इस तरह के नारे लगाएगे जो भाजपा कह दिए और यह फ्यूचर में लगाएगे करने के लिए यह किस तरह की बात ही हो रिए शो के अंदर आप तर्कों पर इसका विरूट किया आप बाजपई जीने बाजपई जीने तर्क दिए उस तर्क से यह नहीं होता ने डिवेट चितरा जी नहीं इसे डिवेट करता हूँ अगर आप लाइब डिवेट में आप चार बार यह कहेंगे कि मैं छोड़ कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूँ आप छोड़ कर जा सकते हैं अगर हम रैली में स्पीच दे रहे होते हैं तो वहाँ पर वन वे कम्निकेशन होता है आप भी जानते हैं इस बात को आप इतने सीनियर हैं एनिवे मैं नहीं चाहूंगी आप छोड़ कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाज़े उसके बाद जबाद देंगी बोल यह यह इसलिए कि एक हमारा फ्लोट टूट जाये और जन्ता तक सच ना जाए अगर हमें कोई जेनूने बात पे रोके मैं इस चीज को मानता हूँ यह रोकते हैं ताकि हमारी बात ना जाए इनकी स्ट्रेज हैं स्ट्रेजिया में एक्स्पोट करना है लेकिन अपनी ब बड़े नेता है चीजे सुई बड़े नेता है कर नहीं या नहीं है उस चीज़ पर मैं डिबेट करने को त्यार हूँ वह अच्छी डिबेट है यहां आकर कहना हाइपोटेटिकली दो राष्ट्रे पार्टी देश के तोड़ने के नारे लगाने वादे चिनुप के दागया और भाजपा के राष्ट्र प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे एक है इसमें मुझे सकत अबजेक्शन है चित्रा जी और यह जाइज है आप किस बास के आधा देखे इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाईदा हाइपार्ट में पेंडिंग है इन्हों ने भी भी क्या क्या कि प्रोसीक्यूट नहीं हुआ ना तो हमारी एजिनसी है और यह तो इनका दावा है और यह तो इनका जूट है ना य उन्होंने उसी मानने कि आप फिसे वो नारे नहीं लगा एंगे इसी जिस वक्तत् haben के लिए जिस भारत विर्षादी नारों के लिए आपने अने किया है और आपने उनको उम्मीदवार बनाया है तो आपको क्या लगता है कि किसी को कुसी और तरीके की आशंका होगी कि वो इनारे नहीं लगाएंगे आपकी सोच है ये पुरी तरह से दर्शाती है कि जो इनसान इस तरह के भाशन आउगनाईज करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और बनाए कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे ये कि नहीं करनेया कुमार तो देश जोडने वाले लोगों में से है भारत जोडो यातरा में जो लोग मौजूद होते हैं कि उनमें से एक है भारत तोडो यातरा का में एहम भूमिका निभाने वाला करनेया कुमार उसको प्रतीक बनाये है कॉंग्रेस पार्टी ने और आपने उसको सुभी कारा है ये देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो सबसे भद्दे और गंदे नारे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी नी मांगी गई है एक एक इनसान जाएगा करेया कुमार की रैली में और ये पूछेगा कितने शर्मिंदा हो भाई तुम हमारे सुप्रीम कोड को लेकर बताओ देश की बरबादी की बनो काबना करते हो है ना इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की समर्दी होगी निशानला तब कहते ना तब मानते देश चित्रा जी अमादी पार्टी से भी रियक्शन ले लेती हूँ फिर उसके बाद बरना दो लोगों में ही एडिवेट रह जाएगी दो लोगों राजिश गुपता जी आपकी पास आ रहे हैं लेकिन पिशे दो चुनाव की नतीजे अगर हम आप देखें तो वहाँ पर क्लीन स्वीप एक तरफा फैसला होता रहा है मनौश तिवारे जिस सीट से जीते हैं नौर्थी सीट से वहाँ पर एक तरफा मुकाबला है 50-55 फीसदी से जादा वोट उनको हासल हुए है 2014 का जो चुनाव था वो कॉंग्रिस की एंटिंकंबंसी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनिया बदल देंगे 2019 के चुनाव में पुलवावा के ऊपर खेला गया सेनाव के ऊपर वूट मांग लिया इस बार वो वाला चुनाव नहीं है लोग समझ चुके हैं के इलेक्टरun 보र्ण का धंदा करने वाली पाटी जो विर्पक्षियों को बंद गेल करने वाली पाटी वो ये पार्टी चुनाव लड़ रही है कि आई को मैं तो जमीन पर चलता हूं आप जमीन पर आईए मेरे साथ में घूमिये मैं शाद्याजी को भी लेकर चलूँगा चित्रा जी वी चले क्या लोग कह रहे हैं जिना सुनिये लोग क्या करें लोग कितने खिलाफ हैं और मेरी एक बात को समझे कि आप बैठके कहते हैं राश्टरबाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुकड़े तुकड़े गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किस स्ट्रेट से दूसरे स्ट्रेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते हैं लेकिन सब जानते हैं कि तुकड़े तुकड़े गैंग भारत को तोड़ने वाले जो लोग हैं जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है यह उस और इस बार फिर से कॉंग्रेस से साबित कर दि जिससा से मनी शंका ररयर जाते हैं रसल्मान खुर्ची जाते हैं पाकिस्तान से भीक मांगते हैं कि हमारी सरकार बदल दो जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं चाए सर्जिकल स्ट्राइक हो चाहि और जितने भी सुप्रीम कॉट हो और इलेक्शन कमेशन हो आप देख रहे हैं कि चाहे आर्मी हो, चाहे सरकार हो, चाहे इलेक्शन कमिशन हो, चाहे सुप्रीम कॉर्ट हो, हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं, उसके सरगना, उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है, राश्रवादी ही नहीं, ऐसे लोगों को जो कर्मट इतने हैं, तो मुझे लगता है, बहुत ही अफसोस की बात है, कि कॉंग्रेस में इस बात के तज़्दीक कर लिया है, और मान लिया है, कि वाकई में वो शेहनशाय आजम है, तुक्डे तुक्डे गैंग के, ठीक है, मैं बात कर लेती हूँ, राजेशी सीधे आपके पास आते हुए, अब बार बार करनेया कुमार के ओपर टुक्डे टुक्डे गैंग कहकर, ये लोग बार कर रहे हैं, सनावादी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है, ऐसे में बचाफ करना कि आप लोगो के लिए मुश्किल नहीं हो जाएगा, राजेशी, देखिए चित्रा जी, भाजपा का ये काम है, कि वो एक ब्रांडिंग करने की कोशिश करती है, अर्विन केद्रिवाल जी पे कोई नाम नहीं, किसी चार्ट शीट में नाम नहीं, एफाइयर में नाम नहीं, लेकिन कोई बात है, उसमें कोई सच्चाई है, तो आपके पास में सारी एजनसीज है, आप इस देश में एजनसीज को 49 पार्टियों के इलावा, जिसके साथ आपका गढ़बंदन है, उन तीन एजनसीज को भी आप गढ़बंदन की तरह इस्तवाल करते हो, ED को, CBI को, Income Tax को, दि दिल्ली को पावर है, ट्रांसपर पॉस्टिंग की वो भी आप में संसेट में छीन लिया, तो ये सिरफ ब्रैंडिंग करते हैं, लोगों के मनों में कुछ बात को जानते हैं, अगर किसी की इतनी जुरत हुई, इस देश में इतनी हिम्मत हुई, कि वो भारत को तुकड़े- एक्शन नहीं ले पाए, ये जूट बोलते हैं, ये ब्रैंडिंग है, सिर्फ लोगों के मन में बात को डालने की देश को असली बातने का काम, यहीं सोच करती है, तो पता है, कि अपने लोगों को यंदरी, ये बातने सिर्फ जीतने के लिए, शालचा जी आप जबाद दे सबसे पहले बता दू कनहिया कुमार के खिलाव केस पेंडिंग है, बिल्कुल जली से चित्रा जी, कनहिया कुमार के खिलाव केस अभी पेंडिंग है, दूसरी बात भाई साब जो बोल रहते हैं, शायद जानते नहीं, कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये जिन लोगों को चोर कहने वाले, कटर बेइमान वाले कहने वाले, वही लोग इनकी मदद में हैं और ये वो है जो कटर बेइमान हैं, और इनकी तो आगाज हुआ था ना, अस्वरात से इनका अंजाम देखा अपने, क्या हो गया शराब पर, और यही इनकी कहानी है, तो दूर बढ़ा दी गई है कि कविता जी को भी रासत में ले लिया गया है सतेंद्र जेहन तो बहुत दिनों से अपने बाकाइदा मसाज करवा रहे हैं जेल में तो अलगी कहानी है तो किस दुन्या में भाई साब आप रहे हैं भाई साब थोड़ा अगबार पढ़ लिया अ अपने नेताओं के बारे में थोड़ा संग्यान ले लीजे ना कहा हैं आपके सीम पता तो करा लिए जी थोड़ा बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए और आपको यादे हैं आपने क्या कहा था पेहले ता आपने बड़ी जोस्ते कि करिया कुमार के खिलाफ अदालत में जाने के लिए और बाखादा केस करने के लिए इन्होंने मन्जूरी दी थी भूल जाते हैं भाई साब हम लों को याद रहता है ठीक है जाने बिल्कुल ठीक कहा कि हमने मंदूरी दी थी हम तो हम तो कह रहे हैं अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो न तो आपके एजनसी क्या कर रही है शाध्यादी ने कहा कि मैं अपने मैं अखबार नहीं पढ़ता है शाध्यादी में बहुत अच्छी तरीके से पढ़ता हूं अबर कोई आदमी देश के खिलाब बोल रहा है अर्विन केजरिवाल जी को तो आपने प्या में एक्टिव में बंद कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आदमी तुक्डे तुक्डे की बात कर रहा था उसमें ट्राइल पेंडिंग है इतना लेट क्यों हो गया क्योंकि आपके रिक्रेस्टि आपके पास आते हुए प्लीज तैसीन कुनावाला जी कॉंग्रेस पार्टी राष्ट्रिय पार्टी है लेकिन क्या उसको आरजेडी की पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में यह आरूप बीजेपी वाले लगा रहे है यह कहते हुए कि बेगुसराय से पिछली बार चुनाव लड़े हार गए दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब ने साफ कह दिया कि यह बिहार में नहीं रहेंगे इनको बाहर भेजिए इस वज़े से कनिया कुमार को बिहार से बाहर का टेकर देना पड़ा है क्या मजबूरी बन गई है कॉंग्रूस पार्टी की तैसीन पुनावाला जी चित्राजी आपके शो में मुझे शिर्कत करने का मौका मैं ला दो या तीन चीज को समझ लेते हैं किसी कॉलेज बच्चे के बारे में कि नहीं बड़ा ने था चोटा ने था इस अरी चीजहों में नहीं किया हूँ हम दो या तीन चीज को समझ लेते हैं भाजपा के प्रवक्ता यहां कहते हैं कि दीश को तोड़ने की सालिष्ट के मान लिए हैं इन्हों ने कहा कि दीश को टुकड़े टुकड़ा करना चाहते हैं और यह बात मानने में प्रधान मंत्री जी ने भी कही अब आप सोचें चितर हैं और यह लोग आज तक उसको प्रॉसेक्यूट नहीं कर पाएं अच्छा खुद ही कहते हैं कि प्रॉसेक्यूशन की जो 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 इजाज़त है वह आम आदमी पार्टी की सदकार या एची साल जी मैं इसे डिवेट नहीं करता हूं मैं आप जानते हैं आप या तो स्टेडर दाउन कीजिए या तब मुझे बोलेगा ठीक है ओके जिदर जी मैं एक चीज आपके शो में कहना चाहता हूं मैंने नोटिस किया राजी जी बोल रहे थे मैं जो भाजपा इसलिए बीच में बोलती है तो आपको इनको रोकना होगा क्यों हम हमको इस एक्सपोस कर है तो एक लड़का जो उधारी पे कैंटीन में खाना खाता है उसको देश को तोड़ने की साधिश बना रहा है अंतराश्यों ग्रूप्स के साथ आप आज तक उसको प्रॉसेक्ट नहीं कर पाए आज तक को जेल में नहीं है अच्छा देखे मैं आपको दूसरा एक उदार को मारने की साधिश गौतम नव लखाने लिए इमेल निकला आज वो सारे केसे उन्हों ने विड्रॉय किये और जो इमेल था वो गलत साबित हुआ यह ने टीवी पे चाटी ठोक कर रहा हूं मैं आज तक पे ता इस चीज के उपर और मैंने प्रदानमंतरी का साथ दिया कि म प्रॉडो चाहिए वो इनके हिसाब से जो लोग मनी लोगने करते उनसे पैसे लेते इन लोग यह लोग देश को बचाएगे चलो मैं मान दिया को अच्छी पार्टी देश को बचाना चाहती वो कनहिया के उपर को आरुप लगा लिए लेकिन मैंने जो सवाल पूछा था त दावर मंतरी हैं उन्होंने जीत हासल किती और बहुत बड़े मार्जिन के साथ जीत हासल की थी लेकिन पांच सालों दग लगातार करने हैं कुमार ने बिहार में पूरी ताकट जोगी आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं फिर आप उनको दिल अगर मैं आपको पूछों के चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वन शो है आप क्यों स्टूडियो से नहीं करी क्या है मतूरा गए आज तब की स्ट्रा जी की स्ट्रा जी आपको जैसे करना आप करोगे शो यह को तर्क होता है कि भाजपा कहेगी कि कॉंग्रिस की स्ट्राइजी क्या है बात्मावाले करेंगे अड़त साल का जो यह बालत है अर्वंद वाजपेजी की बारी है प्लीज चीक है अर्वंद वाजपेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूँ देखिए आप गलत उधारन देकर इसलिए फस गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूँ दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़े से हमारा शो नंबर वन है लेकिन चु लोगों को क्या दिक्कत हो जाती है उनके नेता हैं जहां से उनको लगेगा चुनाव जीतने के सिती बनेगी वहां से उतर जाएंगे मैदान में कि हमें कोई अत्राज नहीं है कोई अत्राज बिल्कुल नहीं है लेकिन अत्राज देश की जनता को दिल्ली की जनता को है दिल्ली की जनता यह जानेगी कि इस आदमी का इत्यास क्या है यह आदमी का वो टुकड़े टुकड़े गैंग वाला जेन्यू में जो क्रिमिनल के एक् को वोट मिलेगा और जिंदिगे वर ये सक्स को गाली देते रहे आज कॉंग्लेस के पाले में कड़े हो गए ऐसी सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा ये देश की जन्ता को गुमरान नहीं कर सकते हैं करेंगे लाल की क्या बैकराउंड है लेफटिस्ट रहे ना पूरी इसलिए तो मिल गए ने कॉंग्रेस और आप और दोनों कौन लोगे कॉंग्रेस की गर्दन तक ये ब्रस्टाचार में डूबे हुए हैं इनके सीर्ट सिनेता अभी भी वेल पे हैं और यही हाल आप वालों का हो गया है इनके मुक्यमत्री भी जेल में हैं सटंदर जैन भी पंजाब में तेना चार्मिनिष्टर जेल में हैं क्या बोलेंगे चुनाओं में देश की जनता को ये ज़्यादा देर अब मूर्ख नहीं बना पाएंगे गुम्राओं नहीं कर पाएंगे ये बात ते हैं और इसलिए मनोस्तिवारी जित पीचे चैरा है मोदी का चैरा मोद तो बात उन्हें की नहीं तो आप लोगों को ऐसा देखे जेडियू के नेताओं के और से ठीक है सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादब के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रसाद्य यादब इस विज़र से बहर भीग दिया गया है इसमें रत्य भर भी सचाई है कि यह आप लोग की वहल महोल बनाने के लिए इसलिए मोदी जी कहते हैं ने ये पुत्रमो वाले लोग हैं लालू जी का पुत्रमो भी बोल रहा है ना ये बात तो सही है कि कनईया वाक पुटता में तेजस्री से बहुत आगे हैं और ये बात भी सही है कि उनके पिताश्री को डर लगता है कि अगर कनगिया जैसे लोग आ गए तो कहीं तेजस्री जो साहिद एजूकेशन उनकी सबको मालूम है कहीं वो एजूकेशन में कम्पीट कर पाएंगे नहीं कर है और ब्यार की जो भविश्य है वो चराग पासवन में भी दिखता है लालू यादव किस-किस को काटेंगी फॉल्टिक्स में कोई काटेंगे थो थोड़ी देर के लिए तो काटेंगे नहीं चाहते हैं कि तेजस्पी यादव कि शवी कमजोर हो इसलिए कनहया कुमार उभ लेकिंग नियूस बता दूँ आपको चितरा जी बहुत जरूरी है जो नारे भी लगनेंगे और यह कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी मिलकर जो नारे लगाएंगी वोई सारे नारे हैं जो कनहया जी लगाते थे अफजल हम शर्मिंदा हैं तेरे कातल जिंदा हैं भारत क बरबादी तक जंग चलेगी जंग चलेगी भारत के तुकडे तुकडे होंगे इंशालला इंशालला तो यह नारे लगेंगे मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई टक्कर होगी तॉप समझ जाईएगा और कनिया जी नहीं ना तो कभी इस के लिए माफी म और ये नारे होंगे कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में, मतलब हासेस पद है और एक बार फिर से कॉंग्रेस दिखा रहे हैं साफ तौर से क्या उसका चरितर है, क्या कितनी सनातन विरोधी, हिंदू विरोधी, दे सब जानते ही हैं सित्राजी मैं उतर देगा है मुझे लगता है इस पर तैसीं जी आप जवाब देदीजे बोलिए बोलिए मैं इस पहले इस पर जवाब देता हूं तीनिया चास चीज शाजिया ने कही एक के कॉंग्रेस और आम आपनी पार्टी हिंदु विरोधी में दुव बीफ कंपनी से चंदा इन लोगों ने चंदा का धंदा किया बीफ कंपनी से धाइसो करोड रुपे यह कह रहे हिंदु विरोधी राजीश भाई को मुझे यह लोग कह रहे हैं इनसे मैं सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बार नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरी दीश लिखिला यह भाजपा की उफिशल प्रवक्ता ने आज तक के मंच पेका है अब चित्रा जी मैं आपसे अगर करता हूँ हाँ चोड़ते बिननती करता हूँ राजीश भाई आप भी मेरे साथ चुलिए अगर इस तरह के नारे नहीं इस तरह के नारे नहीं लगे आप इनको बुला कर आप इनको एक्सपोज करें इस तरह का जुट फैला जा रहा है यह जो नारे लगे थे उस कॉलेज के अंदर यह आज तक की और राहुल कवल की रिपोर्टी मैं आप मैं किसी के बीच में ने बोलता हूँ चित्रा जी जब चित्रा जी यह आज तक की इंडिया टुडे की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट थी कि वो जो नारे लगाए गए थे यह बाहर से थे वो और यो फॉरेंसिक जाज गलत थी आज तक की और की की जाज थी यह कोट में भी साबिट हुई गलत न निकले जो नारे निकले उसके बावचूद आज तक के मंच पर आके दो पुलिटिकल राश्ट्रिय पार्टी के बारे में भाजपा के प्रवक्ता इस तरह के जूट कहरें चित्रा जी क्या इस पर अब्जेक्शन होना चाहिए और नहीं होना चाहिए मैं आपसे कहता हूँ चित्रा जी आपको आज तक को यह लगता है कि कॉंग्रस और आम आदमी पार्टी इस तरह के नारे लगाएगे जो भाजपा कह दिए और यह फ्यूचर में लगाएगे करने के लिए यह किस तरह की बात ही हो रिश्यों के अंदर आप तर्खों पर इसका विरूट कीजिए अब आपके शुपए विरूप क्या आप राजपाई जीने मैं तसे के नौन लोगा प्रक गटेज़ा कि पाजपाई जीने पाजपाई जीने तर्क दिये उस तरक से या चित्तरा जीनि नहीं होताने रिपट्टरा जीं अगर आप लाइब डिवेट में आप चार बार ये कहेंगे कि मैं छोड़कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूँ आप छोड़कर जा सकते हैं अगर अगर हम रैली में स्पीच दे रहे होते हैं तो वहाँ पर वन वे कम्मुनिकेशन होता है आप भी जानते हैं अप इतने सीजिर हैं अगर मैं नहीं चाहूंगा आप छोड़कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाज़े उसके बाद जबाद देंगी वो ल पहले हैं और यह परपस्वली बाद पावाले करते हैं यह इसलिए करते कि एक हमारा फ्लोट उट जाए और जन्ता तक सच ना जाए अगर हमें कोई जैनुएन बात पर रोके मैं इस चीज को मानता हूं यह रोकते हैं ताकि हमारी बात ना जाई यह इनकी स्ट्राटिजी है लेकिन अपनी बात समाप करना जाता हूं बादपई जी ने कुछ बुद्ध्य उठा है उन मुद्धों में तर्थ था हम उस पर अपोस कर सकते हम कर सकते चेडाग जी बड़े नेता है चीज़स्वी बड़े नेता है कर नहीं यह नहीं है उस चीज़ पे मैं डिबेट करने चित्रा जी और यह जाइज है आप किस बात के आधार पर यह कह रहे हो कि देखे इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाइदा हाई कॉर्ड में पेंडिंग है इन्होंने भी भी क्या-क्या कि प्रोसेक्यूट नहीं हुआ ना तो हमारी एजिंसी है और यह तो इनका दावा है और यह तो जूट है यह तो वकील है यह जानते हैं गर मामरा चल रहा होता है तो जाहरे कोर्स इस पे तेह करता ह और सारे की सारा प्रूफ सबके सामने दिया गया है ऐसा कोई भी क्लीन चिट नहीं दिया गया है कनेया कुमार को कि उन्होंने उस वक्च अमर खालीद यह सब नारे लगा रहे थे तो वह वहाँ पे मौजूद नहीं थे और उन्होंने उसके साथ समर्थन नहीं किया बलकि आपने उनको उमीदवार बना है तो आपको क्या लगता है कि किसी को कुसी और तरीके की आशंका होगी कि वो इनारे नहीं लगाएंगे आपकी सोच है यह पुरी तरह से दर्शाती है कि जो इंसान इस तरह के भाशन और गनाईज करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपन कोड़ो यात्रा का में एहम भूमिका निभाने वाला कनेया कुमार उसको प्रतीक बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने और आपने उसको सुभीकारा है यह देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो सबसे भद्दे और गंदे नारे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की समर्दी होगी इंशाला तब कहते ना तब मानते देश चित्राजी पार्टी से भी रियक्शन ले ले लेती हूँ फिर उसके बाद बढ़ना दो लोगों में ही ये डिवेट रह जाएगी दो लोगों राजिश गुपता ज उनको बहुत बड़े पैमाने पर लेकर जा रही है और मेरे सवाल ये भी है राजिश गुपता जी देखे आप में और कॉंग्रिस पार्टी में सीटों का तालमेल हो गया अब सब कुछ बड़ा गुड़ गुड़ होकर आप लोग चुनावी मैदान में जा रहे हैं लेकिन कारते में दिखाई नहीं दे रहे हैं अगर 2019 के लिहाज से देखे तो पार्टी वो ये पार्टी चुनाव लड़ रही है जो लोग तंतर को खतम करना चाहती है जो सविदान को बदलना चाहती है शाधिया ने बाद बार कहा कि ये वाले नारे लगेंगे देखे कैसे लोगों को उकसाते हैं कि टू नीशन थेर्यू की बात करने वाले लोग और है कि सनातर के खिलाफ है अरे बंब कौन सनातर में खिलाफ है नो जो बड़ा अचम्बश होता है जो लोग सनातर को माझते ही नीवो संणातर की बात करने लगते हैं मेरी एक रिक्वेस्ट हैं आपसे आए तो दो बार का विदाय कौ एक मैं तो जमीन पर चलता हूँ अब को समझिए कि आप बैठके कहते हैं कि लोग जाके राश्टवाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुक्डे तुक्डे गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार् खेरेंगे दर दर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते हैं लेकिन सब जानते हैं कि तुक्डे तुक्डे गैंग भारत को तोड़ने वाले जो लोग हैं जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है यह उस और इस बार फिर से कॉंग्रेस स साबित कर दिया है कि जिस तरह से राहुल गांधी बाकाइदा जर्मिनी जाकर इंग्लेंड जाकर भारत का अपमान करते हैं तिरसकार करते हैं एक एक संस्थान का मजाक उडाते हैं जिस तरह से मनीशंका रयर जाते हैं रशलमान खुरुची जाते हैं पाकिस्तान से भीक हो चाहे सरकार हो चाहे इलेक्शन कमिशन हो चाहे सुप्रीम कौट हो हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं उसके सरगना उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है राश्टरवादी ही नहीं ऐसे लोगों को जो कर्मट इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ठीक है मैं बात कर लेती हूँ राजेशी सीधे आपके पास आते हुए अब बार बार करने आकुमार के ओपर टुकड़े टुकड़े गैंक कहकर ये लोग बार कर रहे हैं सनावादी पार्टी और कॉंग्रिस पार्टी खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आप लोगों के ल नाम नहीं एफाईयर में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना शीष महल संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नहीं जिन चीजों से ट्रैक टिकेट ब्लै किया हरे एक के ओपर एक ब्रांडिंग करनी है तुकड़े तुकड़े गैंग अरे भाई अगर ऐसी कोई बात है उसमें को दिल्ली की पुलिस आपके पास में आप क्यों नहीं कोई कारवाई कर पाया आस तक बेवदे ऐसे ही शोर मचाते रहोगे कि आपको नियाले पर भरुसा नहीं है वैसे मुझे पता नहीं है क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नियाले ने एक आदेश पारित करा कि दिल्ली क तो बहरत को तुकडे तुकडे करने की बात करता है तो थोसके खिलाफ ये एक्षं नहीं ले पाई यह जूट बोलते हैं यह ब्रैंडिंग है विक्ट बदैजिक देश को अद्क है अबहने बाखिते के लिए कि गुद आल है दूसरी बात भाई साफ जो बोल रहते शायद जानते नहीं कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये थे जिन लोगों को चोर कहने वाले कटर बेइमान वाले कहने वाले वही लोग इनकी मदद में हैं और ये वो है जो कटर बेइमान हैं और इनक्या तो आगाज हुआ था ना सफरात से इनका अंजाम देखा अपने कैया हो गया शराब पर और यही इनकी कहानी है जाडू से दारू तक की और उनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त क्या ऑंनी सिसोडाई भी अभी इनको बेली तक नई मिली देड़ साल से जेल में हैं अर्विन क मुझे मुझे मौका दीजेगा आप किस दुनिया में रह रहे हैं भाई साब थोड़ा अगबार पढ़ लिया है अपने नेताओं के बारे में थोड़ा संग्यान ले लिजे ना कहा हैं आपके सीम पता तो करा लिजे थोड़ा बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए जब आप हाँ बोले राजे जी मैं जवाब दू और नयायले रहत नहीं दे रहा है ना मुख्यमंत्री को चित्रा जी बिल्कुल ठीक कहा कि हमने हमने मंदूरी दी थी हम तो हम तो कह रहे हैं अगर कुछ करा आए तो किसी को पकड़ लो ना तो आपके एजनसी क्या कर रही हैं शाद् किसा परेंगें वाली पार्टी सेटर गई थे चाहे दुर्वेश वाज़ प्रीज मैं प्लिज मैं आपका आपने आपने कहा कि आपने का ट्राइल पेंडिंग है अगर कोई आदमी देश के खिलाप बोल रहा है ट्राइल पेंडिंग चलता रहा आर्विन केजरिवाल जी को तो आपने प्या में एक्ट में बंद कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आदमी तुक्डे तुक्डे की बात कर रहा था उसमें ट्राइल पेंडिंग है विए इतना लेट क्यों हो गया क्यों कि आप जानी तो कुछ ही नहीं और यूपी एक नेगिटिव बैंडिंग कर तो यूपी एक की सरकार ने बनाया था ये अगलत नहीं बोलता ही नहीं हूँ भारती जल्दा पार्टी में अमेंड करें आपके रिक्वेस्ट आपके पास आते हुए प्लीज तैसीन कुनावाला जी कॉंग्रेस पार्टी राश्ट्रिया पार्टी है लेकिन क्या उसको आर बीजेपी वाले लगा रहे हैं ये कहते हुए कि बेगुसराय से पछली बार चुनाव लड़े हार गये दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब में साफ क्या दिया कि ये बिहार में नहीं रहेंगे इनको बाहर में किसी कॉलेज बच्चे के बारे में यह बड़ा नेता है चोटा नेता है इस सारी चीजों में नहीं किर रहा हूं हम दो या तीन चीज को समझ लेते हैं भाजपा के प्रवक्ता यहां कहते हैं कि दीश को तोड़ने की साधिश्ट के मान लिए इन्होंने का कि दीश को बच्चा जो उधारी पर खाना खाता है उधारी चुकाने को मश्किल होती है वो देश को तोड़ रहा है और यह लोग आज तक उसको प्रोसेक्यूट नहीं कर पाए अचा खुद ही कहते हैं कि प्रोसेक्यूशन की जो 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 इजाज़त है वह आम आदमी पार्टी की स बच्चा जो एक लड़का जो उधारी पर कैंटीन में खाना खाता है उसको देश को तोड़ने की साधिश बना रहा है अंतराश्यों ग्रूप्स के साथ आप आज तक उसको प्रोसेक्यूट नहीं कर पाए आज तक को जेल में नहीं है अच्छा देखें मैं आपको दूसरा एक उधारन देता है आप ही के आज तक पर मैं आता था एनाए डेश की सबसे प्रथम इंवेस्टिगेटिटिंग एज गड़त साबित हुआ यह एनाए ने टीवी पर चाटी ठोक कर रहा हूं आज तक पिता इस चीज के उपर और मैंने प्रदान मंतरी का साथ दिया कि मेरे प्रदान मंतरी को मारें यह कैसे लोग है अरे यह ऐसे जो इलेक्टरोल बॉन्स का चंदा का धंदा सारे उन लोगों स को बचाएगे चलो मैं मान दिया को अच्छी पार्टी डीश को बचाना चाहती वो कर रही आरोप लगा है लेकिन मैंने जो सवाल पूछा था तहसीं कुनावाले जी आपने उसका जबाब नहीं दिया बिहार के बाहर लाने की क्या जूरत थी कनहिया कुमार को उन्होंने प पूरी ताकत जोगी आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं फिर आप उनको दिल्ली लेकर आए इसका जवाब आपने नहीं दिया लेकिन मैं अर्विंद वाजपेजी की अपने उम्मीद्वार को मैं आरी हूँ मैं आरी हूँ अर्विंद अगर मैं आपको पूछू कि चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वान शो है आपकी स्टूडियो से नहीं करी क्या है मतूरा गए आज सब की स्ट्रा जी की स्ट्राइजी आपको जैसे करना आप करोगे शो यह कोई तर्क होता है कि भाजपा कहेगी कि कॉंग्रिस क अगर जी कि बारी है अरवंद वाजपेजी की बारी है प्लीज ठीक है ठीक है अरवंद वाजपेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उधारन देकर इसलिए फस्ट गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूं दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़ए से हमारा शो नंबर वन है लेकिन चुनाफ के वक्त वोटर बेगुसराय का आकर दिल्ली में वोट नहीं डालेगा और दिल्ली का वोटर बेगुसराय में नहीं डालेगा इस वज़ए से यह सवाला चुज़ आपके पास आते हुए वाजपेस आप कॉंग्रेस पार्टी अपने नेता को दिल्ली से उतारे या बेगु सराय से उतारे या जहां से मन वहां से उतारे आप लोगों को क्या दिक्कत हो जाती है उनके नेता है जहां से उनको लगेगा चुनाफ जीतने के सिती बनेगी वहां स आदमी का इत्यास क्या है यह आदमी का वो टुकडे टुकडे गैंग वाला जेनियू में जो क्रिमिनल के एक्टिविटीज की थी उसमें एक खालिद भी बंद हुआ थे एक स्टुनेंटिन के साथ के थे भूल गए खालिद को आज तक जवान पर नाम नहीं आए खालिद की ब कुमरा नहीं कर सकते हैं करेंगे लाल कि क्या बैकराउंड है लेफ्टिस्ट रहें ना पूरी जिंदगी कॉंग्रेस को गाली देते रहें कि नहीं देते रहें सबसे ज़्यादा अगर मुखर कोई होता था तो ये लेफ्ट वाली लोग होते थे आज ये बड़े-बारे इत इनके मुक्मतरी बेजियल में हैं सुचोजयात आज़ाब बी जेल में हैं सतंदर जेंबी जेल में हैं पंजÁB में क्या बोलेंगे चुनाओं में देश की जनता को ये ज्यादा देर अब मूर्ख नहीं बना पाएंगे गुम्रा नहीं कर पाएंगे ये बात तैय है और इसलिए मनोस्तिवारी जी काम की है और खाली मनोस्तिवारी जी के पीछे चैरा है मोधी का चैरा मोधी का चैरा मतलब मोधी की गरंटी मतलब मोधी की वि देख रही है देश की जनता भी देख रही है किया जवाद देंगे कि जीतने के लिक लें इप लिए आ लगों को ऐसा देखें जेडियू की नेताओं की ओर से ठीक है सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादव के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रसाद्य यादव इसोज़ से बिहार से बाहर भी जा दिया गया है इसमें रति बोल बीड़ी चैस कहते हैं सब को मालोम है कहीं वो एजुकेशन में कम्पीट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे कहीं ब्यार की जंता के विश्वास उनकी तरफ चला गया तो क्या होगा लेकिन ये भूल जाते हैं कि चिराग पासवन भी ब्यार में हैं वो भी उनीका भी कद वो ही है जो इन लोगों का है और उनसे उंच चाहते हैं कि तेजस्पी यादव कि चवी कमजोर हो इसलिए कनहया कुमार उभरते वे लीडर उनको बाहर कर दिया गया शाज़े इसके बाद में फौर अच्छा बोलीजे दस सेकिंड बोलीजे शाज़े मैं देखिए आपको मैं ब्रेकिंग निउस बता दूँ आपको चि चलेगी जंग चलेगी भारत के तुकडे तुकडे होंगे इन्शालला इन्शालला तो ये नारे लगेंगे मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई टक्कर होंगी तब समझ जाएएगा और कनहिया जी ने ना तो कभी इसके लिए माफी मांगी है इसके राव पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासिस पद है और एक बर फिर से कॉंग्रेस दिखा रही है साफ तौर से कि क्या उसका चरितर है क्या कितनी सनातन विरोधी हिंदू विरोधी देश विरोधी है वो पूरी तरह से और यह उन्होंने आप सबूत भी दे दिया कनहिया जी का कैंडिटेशर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी पार्टी के बारे में तुम सब जानते ही है सित्राजी मैं उत्तर देगा है मुझे लगता है इस पर तैसी जी आप जवाब दे दीजे बोलिए बोलिए मैं इस पहले इस पर जवाब देता हूं तीन चास चीज शाजिया ने कई एक के कॉंग्रेस और आम आदनी पार्टी हिंदू विरोधी मैं दुवारा से कहता हूं बीफ कंपनी से चंदा इन लोगों ने चंदा का धन्दा किया बीफ कंपनी से धाई सो करोड उपे यह कह रहे हिंदू विरोधी राजीश भाई को और मुझे यह लोग कह रहे इनसे में सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बाल नारे लगेगे भविश्य में इ बाजपा की ओफिशल प्रवक्ता ने आज तक के मंच पे अब चित्रा जी मैं आपसे अगर करता हूँ हाँ जोड़ते बिननती करता हूँ राजीश भाई आप भी मरे साथ चुलिए अगर इस तरह के नारे नहीं लगे इस तरह के नारे नहीं लगे आप इनको बुला कर चित्रा जी आज तक की इंडिया टुडे की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट थी कि वो जो नारे लगाए गए थे ये बाहर से थे वो और्डियो फॉरेंसिक जाज गलत थी आज तक की जाज थी यह कोट में भी साविट हुई गलत नहीं यह यह रिपोर्ट गलत निकली यह जो नारे निकले उसके बावचूद आज तक के मंच पर आके दो पुलिटिकल रा जी आपको आज तक को यह लगता है कि कॉंग्रस और आम आदमी पार्टी इस तरह के नारे लगाए कि जो भाजपा कह दिए और यह फ्यूचर में लगाए कि करने के लिए यह किस तरह की बात ही हो रहे है शो के अंदर आप तर्कों पर इसका विरूट किजिए बाश्पई जीने में तर्क दिए बाश्पई जी ने तर्क दिए उस तर्क से नहीं होता ने डिबेट जितरा जी मैं नहीं इसे डिवेट करता हूँ अगर आप चार बार यह कहेंगे कि मैं छोड़ कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूँ आप छोड़ कर जा सकते हैं अगर हम रैली में स्पीच दे रहे होते हैं तो वहाँ पर वन वे कम्निकेशन होता है आप भी जानते इस बात को आप इतने सीनियर हैं एनिवे मैं नहीं चाहूंगी आप छोड़कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाज़े उसके बाद जबाद जबाद दे हैं और यह इसलिए करते कि एक हमारा फ्लोट उट जाए और जनता तक सच ना जाए अगर हमें कोई जनुएन बात पर रोके मैं इस चीज को मानता हूं यह रोकते हैं ताकि हमारी बात ना जाए लेकिन अपनी बात समाप करना जाता हूं बाद पर जी ने कुछ मुद्धे उ जेश के तोड़ने के नारे लगाने वाले चुनुप के दर्मया और भाजपा के राश्टर प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पर इक है इसमें मुझे सक्त अब्जेक्शन है चित्रा जी और यह जाइज है आप किस बात के आधार पर यह कह रहे हो आप किसी पार्टी पर आरूप लगा तो इसमें पर मुझे आप जिक्शे ने चित्रा जी आप कितना बोले जबाब लेंगी जी जी चित्रा जी मैं आपसे यह कहना चारी हूं कि देखे इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाइदा हाइपार्ट में पेंड सी है और यह तो इनका यह तो इनका दावा है और यह तो इनका जूट है ना यह तो वकील है यह जानते हैं गर मामना चल रहा होता है तो जाहरे कोर्स इस पर तैह करता है और सारे की सारा प्रूफ सब के सामने दिया गया है ऐसा कोई भी क्लींटिट नहीं दिया गया है कनेय यह मानें कि आप फिसमें वो इनारे नहीं लगाएंगे इसी जिस वक्तत्व के लिए जिस भारत विरोधी नारों के लिए आपने उनका चैन किया है और आपने उनको उम्मीदवार बनाए है तो आपको क्या लगता है कि किसी को कुसी और तरीके की आशंका होगी कि वो इनारे बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे ये कि नहीं कनहिया कुमार तो देश जोडने वाले लोगों में से हैं भारत जोडो यातरा में जो लोग मौजूद होते हैं कि उनमें से एक है भारत तोडो यातरा का में एहम भूमिका निभाने वाला कनहिया कु पार्टी ने और आपने उसको सुभीकारा है ये देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो सबसे भद्दे और गंदे नारे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी नहीं मांगी गई एक एक इनसान जाएगा करेया कुमार की रैली में और ये पूछेगा कितन लेकर बताओ देश की बरबादी की मनोकावना करते हो इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की समुर्दी तब कहते ना तब मांते बेट चित्रा जी पार्टी से भी रियक्शन ले लेती हूं फिर उसके बाद बढ़ना दो लोगों में ही एडिवेट रह जाएगी दो लोगों हाँ राजिश गुपता जी आपके पास आते हुए अब बीजेपी इस परसेप्चन को बहुत बड़े पैमाने पर लेकर जा रही है और मेरे सवाल ये भी है राजिश गुपता जी देखे आप में और कॉंग्रिस पार्टी में सीटों का ताल मेल हो गया अब परफा मुकाबला है 50-55 फीसदी से जादा वोट उनको हासल हुए है दोनों लोग मिल भी जाएंगे अगर तो क्या कर लेंगे आप मनुझतिवारी जी का वोट प्रतिशत में तो दोनों मिल कर भी उनका कुछ भी बिगारते में दिखाईनी दे रहे हैं अगर 2019 के लिहाज से के चुझाम में पुलवाभा के उपर खेला गया सेनागों के उफ़ोट मांग लिया गया इस बार वह वाला चुझाम नहीं है लोग समझ चुके हैं कि धंदा बॉट नोग करने वाले लोग और शाधियादी कहरें कि सनातर के खिलाफ है अरे वे कौन सनातर के खिलाफ है नवजया बड़ा अचमबा होता है जो लोग सनातर को मानते ही नहीं वो सनातर की बात करने लगते हैं मेरी एक रिक्वेस्ट है आप से आईए मैं तो दो बार का विदाये कूं मैं तो आश्टरबाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुक्डे तुक्डे गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किसी तरह से भी काटे की टकर है और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगुसराय में हमने देखा क्या जल्वा था कर नहीं या भाईसाब का अब यह वही जल्वा यहां पे बिखेरेंगे दर दर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते हैं लेकिन स जिस तरह से राहुल गांधी बाकाइदा जर्मिनी जाकर इंगलेंड जाकर भारत का अपमान करते हैं, तिरसकार करते हैं, एक-एक संस्थान का मजाक उडाते हैं, जिस तरह से मनी शंकार रयर जाते हैं, रशल्मान कुरुची जाते हैं, पाकिस्तान से भीक मांगते हैं, कि भ एलेक्शन कमिशन हो चाहे सुप्रीम कॉर्ट हो हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं उसके सरगना उसके प्रती को खड़ा किया गया है राश्रवादी ही नहीं ऐसे लोगों को जो कर्मट इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही अफसोस की बात है कि क आपके पास आते हुए अब बार-बार करने आकुमार के ओपर टुकड़े टुकड़े गैंक कहकर ये लोग बार कर रहे हैं सनावाद्वी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं हो जाएगा राजेश शीश महल संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नहीं जिन चीजों से टिकेट ब्लै किया हरे एक के ओपर इक ब्रांडिंग करनी है तुकड़े तुकड़े गैंग अरे भाई अगर ऐधी कोई बात है उसमें कोई सच्चाई है तो आपके पास में सारी एजंसीज है आप इस द यह वजया ऐसे ही शोर मचाते रहोगे कि आपको नियाले पर भरूसा नहीं है वैसे मुझे पता नहीं है क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नियाले ने एक आदेश पारित करा कि दिल्ली को पावर है ट्रांट पर पुस्टिंग की वो भी आपने संसेट में छीन लिया तो को डालने की देश को असली बाटने का काम यहीं सोच करती है कि अपने लोगों को यह अंदरी यह बाटने सिर्फ जीतने के लिए शाल जाँ जिया आप जबाद दे D dwarf हैmost के वांठी बदेने के लिए बिल्कुल जली से च्छितरा जी कर्हीया कुमार के खिलाफ केस अभी पेंडिंग है दूसरी बात भाई साथ जो बोल रहते हैं शायद जानते नहीं कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये थे जिन लोगों को चोर कहने वाले कटर बेईमान वाले कहने वाले वही लोग इनकी मदद में हैं और ये वो है जो कटर बेईमान है और इनकी तो आगाज हुआ था ना अस्वरात से इनका अंजाम देखा अपने क्या हो गया शराब पर और यही इनकी कहानी है जाडू से दारू तक की और इनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त क्या उनको पता है कि मनी से सोडिया भी अभी इनको बेली तक्मी मिली, देड़ साल से जेल में हैं, अर्विन केशिवाल की हिरासत और बढ़ा दी गई है, के कविता जी को भी हिरासत में ले लिया गया है, सतेंद्र जेहन तो बहुत दिनों से अपने बाकाइदा मसाज करवा रहे हैं जेल में, तो अलगी कहानी है, तो किस दुन से जवाद देगा, जेजी, कनिया कुमार के खिलाफ अदालत में जाने के लिए, और बाकादा केस करने के लिए, इन्होंने मन्जूरी दी थी, भूल जाते हैं, भाई साब, हम लों को याद रहता है, ठीक है, हाँ, बोले राजी जी, मैं जवाब दूँ, और न्यायले रहत नहीं दे रहा है, ना मुख्यमंद्री को, जित्रा जी बिल्कुल ठीक कहा, कि हमने, हमने मन्दूरी दी थी, हम तो, हम तो कह रहे हैं, अगर कुछ कराए, तो किसी को पकड़ लो ना, तो आपके एजन्सी क्या कर रही है, शाद्यादी ने कहा कि मैं अपने, मैं अकबार नह आपने, आपने कहा कि आपने का ट्राइल अभी पैंडिंग अगर कोई आदमी देश के खिलाप बोल रहा है, ट्राइल पैंडिंग चलता रहा, अरविन केजरिवाल जी को तो आपने प्येमें बंद कर दिया, इतनी क्या जल्दी थी, और जो आदमी तुक्डे तुक्डे की बात कर रहा था, उसमें ट्राइल पैंडिंग है, यह इतना लेट क्यों हो गया, क्योंकि इसको लेट करा गया, क्योंकि आप जाने के तो कुछ है ही नी, और यूपी एक नेगिटिव ब्रैंडिंग करो, और चलते हो, यूपी एक सरकार ने बनाया था, यह इन्मा गलता ही आपके पास आते हुए, प्लीज, तैसीन कुनावाला जी, कॉंग्रेस पार्टी राष्ट्रिया पार्टी है, लेकिन क्या उसको आर जेडी की पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में, यह आरूप बीजेपी वाले लगा रहे हैं, यह कहते हु दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे, लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब ने साफ कह दिया, कि यह बिहार में नहीं रहेंगे, इनको बाहर भेजिए, इस वज़े से कनिया कुमार को बिहार से बाहर का टिकट देना पड़ा है क्या, मजबूरी बन ग चीज को समझ लेते हैं, भाजपा की प्रवक्ता यहां कहते हैं कि दीश को तोड़ने की सालिष्ट, क्या मान लिए, इन्हों ने कहा कि दीश को टुखड़े टुखड़ा करना चाहते हैं और यह बात मानने प्रधान मंत्री जी ने भी कही, अब आप सोचे चितर जी और मैं प्रॉस्ट नहीं कर पाएं, अच्छा खुद ही कहते हैं कि प्रॉस्टिशन की जो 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 इजाज़त हैं वह आम आदमी पार्टी की सरकार, यह एची साल जी मैं ऐसे डिवेट नहीं करता हूँ, मैं आप जानते हैं, आप या तो उनका फ्रेडर दाउन कीजिए, या त लुड़ा और भाजपा इसलिए बीच में बोलती है, कि कि एक्सपोस होती है, तो आपको उनको रोकना होगा, क्योंकि हम एक्सपोस करने वाले हैं, तो प्लीज आप इनको रोके है, हम उनके बीच में नहीं बोलते, मैं दो ये तीन चीज के लें. अगर आप दुनिया के त तो एक लड़का जो उधारी पे कैंटीन में खाना खाता है उसको देश को तोड़ने की साधिश बना रहा है अंतर राश्य ग्रूप्स के साथ आप आज तक उसको प्रोसेक्ट नहीं कर पाएं आज तक को जेल में नहीं है अच्छा देखें मैं आपको दूसरा एक उदारन द लगाया कि माननिया प्रधान मंत्री को मारने की साधिश गौतम नव लखाने लिए इमेल निकला आज वो सारे केसे उन्हों ने विड्रॉय किये और जो इमेल था वो गलत साबित हुआ यह एनाय ने मैं टीवी पे चाटी ठोप कर कह रहा हूं मैं आज तक पे ता इस चीज क पर और मैंने प्रधान मंत्री का साथ दिया को मै Ama तो कैसे पैसे लेते इन लोग ये लोग देश को बचाएगे चलो मैं मान दिया को अच्छी पार्टी देश को बचाना चाहती वो कनहिया के ओपर को आरोफ लगा लिए लेकिन मैंने जो सवाल पूछा था तैसीम कुनावाले जी आपने उसका जबाब नहीं दिया बिहार के बाहर लान लगातार करने हैं कुमार ने बिहार में पूरी ताकत जोगी आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं फिर आप उनको दिल्ली लेकर आए इसका जवाब आपने नहीं दिया लेकिन मैं अपने उम्मीद्वार को मैं आरे हूं आरे हूं अर्विंद अगर मैं आपको पूछू के चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वन शो आपक्यू स्टूडियों से नहीं करें क्या है मतूरा गए आज तब की स्ट्रा जी की स्ट्राइजी आपको जैसे करना आप करोगे शो यह तर्क होता है कि भाजपा कहेगी कि कॉंग्रिस की स्ट्राइजी क्या है बात्मावाले करेंगे अड़त साल का जो यह बालत है अर्वंद वाजपेजी की बारी है प्लीज ठीक है ठीक है अर्वंद वाजपेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उदाहरन देकर इसलिए फस्ट गये हैं क्योंकि मैं अंकरिंग जहां से भी करूं दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़े से हमारा शो नंबर वन है लेकिन चुनाफ के वक्त वोटर बेगुसराय का आकर दिल्ली में वोट नहीं डालेगा और दिल्ली का वोटर बेगुसराय में नहीं डालेगा इस जीक सती बनेगी वहां से उतर जाएंगे मैदान मेंkte कि हमें को यह लिए और गया लेकर देश की जनता को दिली की जनता को है दिली की जनता अधुन ग Latino का इत्यांस क्या है यह आदम Commission क्रामए सी फिल्स में वह बूल गए खालिद को आज तक जवान पर नाम नहीं आएगा खालिद की बेल क्यों नहीं वही है ऐसे लोगों को क्या वोट मिलेगा और जिंदिगे बर यह सक्स का कॉंग्रेस को गाली देते रहे आज कॉंग्रेस के पाले में खड़े हो गए और ऐसे सक्सों को कौन होता था तो यह लेफ्ट वाली लोग होते थे आज यह बड़े बारे इत्यासी बन रहे हैं और यह आपके साथ सपोर्ट ले रहे हैं पहले यहार मान चुके हैं यह तो कि अकेले नहीं लड़ सकते इसलिए तो मिल गए ने कॉंग्रेस और आप और दोनों कौन लोगे होएं इनके सीर्ट सेनेता अभी वी वेल पे हैं और यही हाल आपवालों का हो गया है इनके मुक्यमत्री भी जेल में हैं सटनर जेल में पञडाम मेंतने क्या बोलेंगे चुनाव में देश की जनता को यह ज्यादा देर मूर्ख नहीं बना पाएंगे गुमरा नहीं कर मोधी का चाहरा मतलब मोधी की घरणटी मतलब मोधी की विश्रिस नीता दस चालों के जो काम है वो दिल्यी की जनता भी देख रही है जिए की जनता की क्लेम कर रहें यह तो इनको बताना पड़ेगा देश की जनता को हमें कोई अतर नहीं कर दो देखे जेडियू की नेताओं की ओर से ठीक है सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादब के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रसाद्याद अस वज़ते से बहर भीग जा दिया गया है यह अप लोग की वल महाल बनाने के लिए इससे लिए ली जी कहते हैं लालू जी का पुतर मोंबो ही बहुछा घॉता है है और यह बात भी सही है कि उनके पता शरी को डर लगता क्या Yea जैसे लोग आ गए तो कही तेजस्वी जो स कर पाएंगे कहीं ब्यार की जनता के विश्वास उनकी दर चला गया तो क्या होगा लेकिन यह बूल जाते हैं कि चिराग पाथवन भी भी हैं वो भी उनीका भी कद वो ही है जो इन लोगों का है उनसे उंचा है और ब्यार की जो भविश्य है वो चिराग पासवन में भी दिखता है लालू यादव किसको काटेंगी पॉल्टिक्स में कोई काटेंगी थोड़ी देर के लिए तो काटेंगी नहीं चाहते हैं कि तेजस देखिए आपको मैं ब्रेकिंग निउस बता दूँ आपको चितरा जी बहुत जरूरी है जो नारे भी लगनेंगे और यो कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी मिलकर जो नारे लगाएंगी वो ही सारे नारे हैं जो कनहिया जी लगाते थे अफजल हम शर्मिंदा हैं तेरे क खकर होगी तो आप समझ जाएएगा और कनहिया जी ने ना तो कभी इसके लिए माफी मांगी है इसके रावा अगर मैं आपको पता दू जो उनकी ट्वीट्स हैं अगर मैं शादी करूँगा तो अपनी बीवी से कहूँगा कि अपना जो है अपना नाम कर दो भारत माता की जे सोचिए ये किस तरह की बाते जो शक्स करता है वो है और ये नारे होंगे कॉंगरेस और आम आदमी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासेसपद है और एक पर फिर से कॉंगरेस दिखा रही है साफ तौर से कि क्या उसका चरितर है क्या कितनी विरोधी सनातन विरोधी हिंदू विरोधी देश विरोधी है वो पूरी तरह से और यह उन्होंने आप सबूत भी दे दिया करिया जी का कैंडिटेशर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी पार्टी के बारे में हम सब जानते ही हैं सित्राजी मैं उत्तर देगा है मुझे लगता है इस पर तैसी जी आप जवाब देदीजे बोलिए बोलिए मैं इस पहले इस पर जवाब देता हूँ तीन चास चीज शाजिया ने कही एक के कॉंग्रेस और आम आपनी पार्टी हिंदू विरोदी कि राजीश भाई को और मुझे ये लोग कह रहें इनसे मैं सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बार नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरे दीश लिखिला ये भाजपा की उफिशल प्रवक्ता ने आज तक के मंच पेका है अब चित्र आज तक टी इन्डिया टुड़े की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजव रिपोर्ट आज तक की और की जाज थी ये रिपोर्ट निकली ये जो नारे निकले उसके बावचूद आज तक के मंच पे आके दो पुलिटिकल राश्ट्रिय पार्टी के बारे में भाजपा के प्रवक्ता इस तरह के चूट कहरे चित्रा जी क्या इस पर अब्जेक्शन होना चाहिए अब आज तक को यह लगता है कि कांग्रस और आम आदमी पार्टी इस तरह के नारे लगाएगे जो भाजपा कह दिए और ये फ्यूचर में लगाएगे करने के लिए ये किस तरह की बात ही और ये शोक इंदर आप तरकों पे इसका विरूट कीजिए बाच्पई जीने आप जो तरह करेंगे शाजा जाजा जाजा जाजए बाच्पई जी ने टर्क दिये बाच्पई जी तरक्ति शेजित-टूर्ट यांस इसज़ जो बूटता है कि आप जो ने जोटेदे ने सिरे हैं खोने लेशेम इन लगेगा तो और टार्फ करेंगी रहा हैं ने ऐसी ह contam cause आगर अप ब्लाइव डिवेट में आप चार बार यह कहेंगे कि मैं छोड़ कर चला जाओंगा तो मैं पकड़की तो बैठी नहीं हूँँ आप छोड़ कर जा सकते हैं अब जब डिबेट का हिस्सा होते हैं तो एक दूसरे के बीच में क्रॉस कर्शन करते हैं अगर हम रैली में स्पीच दे रहे होते हैं तो वहां पर वन वे कम्मुनिकेशन होता है आप भी जानते हैं इस बात को आप इतने सीजियर हैं अगर मैं नहीं चाहूंगी आप छोड़कर जाएं और यह purposefully बाचपा वाले करते हैं यह इसलिए करते हैं कि एक हमारा फ्लोट उट जाए और जनता तक सच ना जाए अगर हमें कोई genuine बात पर रोके मैं भी उस चीज को मानता हूं यह रोकते हैं ताकि हमारी बात ना जा यह इनकी strategy है इस strategy हमें expose करना है लेकिन अपनी बात समा करना जाता हूं बाचपई जी ने कुछ बुद्ध्य उठा है उन मुद्धों में तर्थ था हम उस पर अपोस कर सकते हम कर सकते चेड़ाग जी बड़े नेता है चीज स्वी बड़े नेता है कर नहीं है कर नहीं है उस चीज़ पे मैं debate करने को त्यार हूं वह अच्छी debate है यहां आकर कहना hypothetically दो राष्ट्र पार्टी देश के तोड़ने के नारे लगाने वाने चुनूब के दागया और भाजपा के राष्ट्र प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे एक है इसमें मुझे सकत objection है चित्रा जी और यह objection में नहीं जाइज है आप किस बास के आधार नहीं जबाब लेगा दोड़ने देंगी जीजी चित्रा जी में आप से यह चारी हूं कि देखें इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाइदा हाइड कॉर्ड में पेंडिंग है इन्होंने भी क्या क्या कि प्रोसेक्यूट नहीं हु और ये तो इनका दावा है और ये तो इनका जूट है ना ये तो वकील है ये जानते हैं गर मामना चल रहा होता है तो जाहिर एक कौर्स इस पे तैह करता है और सारे की सारा प्रूफ सबके सामने दिया गया है ऐसा कोई भी क्लीन चिट नहीं दिया गया है कनेया कुमार को कि उ सबग चा उमर खालीद ये सब नारे लगा रहे थे तो वो वहाँ पे मौझूद नहीं थे और उन्होंने उसके साथ समर्थन नहीं किया बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम होग ना इसकर आया है नहीं उसके लिए कभी माफी मांगी है तो क्यों नहीं हम मानें कि आप फिसम से दर्शाती है कि जो इनसान इस तरह के भाशन और्गनाईज करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और उमीदवार बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे ये कि नहीं करिया कुमार तो देश जोड़ने वाले लोगो रहा है ये देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो सबसे भद्दे और गंदे नारे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी नहीं मांगी गई एक एक इनसान जाएगा करेया कुमार की रैली में और ये पूछेगा कितने शर्मिंदा हो भाई तुम हमारे स राजिश गुपता जी आपकी पास आते है और मेरे सवाल ये भी राजिश गुपता जी देखे आप में और कॉंग्रिस पार्टी में सीटों का ताल मेल हो गया अब सब कुछ बड़ा गुड़ गुड़ होकर आप लोग चुनावी मैदान में जा रहे हैं लेकिन पर दो चुनाव की नतीजे अगर हम आप देखें तो वहाँ पर क्लीन सीप एक तरफा फैसला होता रहा है मनुश तिवारी जिस सीट से जीते हैं नौर्थी सीट से 255 फीसदी से जादा वोट उनको हासल हुए हैं दोनों लोग मिल भी जाएंगे अगर तो क्या कर लेंगे आप मनुश तिवारी जी का वोट प्रतिशत में तो दोनों मिल कर भी उनका कुछ भी बिगारते में दिखाईनी दे रहे हैं अगर 2019 के लिहाज से देखे तो देखें चित्रा जी हर चुनाव एक अलग चुनाव होता है 2014 का जो चुनाव था वो कॉंग्रेस की एंटिंकम्मंसी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनिया बदल देंगे 2019 के चुनाव में पुलवावा के उपर खेला गया सेनाव के उपर वोट मांग लिया गया इस बार वो वाला चुनाव नहीं है लोग समझ चुके हैं कि इलेक्टरल बॉन्ड का धंदा करने वाली पार्टी जो जिपक्षियों को बंद गेल में करने वाली पार्टी वो ये पार्टी चुनाव लड़ रही है जो लोग तंतर को खतम करना चाती है जो सविदान को बदलना चाती है शाजिया जी ने बाद बार कहा कि ये वाले नारे लगेंगे देखे कैसे लोगों को उकसाते हैं कि टू नीशन थेर्यू की बात करने वाले लोग और शाजिया जी कहरें कि सनातर के खिलाफ है अरे वे कौन सनातर के खिलाफ है नोजे बड़ा अचमबा होता है जो लोग सनातर को मानते ही नहीं वो सनातर की बात करने लगते है मेरी एक रिक्वेस्ट है आप से आईए मैं तो दो बार का विदाय कूँ मैं तो जमीन पर चलता हूँ अब जमीन पर आईए मिरे साथ मैं गुम ये मैं शाजेदी को भी लेकर चलूँगा चित्रा जी बी चले च्या लोग कह रहे हैं जेरा सुनिये लोगों से आप कमरे मेरे में बैठके कुछ भी कह सकते हैं लेकिन जड़ा लोगों से सुनिये लोग क्या करें लोग कितने खिलाफ हैं और मेरी एक बात को समझिये कि आप बैटके कहते हैं कि लोग जाके राश्टरबाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुक्डे तुक्डे गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किसी तर से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते हैं लेकिन सब जानते हैं कि तुकडे तुकडे गैंग भारत को तोडने वाले जो लो रशलमान को रशी जाते हैं, पाकिस्तान से भीक मांगते हैं कि भै, हमारी सरकार बदल दो, जिस परासे लगातार हम देख रहे हैं चाहे सजर्जिकल स्ट्राइक हो, जितने भी सुप्रीम कौट हो और इलेक्शन कमिशन हो, आप देख रहे हैं कि चाहे आर्मी हो चाहे सरकार हो, चाहे इलेक्शन कमिशन हो, चाहे सुप्रीम कॉर्ट हो, हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं, उसके सरगना, उसके प्रतीख को खड़ा किया गया है, राश्रवादी ही नहीं, ऐसे लोगों को जो करमट इतने हैं, तो मुझे लगता है बहुत ही अफसोस की बात है, कि कॉंग्रेस ने इस बात की तस्दीक कर लिया है, और मान लिया है, कि वाकई में वो शेहनशाय आजम है, तुकड़े तुकड़े गैंग के, ठीक है, मैं बात कर लेती हूँ, राजेशी सीधे आपके पास आते हुए, अब बार बार करने हैं, कुमार के ओपर टुकड़े टुकड़े गैंग कहकर ये लोग बार कर रहे हैं, सनावार के साथ आहमादभी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है, ऐसे में बचाफ करना कि आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं हो जाएगा, राजेशी, देखें चित्रा जी, भाजपा का ये काम है, कि वो एक ब्रांडिंग करने की कोशिश करती है, अर्विन केद्रिवाल जी पे कोई नाम नहीं, किसी चार्ट शीट में नाम नहीं, एफाईयर में नाम नहीं, लेकिन शराब सरगना, शीश महल, संजे सिंग जी का कोई लिना द अच्छाई है, तो आपके पास में सारी एजनसीज हैं, आप इस देश में एजनसीज को 49 पार्टियों के इलावा, जिसके साथ आपका गठबंदन है, उन तीन एजनसीज को भी आप गठबंदन की तरह इस्तवाल करते हो, ED को, CBI को, Income Tax को, दिल्ली की पुलिस आपके पास की वो भी आपने संसेट में छीन लिया, तो ये सिरफ ब्रैंडिंग करते हैं, लोगों के मनों में कुछ बात को जानते हैं, अगर किसी की इतनी जुरत हुई, इस देश में इतनी हिम्मत हुई, कि वो भारत को तुकड़े-तुकड़े करने की बात करता है, तो उसके खिलाफ की एक्शन नहीं ले पाए, ये जूट बोलते हैं, ये ब्लैंडिंग है, सिर्फ लोगों के मन में बात को डालने की देश को असली बातने का काम, यहीं सोच करती है, तो ये बातते हैं, ये बातते हैं, जीतने के लिए, शाल जाजा जी आप जब आप दे दीजे, इसके जानतें नहीं कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये थे, जिन लोगों को चोर कहने वाले, कट्टर बेइमान वाले कहने वाले, वही लोग इनकी मदद में हैं, और ये वो है जो कट्टर बेइमान हैं, और इनकी तो आगाज हुआ था था ना, अस्वरात से, इनका अंजाम देखा अपने, क्या हो गया शराब पर, और यही इनकी कहानी है, जाडू से दारू तक की, और इनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त, क्या उनको पता है कि मनी से सोडिया भी अभी इनको बेली तक नहीं मिली, देड़ साल से जेल में है, अर्विन दूए में रह रहे हैं, भाई साब थोड़ा अगबार पढ़ लिया है, अपने नेताओं के बारे में थोड़ा संग्यान ले लीजे ना, कहा हैं आपके सीम, पता तो करा लिए जी थोड़ा बहुत, अच्छा रहेगा आपके लिए, जब आपको याद है, आपने क्या कहा थ पहले जाते हैं, भाई साब हम लों को याद रहता है, ठीक है, हाँ, बोले राजी जी, मैं जवाब दूँ, और न्यायले रहत नहीं दे रहा है ना, मुख्यमंद्री को, तो बीजे के कहा, शाजजी ने बिल्कुल ठीक कहा, कि हमने मन्दूरी दी थी, हम तो कह रहे हैं, अगर कुछ करा है, तो किसी को पकड़ लो ना, तो आपके एजनसी क्या कर रही है, शाजजी ने कहा, कि मैं अपने, मैं अखबार नहीं पढ़ता है, शाजजी मैं बहुत अच्छी तरीके से पढ़ता हूँ, विद आपको भी देखता था और आपको भी बड़ा सभान करता अब करता हूँ, लेकिन मैं आपको एक रिक्स्वेक्ट करणा और आप तो रिक्स्वेक्ट फुली एक बात पूछना चाहता हूँ, कि जिस सुप्रीम कोट में हमको पावर दी बिली के अंदर, वो पावर हमके क्यों चिन नहीं पार्टी सेटर गई थे, चाहे दुर्वेश आपने का ट्राइल अभी पैंडिंग है, अगर कोई आदमी देश के खिलाप बोल रहा है, ट्राइल पैंडिंग चलता रहा, अर्विन केजरिवाल जी को तो आपने पिये में बंद कर दिया, इतनी क्या जल्दी थी, और जो आदमी तुक्डे तुक्डे की बात कर रहा था, उसमें ट्राइल पैंडिंग है, यह इतना लेट क्यों हो गया, तो उसकी इसको लेट करा गया, क्योंकि आप जाने के तो कुछ ही नहीं, तो एजन चीज इसको नटकाती रहेंगी, एक टैक कर दो, एक नेगिटिव ब्रैंडिंग करो, और चलते रहें, तो तो मैं गलत नही टैसीन कुनावाला जी, आपकी पास आते हुए, प्लीज, तैसीन कुनावाला जी, कॉंग्रिस पार्टी, राश्ट्रिया पार्टी है, लेकिन क्या उसको आरजेडी की पिछलगो पार्टी के तोर पर विवहार करना पड़ा है, बिहार में, यह आरूप, बीजेपी वाले यह कहते हुए कि बेगुसराय से पछली बार चुनाव लड़े, हार गए, दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे, लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब में साफ कह दिया, कि यह बिहार में नहीं रहेंगे, इनको बाहर भेजिए, इस वज़े से कनिया क कुमार को बिहार से बाहर का टिकर्ट देना पड़ा है क्या, मजबूरी बन गई है कॉंग्रिस पार्टी की, तैसीन पुनावाला जी दर्शकों के विवेक पे यह चोड़ता हूँ, कि मानन ये प्रधान मंत्री और रह मंत्री मानते हैं कि देश के सबसे ताकत वर दुनिया के सबसे ताकत वर लोग है, रश्य और युक्रीन के युद रुकाने वाली इंडोग है, कोई व्यक्ति एक कॉलेज का बच्चा जो उधारी पर खाना खाता है, उधारी चुकाने को मश्किल होती है, वो देश को तोड़ रहा है और ये लोग आज तक उसको प्रोसेक्यूट नहीं कर पाए, अच्छा खुद ही कहते हैं कि प्रोसेक्यूशन की जो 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 इजाज़त है वो आम आदमी पार्टी की सदकार अच्छी साल जी मैं ऐसे डिबेट नहीं करता हूँ, मैं आप जानते हैं, आप या तो उनका फेडर दाउन कीजिए या तो आप मुझे बोलेगा, जिदर जी मैं एक चीज़ आपके शो में कहना चाहता हूँ, मैंने नोटिस किया राजी जी जी बोल रहे थे, मैं जो भाज लहाचपा इसलिए बीच में बोलते हैं, क्यों एक फोलोती है, तो आपको उनको रोक नहीं के लुगा, क्योंके थे, वालो कहांड कृता हूँ, मैं चैकल रुक हैं, तो एक लड़का, प्म्रू जो उधारी पे खाले कृन वे लाखा है, उस तो उस बेस तोड़ने की कığ मैं आपको दूसरा एक उदारन देता है, Gautam Nawlakha, आप ही के आज तक में आता था, NIA, देश की सबसे प्रत्थम इंवेस्टिगेटिंग एजनसी आतकवाद के खिला, कि देश के तोड़ने की साधिश है, उन्होंने आरोप लगाया कि माननिया प्रधानमंत्री को मारने की साधिश Gautam Nawlakha, यह इमेल निकला, आज वो सारे केसे उन्होंने विड्रॉय किये, और जो इमेल था, वो गलत साबित हुआ, यह NIA ने, मैं टीवी पे चाटी ठोक कर के रहा हूँ, मैं आज तक पिता, इस चीज के उपर, और मैंने प्रधानमंत्री का साथ दिया, कि मैरे प्रधानमंत्री को मारे, यह कैसे लोग है, अरे यह ऐसे लोग है चितरा जी, जो इलेक्टरोल बॉन्स का चंदा का धंदा, सारे उन लोगों से लेते हैं, जो सारे गलत कामों में लिप थे, चाहे बीफ बेशने वाले हो, चाहे वो फ्रॉड हो, चाहे वो इनके हिसाब से, जो लोग मनी लॉन्स करते हैं, उनसे पैसे लेते, यह लोग देश को बचाएगे, चलो मैं मान दिया कोई अच्छी पार्टी देश को बचाना चाहती, वो कनहिया के ओपर कोई आरोप लगा है, भले ही वो हार गये थे, गिर्रा सिंग वहां के कदावर मंत्री हैं, उन्होंने जीत हासल किते हैं, बहुत बड़े मार्जिन के साथ जीत हासल की थी, लेकिन पांच सालों दक लगातार करने हैं, कुमार ने बिहार में पूरी ताकट जोगी आंत में पता चला की दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं, फिर आप उनको दिल्ली लेकर आए, इसका जवाब आपने नहीं दिया, लेकिन मैं अर्विंद बाजपेजी सिदे आपकी पाताना जाती हो, पार्टी का जहामन वहां उतारेगी अपने उम्मीद्वार को, मैं आरी हूं, आर्विंद ब मैं मत्रूरा में हूं अगर मैं आपको पूछू कि चित्रा जी आपका शो पाज बजी का नंबर वांच हो है, आपको जैसे करना आप करोगे शो, यह कोई तर्क होता है, कि भाजपा कहेगी कि कॉंग्रिस की स्ट्रेजी क्या है, बात्पावाले कहेगे, बात्तित साल का जो और आपने अभी पिखाओ एमाना अपने आपने आपने वाले की दिक्तत दरेसल यह है ना आप गलत उधारन देकर फस्ग गए हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूँ दर्शक आज तक देखने के लिए ग्राइ को दिल्ली में वोटनी डालेगा और दिल्ली का वोटनी सराय में दालेगा उनके नेता है जहां से उनको लगएगा चुनाव जीतने की स्ubंडी बनेगी बहाँ से उतर जाएंगे मैधान में कि हमें कोई अत्राज नहीं है कोई अत्राज बिल्कुल नहीं है लेकिन अत्राज देश की जनता को है दिली की जनता यह जानेगी कि इस आदमी का इत्यास क्या है यह आदमी का वो टुकडे टुकडे गैंग वाला जेनियू में जो क्रिमिनल के एक्टिविटीज की थी उसमें एक खालिद भी बंद हुए थे एक स्टूड़ेंटिन के साथ के थे भूल गए खालिद को आज तक जवान पे नाम नहीं आए कि खालिद की बेल क्यों नहीं हो इसे लोगों को क्या वोट मिले गा और जिंदिगे बर ये सक्स को गाली देते रहे आज कांग्रेस के पाले में सबसे ज़्यादा अगर मुखर कोई होता था तो ये लेफ्ट वाली लोग होते थे आज ये बड़े बारे इतासी बन रहे और ये आपके साथ सपोर्ट ले रहे पहले यहार मान चुके हैं यह तो कि अकेले नहीं लड़ सकते इसलिए तो मिल गए ने कांग्रेस और आप और पर मिनिस्टर जेल में क्या बोलेंगे छुनाव में धेश की जनता को ये ज्यादा देर अब मूर्क नहीं बना पाएंगे गुम्राओं नहीं कर पाएंगे यह बात तैया है और इसलिए मनोस्तिवारी जो जो काम की है और खाली मनोस्तिवारी जी के पीछे चेरा है मोदी का मोधी का चारा मतलब मोधी allein मतलब मोधी की विश्रस्थी नीता दस सालों के जो काम है वो दिली की जंता भी देख रही है देश की जंता भी अ क्लेम कर रहे हैं जेडियू के नेताओं के ओर से बीजेपी के नेताओं के ओर से ठीक है सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी आदब के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना चाते हैं लालू यह बात तो सही है कि कनईया वाकपुट्ता में तेजस्री से बहुत आगे हैं और यह बात भी जनता का विश्वास उनकी तरफ चला गया तो क्या होगा लेकिन ये भूल जाते हैं कि चिराग पासवन भी बियार में हैं वो भी उनीका भी कद्व वह है जो इन लोगों का है उन्से उंचा है और ब्यार की जो भविश्य है वो चिराग पासवन में भी दिखता है लालू यादव किसको काटेंगी पॉ देखिए आपको मैं ब्रेकिंग न्यूस बता दूँ आपको चित्रा जी बहुत जरूरी है जो नारे भी लगनेंगे और यह कॉंग्रेस पार्टियों रामादी मिलकर जो नारे लगाएंगी वही सारे नारे हैं जो कनयाजे लगाते थे अफजल हम शर्मिंदा हैं तेरे कात दिशल है भारत की बर्बादी तक जंग चलेगी जंग चलेगी भारत के तुकडे-तुकडे होंगे इन्शाला इन्शाला तो यह नारे लगेंगे मुझे है आपको लगता है उसके बाद भी कोई टक्कर होगी तो आप समझ जाएएगा और कनिया जी ने ना तो कभी इसके लिए माफी मांगी है इसके रावा अगर मैं आपको पता दू जो उनकी ट्वीट से हैं अगर मैं शादी करूंगा तो अपनी बीवी से कहूंगा कि अपना जो है अपना नाम कर दो भारत माता की जै सोचिए ये किस तरह की बाते जो शक्स करता है वो है और ये नारे होंगे कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासेस्पद है और एक पर फिर से कॉंग्रेस इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टी और आम आदमी पार्टी के बारे में थम सब जानते ही है सित्राजी मैं उत्तर देगा है मुझे लगता है इस पर तैसी जी आप जवाब दे दीजे बोलिए बोलिए मैं इस पहले इस पर जवाब देता हूं तीन चास चीज शाजिया ने कई एक के कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी हिंदू विरोधी मैं दुवारा से कहता हूं बीफ कंपनी से चंदा इन लोगों ने चंदा का धंडा किया बीफ कंपनी से धाई सो करोड उपे यह कह रहे हिंदू विरोधी राजीश भाई को और मुझे यह लोग कह रहे इनसे में सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बाल नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे नहीं लगे आप इनको बुला कर आप इनको एक्सपोस करें इस तरह का जूट फैला जा रहा यह जो नारे लगे थे उस कॉलेज के अंदर यह आज तक कि और राहुल कवल की रिपोर्टी मैं अपनी चित्रा जी में दिवेट छोड़ दोगा आप मैं किसी के ब चित्रा जी चित्रा जी यह आज तक की इंडिया टुड़े की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट कि वो जो नारे लगाए गये थे यह बाहर से थे वो और यो फॉरेंसिक जाज गलत यह आज तक की और की की जाज थी यह कोट में भी साबित हु के रहें चित्रा जी यह क्या इस पर अब्होर्ट फरर्ट के मैं आपने के लिए और किस तरक की बात है हो रिशो ने कंदर आप तर। बाजपई जी ने बाजपई जी ने तर्क दिये बाजपई जी ने तर्क दिये उस तर्क से नहीं होता ने बाजपई जी ने बाजपई जी ने तर्क देदी है कि मैं छोड़ देता हूँ अगर आप लाइब डिवेट में आप चार बार यह कहेंगे कि मैं छोड़ कर चला जाओंगा छोड़ कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूँ आप छोड़ कर जा सकते हैं बुलकुल आप नहीं रहते हैं लेकिन इस बात की गरिमा को समझना होगा जब हम डिबेट का हिस्सा होते हैं तो एक दूसरे के बीच में क्रॉस क्रेशन करते हैं अगर हम रैली में स्पीश दे रहे ह होते हैं तो वहां पर वन वे कम्मिकेशन होता है आप भी जानते हैं इस बात को आप इतने की जुरत नहीं है एनीवे मैं नहीं चाहूंगे आप छोड़कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाज़े उसके बाद जबाद देंगी वो लिए मैं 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 बात पर रोके मैं भी उस चीज़ को मानता हूं यह रोकते हैं ताकि हमारी बात ना जाई है इंकी स्टैटिजी है स्टैटिजी हमें एक्स्पोस करना है लेकिन अपनी बात समाप करना जाता हूं बादपरी जी ने कुछ मुद्ध्य उठा है उन मुद्धों में तर्थ था ह कर सकते हम क्या सकते है चेड़ाग पी बड़े नेता है चीजे स्टैटिश करने को त्यार हूं वह अच्छी निवेट है यहां आकर कहना hypothetically दो राष्ट्रे पार्टी देश के तोड़ने के नारे लगाने वाले चिनुप के दाविया और भाजपा के राष्ट्रे प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे एक है इसमें मुझे सकत अब्जेक्शन है चित्रा जी और यह इप्जेक्शन में नहीं जाइ जी जी चित्रा जी मैं आपसे यह कहना चारी हूं कि देखे इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाइदा हाइपार्ट में पेंडिंग है इन्हों ने भी भी क्या-क्या कि प्रोसीक्यूट नहीं हुआ ना तो हमारी एजिंसी है और य ऐसा कोई भी क्लीन चिट नहीं दिया गया है कनहिया कुमार को कि उन्होंने उस वक्ट जा उमर खालीद यह सब नारे लगा रहे थे तो वह वहाँ पे मौझूद नहीं थे और उन्होंने इसके साथ समर्थन नहीं किया बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम होगना इसकर आ ना ही उसके लिए कभी माफि मागी है तो क्योंने हम माने कि आप फिस में नारे नहीं लगाएंगे जिस वक्टत्व के लिए भारत अवरोधी नारों के लिए अपने उनका चयन किया है और आपने उनką उमीद는 बनाब सैंक तो कि किसी Light को कि उसी और तरीकी आशंक्त होगी क अपना और उम्मीदवार बनाए कोई क्या कहेगा؟ किसको किसको आप कहते पुरेंगे ये? कि नहीं कुमार तो देश जोडने वाले लोगों में से हैं भारत जोडो यात्रा में जो लोग मوجود होते हैं कि विनमेंसे एक है भारत तोडो यातरा का में एहम भूमिका निभाने वाला कनेया कुमार उसको प्रतीक बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने और आपने उसको सुभीकारा है ये देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो सबसे भद्दे और गंदे नारे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी नी मांगी गई है एक एक इनसान जाएगा कनेया कुमार की रैली में और ये पूछेगा कितने शर्मिंदा हो भाई तुम हमारे सुप्रीम कोड को लेकर बताओ देश की बरबादी की बनो काबना करते हो अब बढ़े पर्सेप्चन को बहुत बड़े पैमाने पर लेकर जा रही है और मेरे सवाल ये भी है राजिश गुप्ता जी देखे आप में और कॉंग्रिस पार्टी में सीटों का तालमेल हो गया अब सब कुछ बड़ा गुड़ गुड़ होकर आप चुनावी मैदान भी जा रहे हैं लेकिन पर दो चुनाव की नतीजे अगर हम आप देखें तो वहाँ पर क्लीन सीप एक तरफा फैसला होता रहा है मनुश्तिवारी जिस सीट से जीते हैं नौर्थी सीट से वहाँ पर एक तरफा मुकाबला है पचास-पच्पन फीसदी से जादा वोट उनको हासल हुए है दोनों लोग मिल भी जाएंगे अगर तो क्या कर लेंगे आप मनुश्तिवारी जी का वोट प्रतिशत में तो दोनों मिल कर भी उनका कुछ भी बिगारते में दिखाई नहीं दे रहे हैं अगर 2019 के लिहाँ से देखे तो देखे चित्रा जी हर चुनाव एक अलग चुनाव होता है 2014 का जो चुनाव था वो कॉंग्रिस की एंटिंकंबंसी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनिया बदल देंगे 2019 के चुनाव में पुलवावा के उपर खेला गया कि टू निशन थेर्यू की बात करने वाले लोग और शाजेजी कहने की सनाथन खिलाफ है अरे वह कौन सनाथन के खिलाफ है नुजीब बड़ा अच्वबा होता है जो लोग सनाथन को मांतें ही नी वो सनाथन की बात करने लगते है मेरी एक request है आपसे आईए मैं तो दो बार का विदाय को मैं तो जमीन पर चलता हूँ आप जमीन पर आईए मेरे साथ में घूमिये मैं शाद्याजी को भी लेकर चलूँगा चित्रा जी भी चले कि जलना सुनिये लोगों से आप कमरे में बैटके कुछ भी किए सकते हैं लेकिन जलना लोगों से सुनिये लोग क्या कहरे लोग कितने खिलाफ हैं और मेरी एक बात को समझेए कि आप बैटके कहते हैं कि लोग जा के राश्टरबाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुक्डे तुक्डे गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किसी तर जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते हैं लेकिन सब जानते हैं कि तुक्डे तुक्डे गैंग भारत को तोड़ने इस्लम सिर्ट में अधो सप्थी याधिक एफ पाकिस्तान से भीक मांगते हैं कि हमारी सरकार बदल दो जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं चाहे सर्टन भी सुप्रीम कॉर्ट हो और इलेक्शन कमिशन हो आप देख रहे हैं कि चाए आर्मी हो चाए सरकार हो चाए इलेक्शन कमिशन हो चाए सुप्रीम कॉर्ट हो हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं उसके सरगना उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है रा पाकई में वो शेहनशाय आजम है तुक्डे तुक्डे गैंग के चीक है मैं बात कर लेती हूं राजेशी सीधे आपके पास आते हुए अब बार-बार करनेया कुमार के ओपर तुक्डे तुक्डे गैंग कहकर यह लोग बार कर रहे हैं अब सब्सक्राइब के साथ करने की कोशिश करती है अर्विन केद्रिवाल जी पर कोई नाम नहीं किसी चार्टषिट में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना शीश महल संजय सिंग जी का कुई लिना दिना नहीं जिन चीजों से टिलेक टिकेड बले किया हरे एक के ओपर इक ब्रांडिंग करनी है उन तीन एजेंसिस को भी आप गढ़बंदन की तरह इस्तेमाल करते हो, ED को, CBI को, Income Tax को, दिल्ली की पुलिस आपके पास में, आप क्यों नी कोई कारवाई कर पाया आस तक, बेवज़े ऐसे ही शोर मचाते रहोगे, कि आपको नियाले पे भरोसा नहीं है, वैसे मुझे पता नहीं है, क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नियाले ने एक आदेश पारित करा, कि दिल्ली को पावर है, ट्रांस पर पुस्टिंग की वो भी आप में संसेट में छीन लिया, तो ये सिरफ ब्रैंडिंग करते हैं, लोगों के मनों में कुछ बात को जानते हैं, अगर अगर किसी की इतनी जुरत हुई, इस देश में इतनी हिम्मत हुई, कि वो भारत को तुकडे तुकडे करने की बात करता है, तो इसके खिलाफ ये एक्शन नहीं ले पाए, ये जूट बोलते हैं, ये ब्रैंडिंग है, सिर्फ लोगों के मन में बात को डालने की देश को असली बा के सरफ जीतने के लिए, इसके बात करणा के किस पेंडिंग है, बिल्कुल जल्ली से चितरा जी, करेंडिया कुमार के खिलाफ केस अभी पेंडिंग है, दूसरी बात भाई साब जो बोल रहते हैं, शायद जानते नहीं, कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट्ट तो सबसे बड़े ये थे, जिन लोगों को चोर कहने वाले, कटर बेइमान वाले कहने वाले, वही लोग इनकी मदद में हैं, और ये वो है जो कटर बेइमान हैं, और इनकी तो आगास हुआ था ना, अस्वरात से इनका अंजाम देखा अपने, क्या हो गया शराब पर, और यही इनकी कहानी है जारू से दारू तक की और इनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इसिए इस वक्त क्या अंको पता है के मनी से सोडिया भी प्योञी तक नहीं मिली देर्व साल से जेल में हैं में अर्विन केश्रिवाल की ह Türा अगबार पढ़ लिया अपने नेताओं के बारे में थोड़ा संग्यान ले लिजे ना कहा है आपके सीम पता तो करा लिए जी थोड़ा बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए जबाप को यादे है आपने क्या कहा था ठीक है अपने बड़ी दोस्ते कि करिया कुमार के पालत में जाने के लिए और बाफादा केस करने के लिए इन्होंने मन्जूरी दी थी भूल जाते हैं भाई साब हम लों को याद रहता है ठीक है अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो ना तो आपके एजनसी क्या कर रही है शाद्यादी ने कहा कि मैं अपने मैं अकबार नहीं पढ़ता है शाद्यादी मैं बहुत अच्छी तरीके से पढ़ता हूँ विद ओल्डू रिस्पेक्ट जब आप टीवे पर आती थी मैं आपको भी देखता था और आपको बड़ा सब्वान करता था और करता हूँ लेकिन आपको एक रिस्पेक्ट करणगा और आप तो रिक्सपेक्ट फुली एक बात पूछना चाहता हूँ मेरे तो सुप्रीम कोट ने हमको पावर दी दिली के अंदर वो पावर हमसे क्यों शिंग लिए इसको नौन बेले पर वाली पार्टी सेटर गई थे चाहे दुर्गेश्व आपको आपने आपने कहा कि आपने का ट्राइल अभी पैंडिंग है अगर कोई आदमी देश के खि कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आपी तुक्डे तुक्डे की बात कर रहा था उसमें ट्राइल पैंडिंग है यह इतना लेट क्यों हो गया क्योंकि इसको लेट करा गया क्योंकि आप जाने कर दो आप फिर एक नेगिटिव बैंडिंग करो यूपीय की सरकार ने बन कर नेर Connie मुद्दधे पर रहते हैं मुद्दे पर रहते हैं पस्क्री आपकी पास आते हैं पर्लीज पस्क्राइब कर दे बार ने जाने बाले तनंग lij लेकिन लालुई आदब को तेजस्वी आदम ने साफ क्या दिया कि ये बिहार में नहीं रहेंगे इनको बाहर भेजिए इस वज़े से कनिया कुमार को बिहार से बाहर का टिकट देना पड़ा है क्या मजबूरी बन गई है कॉंग्रिस पार्टी की तैसीन पुनावाला जी तैंकि चित्रा जी आपके मैंचे करने का मुकल है दो या तीन चीज को कहते हैं किसी कॉलेज बड़ा ने इन चीज को समझ लेते हैं कि दीश को तुटड़ा करना चाते हैं और ये बात मानने प्रत N merch जी ने भी और आप सोचे चितरजी और मैं आपके दर्शकों के विवेक पे ये चोड़ता हूं कि मानने ये प्रतान मंत्री और ग्रह मंत्री मानते के देश के सबसे ताकत वर दुनिया के सबसे ताकत वर लोगे रश्य और युक्रीन के युद रुकाने वाले इंडों कोई व्यक्ति एक कॉलेज का बच्चा जो उधारी पर ख दाउन कीजिए या तो आप मुझे बोलेगा ठीक है ओके जिदर जी में एक चीज आपके शो में कहना चाहता हूं मैंने नोटिस किया राजी जी बोल रहे थे मैं जो भाजपा इसलिए बीच में बोलती है तो आपको इनको रोकना होगा क्योंके हम एक्स पोस करने वाले तो एक लड़का जो उधारी पे कैंटीन में खाना खाता है उसको देश को तोड़ने की साधिश बना रहा है अंतर राश्यों ग्रूप्स के साथ आप आज तक उसको प्रोसेक्यूट नहीं कर पाएं आज तक को जेल में नहीं है अच्छा देखे मैं आपको दूसरा एक उदार करने की साधिश गौतम नव लखाने लिए इमेल निकला आज वो सारे केसे उन्हों ने विड्रॉव किये और जो इमेल था वो गलत साबित हुआ यह ने टीवी पे चाटी ठोक कर रहा हूं मैं आज तक पे ता इस चीज के उपर और मैंने प्रदानमंत्री का साथ दिया कि मै वो प्रॉडो चाहे वो इनके हिसाब से जो लोग मनी लोगने करते उनसे पैसे लेते इन लोग यह लोग देश को बचाएगे चलो मैं मान दिया को अच्छी पार्टी देश को बचाना चाती वो कनहिया के उपर को आरुप लगा लिए लेकिन मैंने जो सवाल पूछा था त दावर मंतरी हैं उन्होंने जीत हासल किती और बहुत बड़े मार्जिन के साथ जीत हासल की थी लेकिन पांच सालों दग लगातार करने हैं कुमार ने बिहार में पूरी ताकट जोगी आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं फिर आप उनको दिल अगर मैं आपको पूछों के चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वन शो है आप क्यों स्टूडियों से नहीं करें क्या है मतूरा गए आज तब की स्ट्रा जी की स्ट्रा जी आपको जैसे करना आप करोगे शो यह तर्क होता है कि भाजपा कहेगी कि कॉंग्रिस की स्ट्रा जी क्या है बाते साल का जो यह बालत है अर्वंद वाजपेजी की बारी है प्लीज ठीक है ठीक है अर्वंद वाजपेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उदारन देकर इसलिए फस गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूं दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़े से हमारा शो नंबर वन है लेकिन चुनाफ के वक्त वोटर बेगुसराय का आकर दिल्ली में वोट नहीं डालेगा और दिल्ली का वोटर बेगुसराय में नहीं का आफ अब टुकडे गैंगे मैदान मैं कि हमें कोई इत्राज को लागिस की थी बिपस करने लीगिन आज तक जवान पर नाम नहीं आएगा खालिद की बेल क्यों नहीं होई है ऐसे लोगों को क्या वोट मिलेगा और जिंदिगे बर ये सक्स को गाली देते रहे आज कॉंग्रेस के पाले में खड़े हो गए ऐसे सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा ये देश की जन्ता को गुम और ये आपके साथ सपोर्ट ले रहे पहले यहार मान चुके ही तो कि अकेले नहीं लड़ सकते इसलिए तो मिल गए ने कॉंग्रेस और आप और दोनों कोन लोगे कॉंग्रेस की गर्दन तक ये ब्रस्टाचार में डूबे हुए हैं इनके सीर सिनेता अभी भी वेल पे हैं इनके मुक्यमत्री भी बेड गेल में हैं सचुजयाता अब ये łं जेव में हैंоме पंजाम में तींचार मिन्स्टर चेल में हैं क्या बोलेंगे चुनाओं में जैस की जंता को ये जबात मूर्ख नहीं मराँ पाएंगे ये बातते हैं और शलीए मनोईर्वारी की हैं और का में पर दिख रहा है देश की जनता भी देख रही है जो बात देंगे किस मुझे चुनाव में जीतने की लिए तो इनको बताना पड़ेगा देश की जनता को हमें कोई अतारज नहीं है कनेया को लाएं राहूल को लाएं राहूल तो चोड़े बाग गए वाईनार में ठीक है तो आप लोगों को ऐसा देखे जेडियू के नेताओं के ओर से बीजेपी के नेताओं के ओर से ठीक है सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादब के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़े नहीं होना द आते हैं लालू प्रसाद यादव इस विज़से बाहर भेग दिया गया है इसमें रतिवर मुदी जी कहते हैं यह पूत्र मोई वाले लोग लालू जी का पुत्र मोई बोल रहा है ना यह बात तो सही है कि कनया वागपुटता में तेजस्री से बहुत आगे और ये बात भी सबको मालूम है कहीं वह एजूकेशन में कंपीट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे कहीं ब्यार की जंता के विश्वास उनकी तरफ चला गया तो क्या होगा लेकिन यह भूल जाते हैं कि चिराग पासवन भी ब्यार में हैं वह भी उनीका भी कद वह है जो इन लोगों का है और ब्यार की जो भविश्य है वह चिराग पासवन में भी दिखता है लालू यादव किस-किस को काटेंगी फॉल्टिक्स में कोई काटेंगी थोड़ी देर के लिए तो काटेंगे नहीं चाहते हैं कि तेजस्पी यादव कि शवी कमजोर हो इसलिए कनहया कुमार उभरते वे लीटर उनको बाहर कट दिया गया शाज़े इसके बाद में फॉर अच्छा बोलीजे दस सेकंड बोलीजे शाज़े मैं देखिए मैं आपको मैं ब्रेकिंग न्यूज बता दूँ आपको चित्रा जी बहुत जरूरी है जो नारे भी लगनेंगे और यह कॉंग्रेस पार्ट होंगे इन्शालला इन्शालला तो यह नारे लगेंगे मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई टकर होगी तो आप समझ जाएएगा और कनिया जी ने ना तो कभी इसके लिए माफी मांगी है इसके रावा अगर मैं आपको पता दू जो उनकी ट्वीट्स है अगर मैं शादी करूंगा तो अपनी बीवी से कहूंगा कि अपना जो है अपना नाम कर दो भारत माता की जै सोचिए यह किस तरह की बाते जो शक्स करता है वो है और यह नारे होंगे कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासेसपद है और एक पर फिर से कॉंग्रेस दिखा रही है साफ तौर से कि क्या उसका क्या चरित्र है क्या कितनी विरोधी सनातन विरोधी हिंदू विरोधी देश विरोधी है वो पूरी तरह से और यह उन्होंने आप सबूत भी दे दिया का नहिया जी का क अब आगे की बार नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरे दीश ने खिला के भाजपा की ओफिशल प्रवक्ता ने आज तक के मंच पेका है अब चित्रा जी मैं आपसे अगर करता हूँ हाँ चोड़ते बिननती करता हूँ राजज बाइब आप इस तरह के नारे नहीं लगे इस तरह के नारे नहीं लगे आप इनको बुला कर आप इनको एक्सपोज करें किस तरह का जुट फैला जा रहा यह जो नारे लगे थे उस कॉलेज के अंदर यह आज तक की और राहुल कवल की रिपोर्टी मैं अपने चित्रा जी मैं डिवेट छोड़ दूगा आप मैं किसी के बीच में ने बोलता हूँ चित्रा जी आपका सम्मानित कैस दूँ च चित्रा जी यह आज तक की इंडिया टुड़े की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट ती कि वो जो नारे लगाए गए थे यह बाहर से थे वो और यो फोरेंसिक जाज गलत थी आज तक की और की की जाज थी यह कोट में भी साबिट हुई गलत यह यह रिपोर्ट कलत निकली है जो नारे निकले उसके बावचूद आज तक के मंच पर आके दो पुलिटिकल राश्ट्रिय पार्टी के बारे में भाजपा के प्रवक्ता इस तरह के चूट कह रहे चित्रा जी क्या इस पर अब्जेक्शन होना चाहिए नहीं होना करने के लिए यह किस तरह की बात ही हो रही है शोके अंदर आप तर्कों पर इसका विरूट कीजिए बाजपाई जी ने बाजपाई जी ने तर्क दिये बाजपाई जी ने तर्क दिये उस तर्क सिर्ट या चित्रा जी इसे नहीं होता ने डिबेट चित्रा जी नहीं अगर कहीं लगेगा तो वह इंटरप करेंगी रहा ठीक है ओके ने आप तैसी कि आप ने दस बात हम की देदी है कि मैं छोड़ देता हूँ अगर आप लिए अगर आप लाइव डिवेट में आप चार बार यह कहेंगे कि मैं छोड़ कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूँ आप छोड़ कर जा सकते हैं गर्मा को समझना होगा जब हम डिबेट का हिस्सा होते हैं तो एक दूसरे के बीच में क्रॉस कर्षिन कर करते हैं अगर हम रैली में स्पीच दे रहे होते हैं तो वहां पर वन वे कम्मिनिकेशन होता है आप भी जानते हैं इस बात को आप इतने की जुरत नहीं है एनिवे मैं नहीं चाहूंगे आप छोड़कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाजय उसके बाद जब जेनुएन बात पर रोके मैं भी उस चीज को मानता हूं यह रोकते हैं ताकि हमारी बात ना जाई है इनकी स्ट्राटिजी हमें एक्स्पोस करना है लेकिन अपनी बात समाप करना जाता हूं बाजपई जी ने कुछ बुद्ध्ध उठा है उन मुद्धों में तर्थ था हम उस पर एपोस कर सकते हम कर सकते और चर्राग भी बड़े नेटा है जीज अने को त्यार हूँ वह अच्छी debate है यहां आकर कहना धैना तो राक्तव पार्टिश स्ट वगतने के नारी लगाने वागे और भाजपा के राश्टर प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे एक है इसमें मुझे सक्त अब्जेक्शन है चित्रा जी और यह जाइज है आप किस बात के आधार पर यह कह रहे हो इस पर मुझे अब्जेक्शन है जी जी चित्रा जी मैं आप से यह कहना चाहरी हूं कि कोरा केस जो है बाकायदा हाइकॉर्ड में पिंडिंग है इन्हों ने भी भी क्या क्या की प्रोसीक्यूट नहीं हुआ ना तो हमारी एजिंसी है और यह तो इनका दावा नहीं आठेक्शन है यह जानते गार मामना चलु रहा होता है तो जाहिर कॉर्श इसमेकर करता है और स के साथ समर्थन नहीं किया बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम और इस तरह आया है नाहीं उसके लिए कभी माफी मांगी है तो क्यों नहीं हम मानें कि आप फिसमें वह नारे नहीं लगाएंगे इसी जिस वक्तत्व के लिए जिस भारत विरोधी नारों के लिए आपने उनक को उमीदवार बना है तो आपको क्या लगता है कि किसी को कुसी और तरीके के आशंका होगी कि वह इनारे नहीं लगाएंगे आपकी सोच है यह पुरी तरह से दर्शाती है कि जो इनसान इस तरह के भाशन और गनाईज करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रती यातरा का में एहम भूमिका निभाने वाला कनेया कुमार उसको प्रतीक बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने और आपने उसको सुभी का रहा है यह देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो सबसे भद्दे और गंदे नारे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो पनो काबना करते हो है ना इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की समुर्दी होगी तब कहते ना तब मानते देश चित्राजी चित्राजी अमादी पार्टी से भी रियक्शन ले ले लेती हूँ फिर उसके बाद बढ़ना दो लोगों में यह डिवेट रह अब सब कुछ बड़ा गुड़ गुड़ होकर आप लोग चुनावी मैदान में जा रहे हैं लेकिन पर दो चुनाव की नतीजे अगर हम आप देखें तो वहाँ पर क्लीन स्वीप एक तरफा फैसला होता रहा है मनुष तिवारी जिस सीट से जीते हैं नौर्थी सीट से व देखें चित्रा जी हर चुनाव एक अलग चुनाव होता है दोजार पंदरा चौदा का जो चुनाव था वो कॉंग्रेस की एंटिंगंबन्सी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनिया बदल देंगे 2019 के चुनाव में पुलवावा के उपर खेला गया सेनाव के उपर वूट मांगलिया गया इस बार वो वाला चुनाव नहीं हैं लोग समझ चुके हैं कि युपक्शियों को बंद गेल में करने वाली पार्टी वो ये पार्टी चुनाव लड़ रही है जो लोग तंदर को ख मतरगी बात करने लगते हैं मेरी एक रिक्वेस्ट है आप से आईए मैं तो दो बार का विदाए को मैं तो जमीन पर चलता हूँ अब जमीन पर आईए मेरे साथ में घूम यह मैं शाद्याजी को भी लेकर चलूँगा चित्रा जी वी चले कि उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किसी तरह से भी काटे की टकर है और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगु सराय में हमने देखा क्या जलबा था कर नहीं या भाई साब का अब ये वही जलबा यहां पे बिखेरेंगे दर दर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बकते हैं लेकिन सब जानते हैं कि तुकडे तुकडे गैंग भारत को तोड़ने वाले जो लोग ये जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है यह उस और इस बार फिर से कॉंग्रेस से थाबिद कर दिया है कि जिस तरह से राहुल गांधी बाकाईदा जर्मिनी जाकर इंगलिंड जाकर भारत का अपमान करते हैं तिरसकार करते हैं एक एक संस्थान का मज़ाग उडाते हैं ज पाकिस्तान से भीक मांगते हैं कि हमारी सरकार बदल दो जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो जितने भी सुप्रीम कॉर्ट हो और इलेक्शन कमिशन हो आप देख रहे हैं कि चाहे आर्मी हो चाहे सरकार हो चाहे इलेक्शन कमिशन हो चाहे सु लोगों को जो कर्मट इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही अफसोस की बात है कि कॉंग्रेस ने इस बात की तस्दीक कर लिया है और मान लिया है कि वाकई में वो शेहनशाय आजम है तुकड़े तुकड़े गैंग के ठीक है मैं बात कर लेती हूँ राजेशी सीधे आपके पास आते हुए अब बार बार करने हैं आकुमार के ओपर टुकड़े टुकड़े गैंग कहकर ये लोग बार कर रहे हैं सनाव के साथ आमादभी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आ अर्विन केद्रिवाल जी पे कोई नाम नहीं किसी चार्ड़ शीट में नाम नहीं एफाईयर में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना शीश महल संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नहीं जिन चीजों से टिकेट ब्लै किया हरे एक के ओपर एक ब्रांडिंग करनी है तुकड़ करते हो, ED को, CBI को, income tax को, दिल्ली की पुलिस आपके पास में, आप क्यों नहीं कोई कारवाई कर पाया आस तक, बेवजय ऐसे ही शोर मचाते रहोगे, कि आपको नियाले पर भरुसा नहीं है, वैसे मुझे पता नहीं है, क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नियाले ने एक कादेश पारित करा, कि दिल्ली को पावर है, ट्रांस पर पॉस्टिंग की वो भी आपने संसेट में छीन लिया, तो ये सिरफ ब्रैंडिंग करते हैं, लोगों के मनों में कुछ बात को जानते हैं, अगर किसी की इतनी जुरत हुई, इस देश में इतनी हिम्मत हुई, कि वो भारत को तुकडे-Tुकडे करने की बात करता है, तो इसके खिलाफ ये अक्शन नहीं ले पाए, ये जूट बोलते हैं, ये ब्रैंडिंग है, सिर्फ लोगों के मन में बात को डालने की देश को असली बातने का काम, यही सोच करती है, तो ये अपने लोगों को यंदरी, ये पेंडिंग है, दूसरी बात भाई साब जो बोल रहते हैं, शायद जानते नहीं, कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये थे, जिन लोगों को चोर कहने वाले, कट्टर बेइमान वाले, वही लोग इनकी मदद में हैं, और ये वो है जो कट्टर बेइमान हैं, और इनकी तो आगाज हुआ था ना, अस्वरात से इनका अंजाम देखा अपने, क्या हो गया शराब पर, और यही इनकी कहानी है, जाडू से दारू तक की, और इनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त, क्या उनको पता है कि मनी से सोडिया भी अभी इनको बेली तक न चितरा जी मुझे मौका दीजेगा, आपके दुन्या में रह रहे हैं, भाई साब थोड़ा अकबार पढ़ लिया है, अपने नेताओं के बारे में थोड़ा संग्यान ले लीजे ना, कहा हैं आपके सीम, पता तो करा लीजे थोड़ा बहुत, अच्छा रहेगा आपके करिया कुमार के खिलाफ अदालत में जाने के लिए और बाफादर केस करने के लिए इन्होंने मन्जूरी दी थी, भूल जाते हैं भाई साब हम लों को याद रहता है, ठीक है, हाँ बोले राजी जी, मैं जवाब दूँ, और न्यायले रहत नहीं दे रहा है ना, मुख्यमं कर दो ना, तो आपके एजन्सी क्या कर रही है, शाध्यादी ने कहा कि मैं अपने, मैं अखबार नहीं पढ़ता है, शाध्यादी में बहुत अच्छी तरीके दे पढ़ता हूं, विद आपको भी देखता था और आपको बड़ा सभान करता था और करता हूं, लेकिन मैं आपने कहा कि आपने का ट्राइल अभी पैंडिंग है, आपने का ट्राइल पैंडिंग है, अगर कोई आदमी देश के खिलाप बोल रहा है, ट्राइल पैंडिंग चलता रहा, अर्विन केजरिवाल जी को तो आपने प्येमें बंद कर दिया, इतनी क्या जल्दी थी और जो लेकिन क्या उसको आर्जेडी के पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में या रूप बीजेपी वाले लगा रहे हैं ये कहते हैं कि बेगो सराय से पछली बार चुनाव लड़े हार गए दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब में साफ कह दिया कि ये बिहार में नहीं रहेंगे इनको बाहर भेजिए इस वज़े से कनिया कुमार को बिह नहींता है चोटा नहींता है इस सारी चीजों में नहीं किर रहा हूं हम दो या तीन चीज को समझ लेते हैं भाजपा के प्रवक्ता यहां कहते हैं कि दीश को तोड़ने की साधिश्ट के मान लिए इन्हों ने का कि दीश को टुखड़े टुखड़ा करना चाते और यह बा ती एक कॉलेज का बच्चा जो उधारी पर खाना खाता है उधारी चुकाने को मश्किल होती है वो देश को तोड़ रहा है और यह लोग आज तक उसको प्रोसेक्यूट नहीं कर पाए अचा खुद ही कहते हैं कि प्रोसेक्यूशन की जो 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 इजाज़त है वह आम आ प्रोसेक्यूट नहीं कर पाए अज तक उसको प्रोसेक्यूट नहीं कर पाए आज तक उसको जेल में नहीं है अच्छा देखें मैं आपको दूसरा एक उदारन देता है आप ही के आज तक में आता था एनाए डेश की सबसे प्रत्थम इंवेस्टिगेटिंग एजनसी आतकवाद के खिलाव कि देश को तोड़ने की साधिश है उन्होंने आरोप लगाया कि माननिया प्रदानमंत्री को को बार यह कैसे लोग है अरे यह ऐसे वह झाद जी इलेक्ट्रों बॉन्स का सारे उन लोगों से लेते हैं जो सारे गलत कामों में लिप है चाहे बीफ बेशने वाले हो चाहे वो फ्रॉड हो चाहे वो इनके हिसाब से जो लोग वन्य बासे इने उन्यूंश को बचा रहें चलो मैं मान दिया कोई अच्छी पार्टी डीश को बचाना चाहती वो कनहिया के ओपर कोई आरोप लगा दी बात आपने कई सवाल उठा दिये लेकिन मैंने जो सवाल पूछा था तहसीम कुनावाले जी आपने उसका जबाब नहीं दिया लेकिन पांच सालों दक लगातार करने कुमार ने बिहार में पूरी ताकत जोगी आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं फिर आप उनको दिल्ली लेकर आए इसका जवाब आपने नहीं दिया लेकिन मैं अर्विंद बाजपेजी सिद्धिया आपक अगर मैं आपको पूछों कि चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वन शो आपकी उस्टूडियों से नहीं करी क्या है मतूरा गए आज सब की स्ट्रा जी की स्ट्राइजी आपको जैसे करना आप करोगे शो यह को इल तर्क होता है कि भाजपा कहेगी कि कॉंग्रिस की स्ट्राइजी क्या है बात्मावाले का टाइम वेस कर रहे हैं अड़त साल का जो यह बालग है अर्विंद वाजपेजी की बारी है प्लीज ठीक है ठीक है अर्विंद वाजपेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उदारन देकर इसलिए लेकिन चुनाफ के वक्त वोटर बेगू सराय का अकर दिली में वोट ने डालेगा और दिल्ली का वोटर बेगू सराय में ये नहीं डाले जाते हैं उनकी नेता है जहां से बाद में वहां से उतर जाएंगे मैदान में हमें कोई अतराज नहीं है कोई अतराज बिलकुल नहीं है लेकिन अतराज देश की जनता को है दिल्ली की जनता को है दिल्ली की जनता ये जानेगी कि इस आदमी का इत्यास क्या है ये आदमी का वो टुकडे टुकडे गेंग वाला जेनियू में जो क्रिमिनल के एक्टिविटीज की थी उसमें एक खालिद भी बंद हुए थे एक स्टुडेंटिन के साथ के थे भूल गए खालिद को आज तक जवान पे नाम नहीं आए खालिद की बेल क्यों नहीं हुए यह है ऐसे लोगों को क्या वोट मिलेगा और जिंदिगे वर यह सक्स को गाली देते रहे आज कांग्रेस के पाले में कड़े हो गए ऐसे सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा यह देश की जन्ता को गुमराण नहीं कर सकते हैं करेंगे लाल कि क्या बैकराउंड है लेफ्टिस् कि अकेले नहीं लड़ सकते इसलिए तो मिल गए ने कांग्रेस और आप और दोनों कों लोग है कांग्रेस की गर्दन तक यह ब्रस्टाचार में डूबे हुए हैं इनके सीर्ट सेनेता अभी भी वेल पे हैं और यही हाल आप वालों का हो गया है इनके मुक्यमत्री भी जेल में सिसोजिया अभी फिग में या पंजाम में तीनशार मिनिश्टर में क्या बोलेंगे चुनाओं में तरको यह जादा देर आप गुमे नहीं कर पाएंगे यह बात ते हैं और इसलिए मनो justified जी कर काम की भी इसले मनोस दिवारी के पीचे चैरा है मोईधी का चैरा मोईगी की घरन ती मतलब मोधी की विश्रिश्त उनींता नहीं है का बात रूंके की ने तो अन ISIS की जनता को हमें कोई तरग नहीं शूब कर नहीं को लॉइस दियू के नेताओं के और से ठीक है सवाल यह पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादब के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रसाद्य यादब इस वज़र से बिहार से बाहर भेग दिया गया है इसमें रत्ति भर में स बात भी सही है कि उनके पिताश्री को डर लगता है कि अगर कनगिया जैसे लोग आ गए तो कहीं तेजस्वी जो साइद एजूकेशन उनकी सबको मालूम है कहीं वह एजूकेशन में कम्पीट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे कहीं ब्यार की जंता के विश्वास उनकी थोड़ी जेर के लिए तो कार सकते हैं लालू तसाथ यादव नहीं चाहते हैं कि तेजस्वी यादव कि छवी कमजोर हो इसलिए कनहया कुमार उभरते वे लीडर उनको बाहर कर दिया गया शाज़े इसके बाद में फॉर अच्छा बोलीजे दस सेकिंड बोलीजे शाज़ थे अफजल हम शर्मिंदा हैं तेरे कातल जिंदा हैं भारत की बरबादी तक जंग चलेगी जंग चलेगी भारत के तुकडे तुकडे होंगे इन्शालला इन्शालला तो ये नारे लगेंगे मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई टकर होंगी तो आप पूरी तरह से और यह उन्होंने आप सबूत भी दे दिया कनईया जी का कैंडिटेचर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी पार्टी के बारे में तुम सब जानते ही है तितरा जी मैं उत्तर देगा है मुझे लगता है इस पर तैसी जी आप जवाब दे दीजे बोलिए बोलिए मैं इस पहले इस पर जवाब देता हूं तीन चाज चीज शाजिया ने कहीं एक के कॉंग्रेस और आम आदनी पार्टी हिंदू विरोधी में दुवारा से कहता हूं बीफ कंपनी से चंदा इन लोगों ने चंदा का धंदा किया बीफ कंपनी से धाई सो करोड रूपे ये कह रहे हिंदू विरोधी राजीश भाई को और मुझे ये लोग कह रहे इन से मैं सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बाल नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरी दीश लिखिला ये भाजपा की ओफिशल प् ये जो नारे लगे थे उस कॉलेज के अंदर ये आज तक की और राहुल कवल की रिपोर्टी मैं अपनी चित्रा जी मैं दिवेट छोड़ दोगा आप मैं किसी के बीच में ने बोलता हूँ चित्रा जी जब ये बीच में बोलते हैं आप मैं आपका सम्मानित कैस्ट हूँ आप बोल ये वह जैसे ही चुप कोँगे मैं आप से जवाब दे लूँगी मैं आपसे जवाब दे लूँगे थे ऐज तक की इंडिया तुड़े की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपॉर्ट थी कि वो जो नारे लगाए गये थे ये बाहर से थे वो आज तक की जाज थी, यह कोट में भी साविट हुई गलत नहीं, यह रिपोर्ट गलत निकली, जो नारे निकले, उसके बावचूद आज तक के मंच पे आके दो पुलिटिकल राष्ट्रिय पार्टी के बारे में भाजपा के प्रवक्ता इस तरह के जूट कह रहे, चित्रा ज आपको और आज तक को यह लगता है कि कॉंग्रस और आम आदमी पार्टी इस तरह के नारे लगाएगे जो भाजपा कह दिए और यह फ्यूचर में लगाएगे करने के लिए यह किस तरह की बात ही हो रहे है शोके अंदर, आप तर्कों पे इसका विरूट कीजिए, आपके अगर आप आपको देदी है कि मैं छोड़ देता हूं अगर आप देडमा कुझा नारे शाजय को अजया जाए शाजय को बाट तरह किया जाए तैसे अगर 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 आप लाइव डिवे आप चार बार यह कहेंगे कि मैं छोड़कर चला जाओंगा तो सब्सक्राइब कर चला जाओंगा तो तो वहां पर वन वे कम्निकेशन होता है आप भी जानते हैं इस बात को आप इतने सीजिए नहीं है एनीवे मैं नहीं चाहूंगी आप छोड़कर जाएं दो काइन में अपनी बात पूरी करें शाजय उसके बाद जबाद देंगी वो लिए मैं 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 क्लारिफिकेशन जाओं इसले कि चुछ दो कर दो कि मैं आपका खराब नहीं करना चाता हो मैं आपके खिलाफ नहीं अपने लिए यह इसे नहीं करता हूं यह मेरी शर्ट है कर सकते हम कह सकते है चीजेश भी बड़े नेता है कर नहीं यह नहीं है उस चीज़ पे मैं डिबेश करने को तियार हूं वह अच्छी डिबेश है यहां आकर कहना हाइपोटेटिकली दो राष्ट्रे पार्टी देश के तोड़ने के नारी लगाने वाले चुनाब के दावि चित्रा जी मैं जबाब लेंगी जी जी चित्रा जी मैं आपसे यह कहना चारी हूं कि देखे इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाइदा हाइपार्ड में पेंडिंग है इन्होंने भी क्या क्या कि प्रोसीक्यूट नहीं हुआ ना तो इनका यह तो इनका दावा है और यह तो इनका झूट है नहीं कोको कि उनुने उस वक्ट जब लगा रहे तो वहां पे मौझूद नहीं थे और उन्हों ने उसके साथ समर्थन नी क्या बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम आगक ना इसके लिए कभी माफी माँगी है तो क जिस वक्तत्व के लिए जिस भारत विरोधी नारों के लिए आपने उनका चैन किया है और आपने उनको उम्मीदवार बना है तो आपको क्या लगता है कि किसी को कुसी और तरीके की आशंका होगी कि वो इनारे नहीं लगाएंगे आपकी सोच है यह पुरी तरह से दर्शाती है कि जो इनसान इस तरह के भाशन और गनाईज करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और उम्मीदवार बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे यह कि नहीं करहिया कुमार तो देश जोड़ने वाले लोगों में से हैं में जो लोग मौजूद होते हैं कि उनमें से एक है भारत तोड़ो यात्रा का में एहम भूमिका निभाने वाला करहिया कुमार उसको प्रतीक बनाए है कॉंग्रेस पार्टी ने और आपने उसको सुविकारा है यह देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो सबसे भद् बताओ देश की बर्बादी की मनोकावना करते हो है ना इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की समर्दी होगी निशानला तब कहते ना तब मानते हैं देश चित्रा जी पार्टी से भी रियक्शन ले ले लेती हूं फिर उसके बाद बढ़ना दो लोगों में यह रह जाएगी दो लोगो हां राजिश गुपता जी आपके पास आते वे अब बीजेपी इस परसेप्चन को बहुत बड़े पैमाने पर लेकर जा रही है और मेरे सवाल यह भी राजिश गुपता जी देखे आप में और कॉंग्रिस पार्टी में सीटों का ताल मेल हो गया अब सब कुछ बड़ा गुड़ गुड़ होकर आप एक चुनावी मैदान भी जा रहे हैं लेकिन पर दो चुनाव की नतीजे अगर हम आप देखें तो वहाँ पर क्लीन स्वीप एक तरफा फैसला होता रहा है मनौश तिवारे जिस सीट से जीते हैं नौर्थी सीट से वहा पाइनी दे रहे हैं अगर 2019 के लिहाज से देखे तो देखे चित्रा जी हर चुनाव एक अलग चुनाव होता है 2015-14 का जो चुनाव था वो कॉंग्रिस की एंटिंकंबंसी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनिया बदल देंगे 2019 के चुनाव में पुलवावा के उपर खेला गया सेनाव के उपर वूट मांग लिया गया इस बार वो वाला चुनाव नहीं है लोग समच चुके हैं कि इलेक्टरल बॉंड का धंदा करने वाली पार्टी जो जिपक्षियों को बंद गेल में करने वाली पार्टी वो ये पार्टी चुनाव लड़ रही है जो लोग सनातर को मानते ही नहीं, वो सनातर की बात करने लगते हैं, मेरी एक रिक्वेस्ट है आप से, आईए, मैं तो दो बार का विदाये कूँ, मैं तो जमीन पर चलता हूँ, आप जमीन पर आईए, मेरे साथ में घूम यह, मैं शाद्याजी को भी लेके चलूँगा, चित्रा जी ब सबसे बड़ा उसका प्रतीक है, उनको खड़ा किया आया है, तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है, कॉंग्रेस अपने साथ, आम आदमी पार्टी अपने साथ, और मुझे लगता नहीं, किसी तरह से भी काटे की टकर है, और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगु तुकडे गैंग, भारत को तोड़ने वाले जो लोग हैं, जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है, और इस बार फिर से कॉंग्रेस से साबित कर दिया है, कि जिस सरा से राहुल गांधी बाकाइदा जर्मिनी जाकर, इंग्लेंड जाकर, भारत का अपमान करते हैं, तिरसकार क सरा से लगातार हम देख रहे हैं, चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो, चाहे जितने भी सुप्रीम कॉर्ट हो, और इलेक्शन कमिशन हो, आप देख रहे हैं कि चाहे आर्मी हो, चाहे सरकार हो, चाहे इलेक्शन कमिशन हो, चाहे सुप्रीम कॉर्ट हो, हमेशा सिर्फ देश को व होती अफसोस की बात है कि कॉंग्रेस में इस बात के तदीक कर लिया है और मान लिया है कि वाकई में वह शेहनशाय आजम है तुकड़े तुकड़े गैंग के ठीक है मैं बात कर लेती हूँ राजेशी सीधे आपके पास आते हुए अब बार बार करनेया कुमार के ओपर टुकड़े टुकड़े गैंग कहकर ये लोग बार कर रहे हैं सनावाद्वी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं हो जाएगा राजेशी अब देखे चित्रा जी भाजपा का ये काम है कि वह ब्रांडिंग करने की कोशिश करती है अर्विन केद्रिवाल जी पर कोई नाम नहीं किसी चार्ट शीट में नाम नहीं एफ यर में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना शीश म संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नहीं जिन चीजों से टिकेट ब्लै किया हरे एक के ओपर इक ब्रांडिंग करनी है तुकडे तुकडे गैंग अरे भाई अगर ऐधी कोई बात है उसमें कोई सच्चाई है तो आपके पास में सारी एजनसीज है आप इस देश में एजनस को 49 पार्टियों के इलावा जिसके साथ आपका गढ़बंदन है उन तीन एजनसीज को भी आप गढ़बंदन की तरह इस्तेमाल करते हो एडी को सीब्याई को इंकम टैक्स को दिल्ली की पुलिस आपके पास में आप क्यों नहीं कोई कारवाई कर पाया आस तक बेवज़े ऐसे ही शोर मचाते रहोगे कि आपको नियाले पे भरोसा नहीं है वैसे मुझे पता नहीं है क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नियाले ने एक आदेश पारित करा कि दिल्ली को पावर है ट्रांसपर पुस्टिंग की वो भी आपने संसेट में छीन लिया तो ये सिरफ ब् होते हैं ये ब्रैंडिंग है सिर्फ लोगों के मन में बातर को डालने की देश को असली बाटने का काम के यहीं सोच करती है कि अपने लोगों को यंदरी ये बाटने सिर्फ जीतने के लिए शालचाजी आप जब दे दिजिए इसके बाटने के भाटते हैं दूसरे का बात भाई साथ जो बोल रहते है सायद जानती नहीं कि ब्रैंडिंग ये एक्सपर्ट तो सब से बड़े ये थे जिन लोगों को चोर कहने वाले कटर बेइमान वाले कहने वाले वही लोग इनकी मदद में हैं और ये वो है जो कटर बेइमान है और इनकी तो आगाज हुआ था ना अस्वरात से इनका अंजाम देखा अपने क्या हो गया शराप पर और यही इनके कहानी है झालू से दारू तक जी और इनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त क्या उनको पता है कि मनई से सोड़ीया भी नभी टक्नीम मिली तेर्ड साल से जेल में है अर्विन केशिवाल की हिरासत और बढ़ा दी गई है कि कविता जी को भी हिरासत में ले लिया गया है सतेंद्र जेहन तो बहुत दिनों से अपने बाकाइदा मसाज करवा रहे हैं जेल में तो किस दुन्या में भाई साब आप रहे हैं करिया कुमार के खिलाफ आदालत में जाने के लिए और बाकाइदा केस करने के लिए इन्हों ने मन्जूरी दी थी भूल जाते हैं भाई साब हम लों को याद रहता है ठीक है हाँ बोले राजे जी मैं जवाब दूँ और न्यायले राहत नहीं दे रहा है ना मुख्यमंद्री जी बिल्कुल ठीक कहा कि हमने हमने मन्दूरी दी थी हम तो हम तो कह रहे हैं अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो ना तो आपके एजन्सी क्या कर रही है शाध्यादी ने कहा कि मैं अपने मैं अकबार नहीं पढ़ता है शाध्यादी में बहुत अच्छी तरीके से पढ़ता हूँ विद ओल्डू रिस्पेक्ट जब आप टीवे पर आती थी मैं आपको भी देखता था और आपका भी बड़ा सभान करता था और करता हूँ लेकि अबर कोई आदमी देश के खिलाब बोल रहा है अर्विन केजरिवाल जी को तो आपने प्या में एक्टिमें बंद कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आदमी तुक्डे तुक्डे की बात कर रहा था उसमें ट्राइल पेंडिंग है यह इतना लेट क्यों हो गया क्योंक आपके रुक्ष्ट है आपके पास आते हुए प्लीज तैसीन कुनावाला जी कॉंग्रेस पार्टी राष्ट्रिया पार्टी है लेकिन क्या उसको आर्जेडी के पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में यह आरूप बीजेपी वाले लगा रह दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब ने साफ कह दिया कि यह बिहार में नहीं रहेंगे इनको बाहर भेजिए इस वज़़े से कनिया कुमार को बिहार से बाहर का टिकट देना पड़ा है क्या मजबूरी बन गई ह कॉंग्रिस पार्टी की तैसीन पुनावाला जी तैंकिए चित्रा जी आपके शो में मुझे शिर्कत करने का मौका मिला दो या तीन चीज को समझ लेते मैं किसी कॉलेज बच्चे के बारे में यो बड़ा नहींता है चोटा नहींता है इस सारी चीजों में नहीं किया हूँ हम दो या तीन चीज को समझ लेते हैं भाजपा के प्रवक्ता यहां कहते हैं कि दीश को तोड़ने की सालिष्ट के मानली है इन्हों ने कहा कि दीश को टुखड़े टुखड़ा करना चाहते और यह बात मानने में प्रधान मंत्री जी ने भी कही अब आप सोचे चितर जी में आपके दर्शकों के विवेक पे यह चोड़ता हूं कि मानन यह प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री मानते के देश के सबसे ताकत वर दुनिया के सबसे ताकत वर लोगे रश्य और युक्रीन के युद रुकाने वाले इंडों कोई व्यक्ति एक कॉलेज का बच्चा जो उधारी पर खाना खाता है उधारी चुकाने को मश्किल होती है वो देश को तोड़ रहा है और यह लोग आज तक उसको प्रॉसेक्यूट नहीं कर पाए अच्छा खुद ही कहते हैं कि प्रॉसेक्यूशन की जो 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 इजाज़त है वह आम आदमी पार्टी की स करते हैं तो आप रहा हैं तो एक लड़का जो उधारी पर कैंटीन में खाना खाता है उसको इस देश को तोड़ने की साधिश बना रहा है अंतर राश्य ग्रूपस के साथ आप आज तक उसको प्रॉसेक्यूट नहीं कर पाएं आज तक को जेल में नहीं है? अच्छा देखें, मैं आपको दूसरा एक उदारन देता है, गौतम नवलखा, आप ही के आज तक पे मैं आता था, NIA, डेश की सबसे प्रत्थम इंवेस्टिगेटिंग एजनसी, आज तक को आत के खिला, क्यों कि देश की तोड़ने की मैं आज तक पे ता, इस चीज के उपर, और मैंने प्रधान मंतरी का साथ दिया, कि मेरे प्रधान मंतरी को बारे, यह कैसे लोग है? अरे यह ऐसे लोग है चित्रा जी, जो इलेक्ट्रोल बॉंस का चंदा का धंदा, सारे उन लोगों से लेते हैं, जो सारे गलत कामों में ल प्रधान में प्रधान में जो सवाल पूछा था, तहसीम पुनावाले जी, आपने उसका जवाब नहीं दिया, बिहार के बाहर लाने की क्या जूरत थी, कनहिया कुमार को उन्होंने पूरी ताकत जोग कर रखी वी थी, बीते पांच सालों में, मैंने खुद बेकुस सराय म उनको चुनाव लड़ते हुए देखा है, भले ही वो हार गय थे, गिर्रा सिंग वहां के कदावर मंत्री हैं, उन्होंने जीत हासल की थी, बहुत बड़े मार्जिन के साथ जीत हासल की थी, लेकिन पांच सालों दग लगातार कर नहीं है, कुमार ने बिहार में पूरी ताक इसे की रिख स्थेशों इतन फे रगातार में लिया, बीख सी देख सालों दगातार करता है, का असे रगातार से भी थे वो हाने प्तोत दीड़ लें? करना आप करोगे शो यह को होता है कि भाजपा कहेगी कि कॉंग्रिस की स्टेटिजी क्या है वाले कहेगे आप गलत उधारन देकर इसलिए फस गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूँ दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़े से हमारा शो नंबर वन है लेकिन चुनाफ के वक्त वोटर बेगुसराय का आकर दिल्ली में वोट नहीं डालेगा और दिल लोगों को क्या दिक्कत हो जाती है उनके नेता हैं जहां से उनको लगेगा चुनाफ जीतने के सिती बनेगी वहां से उतर जाएंगे मैदान में कि हम्टे कोंए अत्राज नहीं है को एत्राज बिलकुलarin लेकिन अत्राज देश की जनता-स दिल्ली डिली की जनता यह जानेगी ैसादमी का इत्यास क्यान है यह आदमी का वो टुकडे-टुकडे गेंग में आयो दो सब्सकrav थे भूल गए खालिद को आज तक जवान पर नाम नहीं आएगा खालिद की बेल क्यों नहीं होई है ऐसे लोगों को क्या वोट मिलेगा और जिंदिगे बर ये सक्स कांग्रेस को गाली देते रहे आज कांग्रेस के पाले में खड़े हो गए ऐसे सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा ये देश की जन्ता को गुमरान नहीं कर सकते हैं करेंगा लाल की क्या बैक्राउंड है लफ्टिस रहे ना पूरी जिंदिगी कांग्रेस को गाली देते रहे के नहीं देते रहे सबसे ज़्यादा अगर मुखर कोई होता था तो ये लेफ्ट वाली लोग होते थे सबस्क्राइब देता अभी भी वेलपे है और यही बेल आफवलोंका होगे एंके मुक्यमट्री जयल में हैं सप सास्यट उबने में हैं पंजाम में तीन-चार मिनिस्टर चेल में क्या बोलेंगे चुनाओं में देश की जनता को ये जादा देर अब मूर्ख नहीं बना पाएंगे गुम्रा नहीं कर पाएंगे ये बात तेह है और इसलिए मनोस्तिवारी जो काम की और खाली मनोस्तिवारी जी के पीछे चैरा है मोदी का चैरा मतलब मोदी की घरणटी मतलब अढस्तिमी के जो काम वह दिली की जनता भी देख रही है देश्ची जनता भी देख रही है किस बात देंगे किसनके miste तो आप लोगों को ऐसा देखे जेडियू के नेताओं के ओर से बीजेपी के नेताओं के ओर से ठीक है सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादब के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़े नहीं होना देन हैं ने, यह पूत्र मों वाले लोग है लालू जी का पूत्र मों ही बोल रहा है न यह बात तो सहícia के कनिया वाक पुर्ता में तेजस्वी से लेकिन यह भूल जाते हैं कि चिराग पासवन भी ब्यार में हैं वह भी उनीका भी कद वह है जो इन लोगों का है और उन्से उंचा है और ब्यार की जो भविश्य है वह चिराग पासवन में भी दिखता है लालू यादब किसको काटेंगी फॉल्टिक्स में कोई काटेंगी अच्छा बोलीजे दस सेकंड बोलीजे शाज़े देखिए आपको मैं ब्रेकिंग न्यूस बता दूँ आपको चित्रा जी बहुत जरूरी है जो नारे भी लगनेंगे और यह कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी मिलकर जो नारे लगाएंगी वही सारे नारे हैं जो कनहिय होगी तो आप समझ जाएएगा और कनहिया जी ने ना तो कभी इसके लिए माफी मांगी है इसके रावा अगर मैं आपको पता दू जो उनकी ट्वीट से हैं अगर मैं शादी करूंगा तो अपनी बीवी से कहूंगा कि अपना जो है अपना नाम कर दो भारत माता की जै सोच दोढ़िए यह किस तरह की बाते जो शक्स करता है वो है और यह नारे होंगे कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासेस पद है और एक बर फिर से कोंग्रेस दिखा रहे हैं साफ तूर से क्या उसका चरित् पूरी तरह से और यह उन्होंने आप सबूत भी दे दिया का नहीं जी का कैंडिटेशर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी पार्टी के बारे में थम सब जानते ही हैं सित्राजी मैं उतर देगा है मुझे लगता है इस पर तैसीं जी आप जवाब दे दीजे बोलिए बोलिए मैं इस पहले इस पर जवाब देता हूं तीन चाज चीज शाजिया ने कही एक के कॉंग्रेस और आम आदनी पार्टी हिंदु विरोधी में दुवारा से बीफ कंपनी से चंदा इन लोगों ने चंदा का धंदा किया बीफ कंपनी से धाई सो करोड रुपे यह कह रहे हिंदु विरोधी राजीश भाई को और मुझ आप चित्रा जीमें अपसे नारे नहीं लगे इस तरह के नारे नहीं लगे आप इनको बिलाकर आप इनको एक्स्इब मैं आप आप मैं किसी के बीच में ने बोलता हुँ चितरा जी जैसे ही चुप होंगे मैं आपसे जवाब देलूंगे चितरा जी यह आज तक थी इंडिया टुडे की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट थी, कि वो जो नारे लगाए गए थे यह बाहर से थे, वो और फॉरेंसिक जाज गलत थी, आज तक की जाज थी, यह कोट में भी साविट हुई गलत नहीं, यह बाउचूद, आज तक के मंच पे आके, दो पुलिटिकल राश्ट्रिय पार्टी के बारे में, भाजपा के प्रवक्ता इस तरह के जूट कह रहे है, चितरा जी, क्या इस पर अब्जेक्शन होना चाहिए यह नहीं होना चाहिए, मैं आपसे कहता हूँ, चितरा जी, आप के आप को आज तक को यह लगता है, कि कॉंग्रस और आम आदमी पार्टी इस तरह के नारे लगाएगे जो भाजपा कह दिए, और यह फ्यूचर में लगाएगे करने के लिए, यह किस तरह की बात ही हो रिशो के अंदर, आप तर्कों पे इसका विरूट कीजे, बाजपई जी जी ने मैं दसेके नौल लुगा पिबाच ऑड़ जी ने बाचवाजपई जी ने तरक दिए, बाजपई जी ने तरक दिए, उस तरक सिर्ट यह जो ने होता है, इस जिए को यह चित तरह करता है, आप मुझे आप कर पीजे में जा रहा जएफित । में पीचमें अगर कही लगेगा तो वो इंटरप्ट करेंगी रहा ठीक है ओके अगर आप लाइब डिवेट में आप चार बार ये कहेंगे कि मैं छोड़कर चला जाओंगा छोड़कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूँ आप छोड़कर जा सकते हैं अगर हम रैली में स्पीश दे रहा होते हैं तो वहां पर वन वे कम्मुनिकेशन होता है आप भी जानते हैं इस बात को आप इतने सीनियर हैं अगर मैं नहीं चाहूंगी आप छोड़कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाज़े उसके बाद जबाद देंगी व पहले हैं और यह इसलिए करते कि एक हमारा फ्लोट उट जाए और जन्ता तक सच ना जाए अगर हमें कोई जैनुएन बात पर रोके मैं भी उस चीज को मानता हूं यह रोकते हैं ताकि हमारी बात ना जाई यह इनकी स्ट्राटिजी है इस स्ट्राटिजी हमें एक्सपोस कर देश के तोड़ने के नारे लगाने वाले चुनुट के दान में और भाजपा के राष्ट्र प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे एक है इसमें मुझे सक्त अबजेक्शन है चित्राजी और यह इस बात के आधार पर यह कह रहे हो आप किसी पार्टी पर आरोप लगा सकत दाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाइदा हाई कॉर्ड में पेंडिंग है इन्होंने भी भी क्या-क्या कि प्रोसीक्यूट नहीं हुआ ना तो हमारी एजिंसी है और यह तो इनका दावा है और यह तो इनका जूट है ना यह तो वकील है यह जानते हैं गर मामना चल होता है तो जाहिरे कोर्स इस पे तैह करता है और सारे की सारा प्रूफ सबके सामने दिया गया है ऐसा कोई भी क्लीन चिट नहीं दिया गया है कनेया कुमार को कि उन्होंने उस वग्चा उमर खालीद यह सब नारे लगा रहे थे तो वह वहाँ पे मौजूद नहीं थे और उसके साथ समर्थन नहीं किया बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम आउगना इस तरह आया है नहीं उसके लिए कभी माफी मांगी है तो क्यों नहीं हम मानें कि आप फिसमें वह नारे नहीं लगाएंगे इसी जिस वक्तत्व के लिए जिस भारत विरोधी नारों के लिए आपने उनका चैन किया है और आपने उनको उमीदवार बना है तो आपको क्या लगता है कि किसी को कुसी और तरीके की आशंका होगी कि वह इनारे नहीं लगाएंगे आपकी सोच है यह पुरी तरह से दर्शाती है कि जो इनसान इस तरह के भाषन और गनाईज करता है जिस जोडो यात्रा में जो लोग मौजूद होते हैं कि उनमें से एक है भारत तोडो यात्रा का में एहम भूमिका निभाने वाला कनेया कुमार उसको प्रतीक बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने और आपने उसको सुविकारा है ये देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो प्रीम कौड को लेकर बताओ देश की बरबादी की मनोकावना करते हो है ना इसके लिए अरे देश के आबादी होगी देश की सिम्रिद्धी होगी तब कहते ना तब मानते देश चित्राजी आमादी पार्टी से भी रियक्शन ले ले लेती हूं फिर उसके बाद वरना दो देखे आप में और कॉंग्रिस पार्टी में सीटों का ताल मेल हो गया अब सब कुछ बड़ा गुड़ गुड़ होकर आप लोग चुनावी मैदान में जा रहे हैं लेकिन पर दो चुनाव की नतीजे अगर हम आप देखें तो वहाँ पर क्लीन स्वीप एक तरफा फैसला होत हाँ से देखे तो देखें चित्रा जी हर चुनाव एक अलग चुनाव होता है दोजार पंदरा चौदा का जो चुनाव था वो कॉंग्रिस की एंटिंकम्बंसी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनि को खतम करना चाहती है जो सविधान को बदलना चाहती है शाधि नि बाद बार कहा कि यह वाले नारे लगेंगी दिखे कैसे लोगों को बिदाए को मैं तो जमीन पर चलता हूं अब जमीन पर आए। मिरे साथ मैं घुमुए तो सुने औरुसी तरफ जो खलीफाए तुक्ड़े तुक्ड़े गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खडा किया आया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किसी तरह से भी काटे की टक्कर है और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगु सराय में हमने देखा क्या जलबा था कर नहीं या भाई लोग हैं जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है ये और इस बार फिर से कॉंग्रेस से साबित कर दिया है कि जिस तरह से राहुल गांधी बाकाइदा जर्मिनी जाकर इंग्लेंड जाकर भारत का अपमान करते हैं तिरसकार करते हैं एक एक संस्थान का मज़ा कुडाते हैं ज चाहे जितने भी सुप्रीम कॉर्ट हो और इलेक्शन कमिशन हो आप देख रहे हैं कि चाहे आर्मी हो चाहे सरकार हो चाहे इलेक्शन कमिशन हो चाहे सुप्रीम कॉर्ट हो हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं उसके सरगना उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है राष्ट्रवादी ही नहीं ऐसे लोगों को जो कर्मट इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही अफसोस की बात है कि कॉंग्रेस ने इस बात की तदीक कर लिया है और मान लिया है कि वाकई में वो शेहनशाय आजम है तुकड़े तुकड़े गैंग के ठीक है मैं बात कर लेती हूँ राजेशी सीधे आपके पास आते हुए अब बार बार करने हैं आकुमार के ओपर टुकड़े तुकड़े गैंग कहकर ये लोग बार कर रहे हैं सनावाद्वी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आप लोगो रिवाल जी पे कोई नाम नहीं किसी चार्ड शीट में नाम नहीं एफाईयर में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना शीश महल संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नहीं जिन चीजों से ट्रैक टिकेट ब्लै किया हर एक के ओपर एक ब्रांडिंग करनी है तुकड़े गढ़ बंदन की तरह इस्तवाल करते हो एडी को सीबी आई को इंकम टैक्स को दिल्ली की पुलिस आपके पास में आप क्यों नहीं कोई कारवाई कर पाया आस तक बेवज़े ऐसे ही शोर मचाते रहोगे कि आपको नियाले पर भरुसा नहीं है वैसे मुझे पता नहीं है क् अब दिल्ली के फिवर में नयाले ने एक आदेश पारित करा कि दिल्ली को पावर है ट्रांस पर पॉस्टिंग की वो भी आपने संसेट में छीन लिया तो यह सिरफ ब्रैंडिंग करते हैं लोगों के मनों में कुछ बात को जानते हैं अगर किसी की इतनी जुरत हुई इस द यह बाठते हैं सिर्फ जीतने के लिए इस एक जब आप दे दीजिए उसके बाद वागी पहले बता दू करहिया कुमार के खिलाफ केस पेंडिंग है बिल्कुल जली से चित्रा जी करहिया कुमार के खिलाफ केस अभी पेंडिंग है दूसरी बाद भाईसाब जो बोल रहते शायद जानते नहीं कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये थे जिन लोगों को चोर कहने वाले कट्टर बेइमान वाले कहने वाले वही लोग इनकी मदद में हैं और ये वो है जो कट्टर बेइमान हैं और इनक्या तो आगाज हुआ था ना अस्वरात से इनका अंजाम देखा अपने क्या हो गया शराब पर और यहीं के कहानी है जाडू से दारू तकी और उनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त क्या उनको पता है मनीसि सोडिया भी अभी ने टेली तक distintी के गशेफा OR बढ़ा दी कई है कि ein कविता जी को भी हरासत में ले लिय अपने नेताओं के बारे में थोड़ा संग्यान ले लिजे ना कहा हैं आपके सीम पता तो करा लिए जी थोड़ा बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए और आपको याद है आपने क्या कहा था पहले ता आपके बड़ी दोस्ते कि कनिया कुमार के खिलाफ अदालत में जाने क भूल जाते हैं भाई साब हम लोगों को याद रहता है ठीक है हाँ मैं जवाब दू और न्यायले रहत नहीं दे रहा है ना मुख्यमंद्री को चित्रा जी बिल्कुल ठीक कहा कि हमने हमने मंदूरी दी थी हम तो हम तो कह रहे हैं अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो ना तो आपके एजनसी क्या कर रही है शाध्यादी ने कहा कि मैं अपने मैं अखबार नहीं पढ़ता है शाध्यादी में बहुत अच्छी तरीके से बढ़ता हूं जब आप टीवे पर आती थी मैं आपको भी देखता था और आपको भी बड़ा सभान करता था और करता हूं लेकिन मैं आपको एक रिस्पेक्ट करणा और आप तो रिस्पेक्ट फुली एक बात पूछना चाहता हूं अब आप ने कहा कि आपने का ट्राइल अभी पेंडिंग अगर कोई आदमी देश के खिलाप बोल रहा है ट्राइल पेंडिंग चलता रहा आरविन केजरिवाल जी को तो आपने पी एमें बंद कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आदमी तुकडे-तुकडे की बात कर र ट्राइब कर दो एक ने करो यूपी एक सरकार ने बनाया था यह आपको रुटे पर रहते हैं प्लीज तैसीन कुनावाला जी आपकी पास आते हुए प्लीज तैसीन कुनावाला जी कॉंग्रेस पार्टी राष्ट्रिय पार्टी है लेकिन क्या उसको आरजेडी की पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में यह आरूप बीजेपी वाले लगा रहे हैं यह कहते हुए कि बेगुसराय से पिछले ब अब आप सोचे चितराजी और में आपकी दर्शकों के विवेक पे यह चोड़ आओ कि मानने प्रदहल मंतुरी और रहम मंतिरी मानते के देश के सबसे ताकत वर रुप्रियों के चुढ़ धूरा प्रकाइज को प्रोलिच इस लोग आज MIC ऊठी Ciao को मैसे टॉर चिंस को शुकिल often इसके बात हो जाए उसके बाद भूलेगा ठीक है, ओके इसके बाद भूलेगा, ठीक है, ओके, जिदर जी मैं एक चीज आपके शो में कहना चाहता हूँ, मैंने नोटिस किया, राजी जी बोल रहे थे, मैं जो भाजपा इसलिए बीच में बोलती है, क्या एक्सपोज होती है, तो आपको इनको रोकना होगा, क्योंके हम एक्सपोज करने वाले हैं, तो प्लीज आप इनको रोकिये, हम उनके बीच में नहीं बोलते हैं, मैं दो ये तीन चीज के नरब, अगर आप दुन्या के ताकत वर लोग हैं, तो एक लड़का जो उधारी पे कैंटीन में खाना ख आता है, उसको देश को तोड़ने की साधिश बना रहा है, अंतराश्यों ग्रूप्स के साथ, आप आज तक उसको प्रोसिक्यूट नहीं कर पाएं, आज तक को जेल में नहीं है, अच्छा देखे, मैं आपको दूसरा एक उधारन देता, गौतम नवलका, आप ही के आज तक इमेल था, वो गलत साबित हुआ, ये निये ने, मैं टीवी पे चाटी ठोक कर के रहा हूँ, मैं आज तक पे ता, इस चीज के उपर, और मैंने प्रदान मंतरी का साथ गिया, कि मैंने प्रदान मंतरी को मारे, ये कैसे लोग है, अरे ये ऐसे लोग है चितरा जी, जो इलेक् पेसे लेते, इन लोग ये नोग देश को बचाएगे, चलो मैं मान दिया, कोई अच्छी पार्टी देश को बचाना चाहती, वो कनहिया के उपर को आरोप लगा है, ये बात, आपने कई सवाल पूछा था, तहसीम कुनावाले जी, आपने उसका जबाब नहीं दिया, बिहा लेकिन पांच सालों दक लगातार करने है, कुमार ने बिहार में पूरी ताकत जोगी, आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं, फिर आप उनको दिल्ली लेकर आए, इसका जवाब आपने नहीं दिया, लेकिन मैं अर्विंद बाजपेजी मैं आपते पूछना चाहता हो, कहा है आप आप आज? आज कि देश के किस हित्से में आप? आप कहां परेयाच? मैं मत्रूरा में हूँ. मत्रूरा में, मत्रूरा की पावण धर्टी के. अगर मैं आपको पूछू, कि चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वन शो है, आप क्यों स्टूडियो से नहीं करी का है, मत्रूरा आज तब की स्ट्रेजी है चित्रा जी की श्राटीजी है, आपको जैसे करना आप करोगे शो यह कोई तर्क होता है, कि भाचपा कहेगी कि कि अपाप आज जो ऑन कर रहें, आप तेस साल का जो यह बालत है, आपको डूक तो पुलिए प्रोसिक्यूट ने कि अर्विंद बाजपेजी की बारी है प्लीज ठीक है ठीक है अर्विंद बाजपेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उदारन देकर इसलिए फस गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूं दर्शक आज प्लगों को क्या दिक्कत हो जाती है उनके नेता है जहां से लगगेगा चुनाव जीतने की सिती बनेगी वहां से वोतर जाएंगे मैदान में कि हमें को जो ख injon कुल नहीं लेकिन यह देश की जंता को दिल्ली की जंता गए डिली की जंता यह जानेगी कि अरवी परिफे कि डिल्टिय को पॉलन के साथ जाने यह अपार मंती है टुकड़े तुकड़े ślę गैंग को利म को three stepc कांग्रेस को गाली देते रहे आज कांग्रेस के पाले में खड़े हो गए और ऐसी सक्सों को कौन अप्रिशेट करेगा यह देश की जद्धा को गुमराद नहीं कर सकते हैं करेंगे लाल कि क्या बैकराउंड है लेफ्टिस्ट रहे ना पूरी जिंदगी कांग्रेस को गाली सबसे ज़्यादा अगर मुखर कोई होता था तो यह लफ्ट वाली लोग होते थे आज यह बड़े बारे इतासी बन रहे और यह आपके साथ सपोर्ट ले रहे पहले यहार मान चुके हैं यह तो कि अकेले नहीं लड़ सकते इसलिए तो मिल गए ने कॉंग्रेस और आप और द में तिन चार मिनिस्टर चैल में क्या बोलेंगे चुनाओं में देश की जनता को यह ज्यादा देर बूर्क नहीं साथ नहीं कर पाएंगे यह बात तया है और इसलिए मनोज तिवारी जी कर पाम की है तो इनको बताना पड़ेगा देश्की जनता को हमें कोई अतार नहीं है कि नहीं पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादब के सामने किसी बड़े नेता को या को बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़े नहीं हो देना चाहते हैं लालू प्रसाद यादब इस मिज़र से बिहार से बाहर भी जा दिया गया है इसमें रतिवर में सचाई है कि या आप लोग की वाल महौल बनाने के लिए इस लीए मोदी जी कहते है निये पूत्र मोव वाले लोग है लालू जी का पूत्र मोई भूल रहा है यह बात तो सभी कि कैनईया वाख्पुर्ता में तेजस्री सिसे बहुत आगे हैं और यह बात भी सभी है कि उस्वास उनकी तरफ चला गया तो क्या होगा लेकिन ये भूल जाते हैं कि चिराग पासवन भी ब्यार में हैं वो भी उनीका भी कद वह है जो इन लोगों का है और उनसे उंचा है और ब्यार की जो भविश्य है वो चिराग पासवन में भी दिखता है लालू यादब किस-किस को काटेंगी पॉल्टिक्स में कोई कार सकते हैं थोड़ी जर के लिए तो कार सकते हैं लालू तसाथ यादब नहीं चाहते हैं कि तेजस्पी यादब कि छवी कमजोर हो इसलिए कनहया कुमार उभरते वे लीडर उनको बाहर कर दिया गया शाज़े इसके बाद में फॉर अच्छा बोलीज जो कनहया जी लगाते थे अफजल हम शर्मिंदा हैं तेरे कातल जिंदा हैं भारत की बरबादी तक जंग चलेगी जंग चलेगी भारत के तुकडे तुकडे होंगे इन्शालला इन्शालला तो ये नारे लगेंगे मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई ट सोचिए ये किस तरह की बाते जो शक्स करता है वो है और ये नारे होंगे कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासेसपद है और एक बर फिर से कॉंग्रेस दिखा रही है साफ तौर से कि क्या उसका क्या चरित्र है क्या कितनी विरोधी सनातन विरोधी हिंदू विरोधी देश विरोधी है वो पूरी तरह से और यह उन्होंने आप सबूत भी दे दिया कनहिया जी का कैंडिटेशर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टी पर आम आदनी पार्टी के बारे में तुम सब जानते ही हैं तितरा जी मैं उतर देड़ू जवाब देजिए बोलिए पहले जवाब देता हूं एक कांग्रेस और आम आदनी पार्टी हिंदु विरोधी मैं दुवारा से कहता हूं बीफ कंपनी से चंदा इन लोगों ने चंद होगा अब आगे की बार नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरी दीश लिखिला ये भाजपा की ऑफिशल प्रवक्ता ने आज तक के मंच पेका है अब चित्रा जी मैं आपसे अगर करता हाँ चोड़ते बिननती करता और राजिश भाई आप भी मेर चित्रा जी आज तक की इंडिया टुड़े की और आपके कलीग राहूल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट ती कि वो जो नारे लगाए गए थे ये बाहर से थे वो ओडियो फॉरेंसिक जाज गलत थी आज तक की जाज थी ये कोट में भी साबित हुई गलत नहीं ये ये रिपोर्ट गलत निकली ये जो नारे निकले उसके बावचूद आज तक के मंच पे आके दो पुलिटिकल राश् पाइब आज तक को ये लगता है कि कॉंग्रस और आम आदमी पार्टी इस तरह के नारे लगाए कि जो भाजपा कह दिए और ये फ्यूचर में लगाए कि करने के लिए ये किस तरह की बात ही और ये शो के अंदर आप तर्कों पे इसका विरूट कीजिए बाच्पई जीने करें देडिए बाच्पई जीने इस तर्क दिए उस तर्क से नहीं होता ने डिवेट इसे नहीं चित्रा जी इसे नहीं करता हूं आप मुझे माफ के तीजे मैं जोड़ देता हूँ अगर आप लाइब डिवेट में आप चार बार यह कहेंगे जोड़ कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूँ आप छोड़ कर जा सकते हैं तो यह जोड़ कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाज़े उसके बाद जबाद देंगी आपने लिगे तो मैं अपने लिगे तो मैं इसे नहीं करता हूं यह मेरी शर्थ जबेट आने के पहला है और यह इसलिए करते कि हमारा फ्लोट उड़ जाए और जन्ता तक सच ना जाए अगर हमें कोई जैनुन बात पे रोके मैं इस चीज़ को मानता हूं यह रोकते यह ए चीज़ पर चीज़ पर चीज़ करने को त्यार हूँ, वो अच्छी डिवेट है, यहां आकर कहना, hypothetically, दो राष्ट्रे पार्टी देश के तोड़ने के नारे लगाने वाले चुनुप के दागया, और भाजपा के राष्ट्र प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे एक है, इ यह जाइज है, आप किस बात के आदार पर यह कह रहे हो, आप कहते किसी पार्टी पर आप लगा सकते हो, इस पर मुझे आप जबाब लेटेंगी, जी जी चितरा जी मैं आप से यह कहना चारी हूँ, कि देखे, इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं, यह पू यह तो इनका दावा है और यह तो इनका जूट है ना, यह तो वकील है, यह जानते हैं, गर मामना चल रहा होता है, तो जाहिर एक कौर्स इस पर तैह करता है, और सारे की सारा प्रूफ सब के सामने दिया गया है, ऐसा कोई भी क्लीन चिट नहीं दिया गया है कनहिया कुमार कि उन्होंने उस वक्ट जा Umar Khalid यह सब नारे लगा रहे थे तो वह वहाँ पर मौझूद नी थे और उन्होंने इसके साथ समर्धन नी किया बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम आखना इसकर आया है ना ही उसके लिए कभी माफी माँगी है तो क्यों नहीं हम मानें कि आप फिसमें वो इनारे नहीं लगाएंगे इसी जिस वक्तत्व के लिए जिस भारत विरोधी नारों के लिए आपने उनका चैन किया है और आपने उनको उमीदवार बना है तो आपको क्या लगता है कि किसी को कुसी और तरीके के आशंका होगी कि को इनारे नहीं लगाएंगे आपकी सोच है यह पुरी तरह से दर्शाती है कि जो इनसान इस तरह के भाशन और गनाइस करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और उमीदवार बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे य हैं भारत जोडो यातरा में जो लोग मौजूत होते हैं कि उनमें से एक है भारत तोडो यातरा का में एहम भूमिका निभाने वाला कनेया कुमार उसको प्रतीक बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने और आपने उसको सुभीकारा है यह देश जान ले और मुझे नारे लगे जो सबसे भद्दे और गंदे नारे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी नहीं मांगी गई एक एक इंसान जाएगा करेया कुमार की रैली में और यह पूछेगा कितने शर्मिंदा भाई तुम हमारे सुप्रीम कोड को लेकर बताओ देश की बरबादी की मन लुकाबना करते हो है ना इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की समर्दी होगी तब कहते ना तब मानते देश चित्रा जी पार्टी से भी रियक्शन ले लेती हूं फिर उसके बाद बरना दो लोगों में यह डिवेट रह जाएगी दो लोगों राजिश गुप अब सब कुछ बड़ा गुड़ गुड़ होकर आप एक चुनावी मैदान में जा रहे हैं लेकिन पर दो चुनाव की नतीजे अगर हम आप देखें तो वहाँ पर क्लीन स्वीप एक तरफा फैसला होता रहा है मनुश तिवारे जिस सीट से जीते हैं नौर्थी सीट से वहा देखें चित्रा जी हर चुनाव एक अलग चुनाव होता है दोजार पंदरा चौदा का जो चुनाव था वो कॉंग्रिस की एंटे इंकंबंसी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनिया बदल देंगे 2019 के चुनाव में पुलवावा के उपर खेला गया सेनाव के उपर वूट मांग लिया गया इस बार वो वाला चुनाव नहीं है लोग समझ चुके हैं कि इलेक्टरल बॉंड का धंदा करने वाली पार्टी जो जिपक्षियों को बंद गेल में करने वाली पार्टी वो ये प कौन सनातर के खिलाफ है नो जै बड़ा अचमबा होता है जो लोग सनातर को मानते ही नहीं वो सनातर की बात करने लगते हैं मेरी एक रिक्वेस्ट है आप से आए मैं तो दो बार का विदाये को मैं तो जमीन पर चलता हूँ आप जमीन पर आए मेरे साथ में घूम यह मैं माश्टरबाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुकड़े तुकड़े गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किसी तो सिर्फ गाली बगते हैं लेकिन सब जानते हैं कि तुकड़े तुकड़े गैंग भारत को तोड़ने वाले जो लोग हैं जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है यह उसे और इस बार फिर से कॉंग्रेस से साबित कर दिया है कि जिस तरह से राहुल गांधी बाकाइदा जर सल्मान कुरुची जाते हैं पाकिस्तान से भीक मांगते हैं कि हमारी सरकार बदल दो जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो जितने भी सुप्रीम कॉर्ट हो और इलेक्शन कमिशन हो आप देख रहे हैं कि चाहे आर्मी हो चाहे सरकार हो चाहे election commission हो चाहे supreme court हो हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं उसके सरगना उसके प्रतीख को खड़ा किया गया है राश्टरवादी ही नहीं ऐसे लोगों को जो कर्मट इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही आपके पास आते हुए अब बार बार करने आकुमार के ओपर टुकड़े टुकड़े गैंक कहकर ये लोग बार कर रहे हैं सनावाद्वी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है ऐसे में बचाफ करना क्या आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं हो जाएगा राजेश जी देखिए चित्रा जी भाजपा का ये काम है कि वो एक ब्रांडिंग करने की कोशिश करती है अर्विन केद्रिवाल जी पे कोई नाम नहीं किसी चार्ट शीट में नाम नहीं एफाईर में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना, शीश महल, संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नहीं जिन चीजों से टिकेट ब्लै किया हरे एक के ओपर एक ब्रांडिंग करनी है तुकडे तुकडे गैंग अरे भाई अगर ऐसी कोई बात है, उसमें कोई सच्चाई है, तो आपके पास में सारी एजनसीज हैं, आप इस देश में एजनसीज को 59 पार्टियों के इलावा जिसके साथ आपका गढ़बंदन है, उन तीन एजनसीज को भी आप गढ़बंदन की तरह इस्तेमाल करते हो, ED को, CBI को, income tax को, दिल्ली की पुलिस आपके पास में, आप क्यों नहीं कोई कारवाई कर पाया आस तक, बेवज़े ऐसे ही शोर मचाते रहोगे, कि आपको नियाले पे भरोसा नहीं है, वैसे मुझे पता नहीं है, क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नियाले ने एक आदेश पारित करा, कि दिल्ली को पावर है, ट्रांस पर पुस्टिंग की वो भी आपने संसेट में छीन लिया, तो ये सिरफ ब्रैंडिंग क अब देश को अधरी बाटने का काम यहीं सोच करती है, तो ये बाटने सिर्फ जीतने के लिए, शालचा जी आप जब दे दीजिए, उसके बाद बाकिना माने पासा नहीं है, बिल्कुल जली से चित्रा जी, कनहिया कुमार के खिलाफ केस अभी पेंडिंग है, दूसरी बात भाई साब जो बोल रहते हैं शायद जानते नहीं, कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये थे, जिन लोगों को चोर कहने वाले, कटर बेइमान वाले कहने वाले, वही लोग इनकी मदद में हैं, और ये वो है जो कटर बेइमान हैं, और इनका तो आगाज मिली, देड़ साल से जेल में हैं, अर्विन केशिवाल की हिरासत और बढ़ा दी गई है, कि कविता जी को भी हिरासत में ले लिया गया है, सतेंद्र जेहन तो बहुत दिनों से अपने बाकाइदा मसाज करवा रहे हैं जेल में, तो अलगी कहानी है, तो किस दुन्या में भा करिया कुमार के खिलाफ अदालत में जाने के लिए और बाकादा केस करने के लिए इन्होंने मन्जूरी दी थी, भूल जाते हैं भाई साब हम लों को याद रहता है, ठीक है, हाँ, बोले राजी जी, मैं जवाब दूँ, और न्यायले रहत नहीं दे रहा है ना, मुख्यमं चित्रा जी बिल्कुल ठीक कहा, कि हमने मन्दूरी दी थी, हम तो कह रहे हैं, अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो ना, तो आपके एजन्सी क्या कर रही है, शाध्यादी ने कहा कि मैं अपने, मैं अकबार नहीं पढ़ता है, शाध्यादी मैं बहुत अच्छी तरीके अगर कोई आदमी देश के खिलाब बोल रहा है, ट्राइल पेंडिंग चलता रहा, अरविन केजरिवाल जी को तो आपने प्यामें अक्टिमें बंद कर दिया, इतनी क्या जल्दी थी, और जो आदमी तुकड़े-टुकडे की बात कर रहा था, उसमें ट्राइल पेंडिंग कर दो यूपी एक सरकार ने बनाया था यह आपके रिक्वेस्ट है आपके रिक्वेस्ट आपके पर रहते हैं मुद्दे पर रहते हैं प्लीज तैसीन पुनावाला जी कॉंग्रेस पार्टी राष्ट्रिय पार्टी है लेकिन क्या उसको आरजेडी की पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में यह आरूप बीजेपी वाले लगा रहे हैं यह कहते हैं कि बेगुसराय से पिछली बार चुनाव लड़े हार गए दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब ने साफ कह दिया कि यह बिहार में नहीं रहेंगे इनको बाहर भेजिए इस वज़े से कनिया कुमार को बिहार से बाहर का टिकट देना पड़ा है क्या मजबूरी बन गई है कॉंग्रूस पार्टी की तैसीन पुनावाला जी तैंकिए चितरा जी आपके शो में मुझे शिर्कत कने का मौका में लगा दो या तीन चीज को समझ लेते हैं किसी कॉलेज बच्चे के बारे में क्यों बड़ा नेता है चोटा नेता है इस सारी चीजों में नहीं किर रहा हूं हम दो या तीन चीज को समझ लेते हैं भाजपा की प्रवक्ता यहां कहते हैं कि दीश को तोड़ने की साल दिश्ट के मान लिए कि दीश को टुकड़े करना चातके हैं और यह बात मानने प्रधान मंत्रील चीने वी कही कि अब आप सोचे ऑ चित्र जी और मैं आपके दर्षक को के विवेथ पे चोड़ हूं कि मानने प्रधान मंत्र हो मानते कि दीश के सबसे कोई व्यक्ति एक कॉलेज का बच्चा जो उधारी पर खाना खाता है उधारी चुकाने को मुश्किल होती है वह देश को तोड़ रहा है और यह लोग आज तक उसको प्रोसेक्यूट नहीं कर पाए अच्छा खुद ही कहते हैं कि प्रोसेक्यूशन की जो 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 इजाज़त ह सब्सक्राइब करता हूँ मैं आप जानते हैं आप या तो उनका फ्रेडर दाउन कीजिए या तो आप बोजे बोलेगा तो आपको रोकना होगा क्यों को एक्स पोस करने वाले तो प्लीज आप इंको रोकिए हम उनके बीच में नहीं बोलते हैं मैं दो ये तीन चीज़ के नहीं अगर आप दुनिया के ताकत वर लोग है इतने आप ताकत वर रोग हैं तो एक लड़का जो उधारी पर कैंटीन में खाना खाता है उसको उस देश को तोड़ने की साधिश बना रहा है अंतर राश्य ग्रूप्स के साथ आप आज तक उसक प्रत्थम इंवेस्टिगेटिंग एजनसी आतरकवाद के खिलाव कि देश को तोड़ने की साधिश है उन्होंने आरोप लगाया कि माननिया प्रदान मंतरी को मारने की साधिश गौतम नवलखा ने ये इमेल निकला आज वो सारे केसे उन्होंने विड्रॉय किये और जो इ उन्होंने इलक्टरोल बॉंस का चंदा का धंदा सारे उन लोगों से लेते है जो सारे गड़क कामूं में लिप्थ है चाहे बीफ बीप बीचने वाले हो चाहे वो प्रॉड हो चाहे वो इनके हिसाब से जो लोग मनी लूडर करते हैं ने उसका जबाब नहीं दिया बिहार के बाहर लाने की क्या जूरत थी कनहिया कुमार को उन्होंने पूरी ताकत जोंकर रखी भी थी बीते पांच सालों में मैंने खुद बेकुस सराय में उनको चुनाव लड़ते हुए देखा है भले ही वो हार गय थे गिरा सिंग वहां के कदावर मंतरी हैं उन्होंने जीत हासल किती और बहुत बड़े मार्जिन के साथ जीत हासल की थी लेकिन पूरी ताकत जोगी आंत में पता चला की दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं फिर आप उनको दिल्ली लेकर आए इसका जवाब आपने नही अगर मैं आपको पूछों के चित्रा जी आपका शो पाच बजे का नंबर वान शो है आप क्यों स्टूडियों से नहीं करें क्या है मत्रूरा गए बहा आज तब की स्ट्रा जी की स्ट्राइजी आपको जैसे करना आप करोगे शो यह को तर्क होता है कि भाजपा कहेगी कि क कि स्ट्राइजी क्या है कि वाले का टाइम वेस्ट कर रहे है अड़त साल का जो यह बालत है अरवंद वाजपेजी की बारी है अरवंद वाजपेजी की बारी है दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़ए से हमारा शो नंबर वन है लेकिन चुनाफ के वक्त वोटर बेगुसराय का आकर दिल्ली में वोट नहीं डालेगा और दिल्ली का वोटर बेगुसराय में नहीं डालेगा इस वज़ए से यह सवाला आपके पा कि हमें कोई अत्राज नहीं है कोई अत्राज बिल्कुल नहीं है लेकिन अत्राज देश की जनता को दिल्ली की जनता को है दिल्ली की जनता यह जानेगी कि इस आदमी का इत्यास क्या है यह आदमी का वो टुकड़े टुकड़े गैंग वाला जेन्यू में जो क्रिमिनल के एक् जिन्दगी वर ये सक्स कांग्रेस को गाली देते रहें आज कांग्रेस के पाले में खड़े हो गए और ऐसी सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा ये देश की जन्ता को गुमरान नहीं कर सकते हैं करेंगे लाल कि क्या बैकराउंड है लेफटिस्ट रहें ना पूरी सकते हैं इसलिए तो मिल गए ने कांग्रेस और आप और दोनों को लोग हैं कांग्रेस की गर्दन तक ये ब्रस्टा चार में डूबे हुए हैं इनके सीर्ट सेनेता अभी भी वेल पे हैं और यही हाल आप वालों का हो गया है इनके मुक्यमत्री भी जेल में हैं सतंदर जैन भी जेल में हैं पंजाम में तीन चार मिनिस्टर जेल में हैं क्या बोलेंगे चुनाओं में देश की जनता को ये ज्यादा देर अब मूर्ख नहीं बना पाएंगे गुम्रा नहीं कर पाएंगे ये बात तैय है और इसलिए मनोस्तिवारी जी जो काम की है और खाली जानता कि साहेशना चेयरा मंपझी त्माद पीजानी सी मू anti Dobसी ही दो काम को दिल्ली है देशक्य जन्ता भी देख रह एक्या यह हाच बात जें गैसे झबात रें कि पताना पड़ाइब की जन्ता को मंध कोई अतार्ज कर रहा है राहूल को लए राहूल तो छोड़े बाग गए वाइनाड में ठीक है तो बात उन्हें की नहीं तो आप लोगों को ऐसा देखे जेडियू की नेताओं की ओर से ठीक है सवाल यह पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादव के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रसाद्यादव इस वजब से बिहार से बाहर भेग जा दिया गया है इसमें रत्ति भर में सचाई है क्या या आप लोग कि वल महाल बनाने के लिए लिए मोधी जी कहते हैं यह पुत जैसे लोग आ गए तो कहीं तेजस्वी जो साइट एजूकेशन उनकी सबको मालूम है कहीं वह एजूकेशन में कंपीट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे कहीं ब्यार की जंता के विश्वास उनकी तरफ चला गया तो क्या होगा लेकिन यह भूल जाते हैं कि चराग पासव लालू साथ यादव नहीं चाहते हैं कि तेजस्वी यादव कि चवी कमजोर हो इसलिए कनहया कुमार उभरते वे लीडर उनको बाहर कट दिया गया शाज़े इसके बाद में फौर अच्छा बोलीजे दस सेकिंद बोलीजे शाज़े मैं देखिए आपको मैं ब्रेकिंग न जिन्दा हैं भारत की बरबादी तक जंग चलेगी जंग चलेगी भारत के तुकडे तुकडे होंगे इन्शालला इन्शालला तो ये नारे लगेंगे मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई टक्कर होगी तो आप समझ जाएएगा और कनहिया जी ने ना तो शक्स करता है वो है और ये नारे होंगे कॉंग्रेस और आम आदनी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासिस्पद है और एक बर फिर से कॉंग्रेस दिखा रही है साफ तौर से कि क्या उसका चरित्र है क्या कितनी सनातन विरोधी कि बारे में हम सब जानते ही हैं सित्रा जी मैं उत्तर देंगों चीक है मुझे लगता है इस पर तैसे जी आप जवाब दे दीजे बोलिए बोलिए मैं इस पहले इस पर जवाब देता हूं तीन चास चीज शाजिया ने कई एक के कॉंग्रेस और आम आपनी पार्टी विरोधी में दुवारा से लाओ बीफ कंपनी से चंदा इन लोगों ने चंदा का धना किया बीफ कंपनी से धाइसो करोड रुपे यह कह रहे हैं हिंदु विरोधी राजीश वाई को और मुझे यह लोग कह रहें इनसे मैं सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बार नारे लगे घविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरी दीश लिखिला यह भाजपा की ऑफिशल प्रवक्ता ने आज तक के मंच पेका है अब चित्रा जी मैं आपसे अगर करता हो हाँ चोड़ते बिननती करता हो राजीश भाई आप भी मेरे साथ चुलिए अगर चित्रा जी आज तक की इंडिया तुड़े की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट थी जो नारे लगाए गए थे बाहर से थे और फॉरेंसिक जाज गलत थी आज तक की जाज थी यह कोट में भी साविट हुई गलत नहीं यह रिपोर्ट गलत निकली यह जो नारे निकले उसके बावचूद आज तक के मंच पे आके दो पुलिटिकल राश्ट्रिय पार्टी के बार में भाजपा के प्रवक्ता इस तरह के जूट कह रहे है चित्रा जी क्या इस पर अब्जेक्शन होना चाहिए या नहीं होना जी मैं आपसे कहता हूं चित्रा जी आपको और आज तक को यह लगता है कि कॉंग्रस और आम आदमी पार्टी इस तरह के नारे लगाए जो पार्टी इसलिए गही और एक फूचर करने के लिए यह तरकी बात ही yourself एक शोगिंद्स पर जी सब्सक्राज करें बाजपई जी ने बाजपई जी ने तर्क दिये उस तर्क से या चित्रा जी इसे नहीं होता ने डिबेट चित्रा जी अगर लाइब डिवेट में आप चार बार ये कहेंगे कि मैं छोड़कर चला जाओंगा छोड़कर चला जाओंगा तो सार में पकड़की तो बैठी नहीं आप छोड़कर जा सकते हैं विलकुल आप नहीं बैठेकर जाओंगा जब हम डिबेट का हिस्सा होते हैं तो एक दूसरे के बीच में क्रॉप करते हैं अगर हम रैली में स्पीच दे रहे होते हैं तो वहाँ पर वन वे कम्मिकेशन होता है आप भी जानते हैं इस बात को आप इतने सीज़ाने की जुरत नहीं है एनिवे मैं नहीं चाहूंगे आप छोड़कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाजय उसके बाद सच ना जाए अगर हमें कोई जेनुएन बात पर रोके मैं इस चीज़ को मानता हूं यह रोकते था कि हमारी बात ना जाए इनकी स्ट्राटिजिया में एक्स्पोज करना है लेकिन अपनी बात समाप करना जाता हूं बाचपई जी ने कुछ बुद्ध्य उठा है उन मुद् पाटी देश के तोड़ने के नारे लगाने वाले और भाजपा के राश्ट्र प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे इस पे मुझे सक्ट ऑब्जेक्शन है चित्रा जी और यह जाइज है आप किस बात के आधार पर यह कह रहे हो तो इस पर मुझे ऑप्जेक्शन है चित् चारी हूँ कि देखे इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाइदा हाई कौर्ड में पेंडिंग है इन्होंने भी भी क्या क्या कि प्रोसीक्यूट नहीं हुआ ना तो हमारी एजिंसी है और यह तो इनका दावा है और यह तो इनका ज सब नारे लगा रहे थे तो वह वहाँ पे मौझूद नहीं थे और उन्होंने इसके साथ समर्थन नहीं किया बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम होगना इसकर आया है नहीं उसके लिए कभी माफी मांगी है तो क्यों नहीं हम मानें कि आप फिसमें वह नारे नहीं करेंगे आपकी सोच है यह पुरी तरह से दर्शाती है कि जो इंसान इस तरह के भाशन करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और उम्मीदवार बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे यह कि नहीं करहिए कुमार तो पार्टी ने और आपने उसको सुविकारा है यह देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो सबसे भद्दे और गंदे नारे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी नहीं मांगी गई एक एक इनसान जाएगा करेया कुमार की रैली में और यह पूछेगा कि इतने शर्मिंदा भाई तुम हमारे सुप्रीम कोड को लेकर बताओ देश की बरबादी की मनोकावना करते हो ना इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की समृतियों राजेश गुपता जी आपके पास आते वे अब बीजेपी इस परसेप्चन को बहुत बड़े और मेरे सवाल ये भी राजिश गुपता जी देखे आप में और कॉंग्रिस पार्टी में सीटों का ताल मेल हो गया अब सबकुछ बड़ा गुड़ गुड़ होकर आप लोग चुनावी मैदान में जा रहे हैं लेकिन पर दो चुनाव की नतीजे अगर हम आप देखें तो 2019 के लिहाज से देखे तो देखे चित्रा जी हर चुनाव एक अलग चुनाव होता है 2014 का जो चुनाव था वो कॉंग्रिस की एंटी इंकमन्सी था और लोगों को सपने दिखाए गए बादल बेचे गए कि हम आ जाएंगे तो सब कुछ बर देंगे दुनिया बदल देंगे 2019 के चुनाव में पुलवावा के उपर खेला गया सेनाव के उपर वोट मांग लिया गया इस वार वो वाला चुनाव नहीं है देखे कैसे लोगों को उकसाते हैं कि टू नीशन थेरियू की बात करने वाले लोग और शाजयादी कहरें कि सनातर के खिलाफ है अरे मैं कौन सनातर के खिलाफ है नुजया बड़ा अचमबा होता है जो लोग सनातर को मानते ही नहीं सनातर की बात करने लगते हैं मेरी एक रिक्वेस्ट है आप से आईए मैं तो दो बार का विदाए कूं मैं तो जमीन पर चलता हूँ आप जमीन पर आईए मेरे साथ में घूम यह मैं शाद्याजी को भी लेकर चलूँगा चित्रा जी बी चले जा लोग कह रहे हैं जरा सुनिय लोग क्या करें लोग कितने खिलाफ हैं और मेरी एक बात को समझिए कि आप बैटके कहते हैं कि लोग जाके राश्टरबाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुक्डे तुक्डे गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं किसी तरह से भी काटे की टकर है और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगु सराय में हमने देखा क्या जलबा था कर नहीं या बाई साब का अब ये वही जलबा यहां पे बिखेरेंगे दर दर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते हैं लेकि जिस तरह से राहुल गांधी बाकाइदा जर्मिनी जाकर इंग्लेंड जाकर भारत का आप मान करते हैं तिरसकार करते हैं एक एक संस्थान का मजाक उडाते हैं जिस तरह से मनी शंकर रियर जाते हैं रशलमान खुरुची जाते हैं पाकिस्तान से भीक मांगते हैं कि भई हम कार हो चाहे इलेक्शन कमिशन हो चाहे सुप्रीम कॉर्ट हो हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं उसके सरगना उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है राश्टरवादी ही नहीं ऐसे लोगों को जो कर्मट इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही अफस कर लेती हो राजेशी सीधे आपके पास आते हुए अब बार बार करने हैं अकुमार के ओपर टुकड़े टुकड़े गैंक कहकर ये लोग बार कर रहे हैं अब सब्सक्राइब के साथ आमाद्भी पार्टी और कॉंग्रिस पार्टी खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आप लेकिन शराब सरगना, शीश महल, संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नहीं जिन चीजों से ट्रैक टिकेट ब्लै किया हरे एक के ओपर एक ब्रांडिंग करनी है तुकड़े तुकड़े गैंग अरे भाई अगर ऐधी कोई बात है उसमें कोई सच्चाई है तो आपके पास म आप क्यों नहीं कोई कारवाई कर पाया आस तक बेवज़े ऐसे ही शोर मचाते रहोगे कि आपको नियाले पर भरूसा नहीं है वैसे मुझे पता नहीं है क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नियाले ने एक आदेश पारित करा कि दिल्ली को पावर है ट्रांस पर पोस्टि बीकंडिक करने की बात करता है तो तो नहीं ले पाए यह जूत बोलते हैं यह ब्लैंडिंग है तरफ लोगों के मन में बास को डालने की देश को असली बातने का काम केश सौच है कड़ी अपने रही यह बाटते सर्फ जीतने के लिए शालच जी आप जब आप देंड़े और दीजी, इसके बाद बाकिwriting वामानुट पास ही। और इनकी तो आगाज हुआ था ना, अस्वरात से इनका अंजाम देखा अपने क्या हो गया शराब पर, और यही इनकी कहानी है जाड़ू से दारू तक की और उनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त, क्या उनको पता है क्या फह पता है कि मनी से सोटिया भी पही न क्येली तक्नीम बोपा जेशानी है तो किस दुन्या में भाईसाлет है? आप किस दुनिया में रह रहे हैं भाई साब थोड़ा अगबार पढ़ लिया है अपने नेताओं के बारे में थोड़ा संग्यान ले लिजे ना कहा हैं आपके सीम पता तो करा लिए जी थोड़ा बहुत अच्छा रहेगा आपके लिए और आपको याद है आपने क्या कहा था पहले तापे बड़ी दोस्ते की करिया कुमार से करिया कुमार के खिलाफ अदालत में जाने के लिए और बाकादा केस करने के लिए इन्हों ने मन्जूरी दी थी भूल जाते हैं भाई साब हम लों को याद रहता है ठीक है हाँ बोले राजी जी मैं जवाब दू और नयायले रहत नहीं दे रहा है ना मुख्यमंद्री को चित्रा जी बिल्कुल ठीक कहा कि हमने हमने मंदूरी दी थी हम तो हम तो कह रहे हैं अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो ना तो आपके एजन्सिस क्या कर रही है शाध्यादी ने कहा कि मैं अपने मैं अकबार नहीं पढ़ता है शाध्यादी में बहुत अच्छी तरीके से पढ़ता हूं अब कोई आदमी देश के खिलाब बोल रहा है ट्राइल पैंडिंग चलता रहा अर्विन केजरिवाल जी को तो आपने प्यामें एक्टिमें बंद कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आदमी तुक्डे तुक्डे की बात कर रहा था उसमें ट्राइल पैंडिंग है यह इतना लेट क्यों हो गया तो कि इसको लेट करा गया क्योंकि आप जाने तो कुछ ही नहीं और यूपी एक नेगिटिव ब्रेंडिंग करो और जलाते हैं तुक्डे पर रहते हैं मुद्दे पर रहते हैं प्लीज तैसीन पुनावाला जी कॉंग्रेस पार्टी राष्ट्रिया पार्टी है लेकिन क्या उसको आर जेडी की पिछलगू पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में यह आरूप बीजेपी वाले लगा रहे हैं यह कहते हुए कि बेगुसराय से पिछली बार चुनाव लड़े हार गए दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब में साफ कह दिया कि यह बिहार में नहीं रहेंगे इनको बाहर भेजिए इस वज़े से कनिया कुमार को बिहार से बाहर का टेकर देना पड़ा है क्या मजबूरी बन गई है कॉंग्रूस पार्टी की तैसीन पुनावाला जी दो या तीन चीज को समझ लेते में किसी कॉलेज बच्चे के बारे में फ्रधान मंतर जी ने भी कई अब आप सोचे चितर जी और मैं आपकी दर्शकों के विवेक पे ये चोड़ता हूँ, कि मानने ये प्रधान मंत्री और ग्रह मंत्री मानते हैं कि देश के सबसे ताकत वर दुनिया के सबसे ताकत वर लोगे, रश्य और यूक्रीन के युद रुकाने वाली इंदोग है, आज तक उसको प्रोसिक्यूट नहीं कर पाएं, अच्छा खुद ही कहते हैं कि प्रोसिक्यूशन की जो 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 इजाज़त है, वो आम आद्मी पार्टी की सदकार, एची साल जी मैं ऐसे डिबेट नहीं करता हूँ, मैं आप जानते हैं, आप या तो उनका फेडर दाउ किजिए या ताप मोजे बोलेगा, चीक है, जिदर जी मैं एक चीज़ आपके शो में कहना चाहता हूँ, मैं नोटिस के राजी जी बोल रहे थे, मैं बाज़पा इसलिए बीच में बोलती है, तो आपको इनको रोकना होगा, क्योंगे हम एक्स पोस करने वाले हैं, तो प्ल खाना खाता है, उसको देश को तोड़ने की साधिश बना रहा है, अंतराश्यों ग्रूप्स के साथ, आप आज तक उसको प्रोसिक्यूट नहीं कर पाएं, आज तक को जेल में नहीं है, अच्छा देखे, मैं आपको दूसरा एक उधारन देता, गौतम नवलका, आप ही के आप ही कि आज तक पे मैं आता था, NIA, देश की सबसे प्रथम इंवेस्टिगेटिटिंग एजनसी आतकवाद के खिला, क्योंकि देश को तोड़ने की साधिश है, उन्होंने आरोप लगाया कि माननिया प्रदान मंतरी को मारने की साधिश गौतम नवलका ने, ये इमेल नि सारे उन लोगों से लेते हैं, जो सारे गलत कामों में लिप थे, चाहे बीफ बेशने वाले हो, चाहे वो फ्रॉड हो, चाहे वो इनके हिसाब से जो लोग मनी लॉंडर करते हैं, उनसे पैसे लेते, ये लोग देश को बचाएगे, चलो मैं मान दिया कोई अच्छी पार्ट कनहिया कुमार को उन्होंने पूरी ताकत जोग कर रखी वी थी, बीते पांच सालों में, मैंने खुद बेकुस सराय में उनको चुनाव लड़ते हुए देखा है, भले ही वो हार गय थे, गिर्रा सिंग वहां के कद्दावर मंतरी हैं, उन्होंने जीत हासल की थे, और बहु आपके तुरा की पावन धरती है, अगर मैं आपको पूछू के चित्रा जी आपका शो पाज बजे का नंबर वंच होए आप कि स्टूडियो से नहीं करी का है मतुरा गी? बहिता आज सब की स्ट्राइजी है चित्राजी की स्ट्राइजी है। ठीक है ठीक है अर्विंद वाजपेज इसे बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उधारन देकर इसलिए फस गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूँ दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़े से हमारा शो नंबर वन है लेकि वहां से मन वहां से उतारे आप लोगों को क्या दिक्कत हो जाती है उनके नेता हैं जहां से उनको लगेगा चुनाव जीतने के सिती बनेगी वहां से उतर जाएंगे मैदान में कि हमें कोई अत्राज नहीं है कोई अत्राज बिल्कुल नहीं है लेकिन अत्राज देश की जनता को दिल्ली की जनता को भूल गए खालिद को आज तक जवान पे नाम नहीं आए कि खालिद की बेल क्यों नहीं हो इसे लोगों को क्या वोट मिलेगा और जिंदिगे बर यह सक्स कांग्रेस को गाली देते रहे आज कांग्रेस के पाले में कड़े हो गए ऐसी सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा यह देश की जनता को गुमराण नहीं कर सकते हैं करेंगे लाल कि क्या बैकराउंड है लेफ्टिस्ट रहे ना पूरी जिंदिगी कांग्रेस को गाली देते रहे कि नहीं देते रहे सबसे ज़्यादा अगर मुखर कोई होता था तो यह लेफ्ट वाली लोग होते थे आज यह ब हाल आपवलों का हो गया इनके मुक्यमत्री भी जेल में हैं सुचोजय अधाब भी जेल में हैं सतंदर जेल में हैं पंजाब में तीन चार मिनिस्टर जेल में क्या बोलेंगे चुनाओं में देश की जनता को यह ज़्यादा देर अब मूर्ख नहीं बना पाएंगे गुमरा कि अधिनियों के नेता को यह सवाल यह पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादब के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना चाहते हैं लालू प्रसाद्यादव इस विज़र से बाहर भेग दिया गया है इसमें रत्ति भर भी सचाई है कि या आप लोग की वल महौल बनाने के लिए इसलिए कि इसलिए मोदी जी कहते हैं ने ये पुत्रमो वाले लोग हैं लालू जी का पुत्रमो मह भी बोल रहा हैं ना ये बात तो सही है कि कनयया वाकपुटता में तेजस्षी से बहुत आ गए और यह बात भी सही है कि उनके पिता श्री को डर लगता है कि अगर कनगिया जैसे लोग आ गए तो कहीं तेजस्वी जो साइद एजुकेशन उनकी सबको मालूम है कहीं वह एजुकेशन में कंपीट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे कहीं ब्यार की जंता के विश्वास उनकी सब्सक्राइब चला गया तो क्या होगा लेकिन यह भूल जाते हैं कि चिराग पासवन भी ब्यार में हैं वह भी उनीका भी कद्व है जो इन लोगों का है उनसे उंचा है और ब्यार की जो भविश्य है वह चिराग पासवन में भी दिखता है लालू यादब किसको लालू तसाथ यादब नहीं चाहते हैं कि तेजस्पी यादब कि छवी कमजोर हो इसलिए कनहया कुमार उभरते वे लीडर उनको बाहर कर दिया गया शाज़े इसके बाद में फौर अच्छा बोलीजे दस सेकिंड बोलीजे शाज़े देखिए आपको मैं ब्रेकिंग न्य भारत की बरबादी तक जंग चलेगी जंग चलेगी भारत के तुकडे तुकडे होंगे इन्शालला इन्शालला तो ये नारे लगेंगे मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई टकर होगी तो आप समझ जाएएगा और कनहया जी ने ना तो कभी इसके लिए माफी मांगी है इसके रावा अगर मैं आपको पता दू जो उनकी ट्वीट से हैं अगर मैं शादी करूंगा तो अपनी बीवी से कहूंगा कि अपना जो है अपना नाम कर दो भारत माता की जै सोचिए ये किस तरह की बाते जो शक्स करता है वो है और ये नारे होंगे कॉंग् दिखा रही है साफ तोर से कि क्या उसका क्या चरितर है क्या कितने विरोधी सनातन विरोधी हिंदू विरोधी देश विरोधी है वो पूरी तरह से और यह उन्होंने आप सबूत भी दे दिया कनया जी का कैंडिटेशर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी पार्टी के बारे में तुम सब जानते ही हैं तित्रा जी मैं उतर देड़ू मुझे लगता है इस पर तैसी जी आप जवाब दे दीजे बोलिए बोलिए मैं इस पहले इस पर जवाब देता हूं तीन चास चीज शाजिया ने कई एक के क इंसे में सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बार नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरी दीश लिखिला ये भाजपा की ऑफिशल प्रवक्ता ने आज तक के मंच पे काये अब चित्रा जी मैं आपसे अगर करता हो हाट जोड़ते बिन चित्रा जी प्लीज उनकी बात हो जाए और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट थी कि वो जो नारे लगाए गए थे ये बाहर से थे वो और्डियो फॉरेंसिक जाज गलत थी आज तक की जाज थी ये कोट में भी साबित हुई गलत नहीं ये ये रिपोर्ट गलत निकली ये जो नारे निकले उसके बावचूद आज तक के मंच पे आके दो पुलिटिकल अज तक को ये लगता है कि कॉंग्रस और आम आदमी पार्टी इस तरह के नारे लगाए कि जो भाजपा कह दिए और ये फूचर में लगाए कि करने के लिए ये किस तरह की बात ही हो रहे है शो के अंदर आप तर्कों पे इसका विरूट किजिए बाच्पई जी ने आपके पाजपई जी ने तर्क दिये उस तर्क से या चित्रा जी इसे नहीं होता ने डिवेट चित्रा जी मैं नहीं इसे बेट करता हूँ अगर आप नहीं ने अगर कहीं लगेगा तो वो इंटरप करेंगी रहा ठीक है ओके अब तैसे आपने देदी है कि मैं छोड़ देता लाइव डिवेट में आप चार बार ये कहेंगे कि मैं छोड़ कर चला जाँगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नहीं हूँ आप छोड़ कर जा सकते हैं रहां प्र पर में चाहने की जुरबत भाइंप चोड़ दो कि मैं आपका खराब नहीं करना चाता हूँ, मैं आपके खिलाफ नहीं, अपने लेके तो, मैं ऐसे नहीं करता हूँ, यह मेरी शर्थ है, डिबेट आने के पहला है, और यह परपस्वली बाचपा वाले करते हैं, यह इसलिए करते हैं कि एक हमारा फ्लोट उट जा चीज़ पर मैं डिबेट करने को त्यार हूँ, वो अच्छी डिबेट है, यहां आकर कहना हाइपोटेटिकली दो राष्ट्र पार्टी देश के तोड़ने के नारे लगाने वाले चिनुप के दार्मया, और भाजपा के राष्ट्र प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे कैने डिबेट करें आधर्वक हैं, इसपर मुझे सब्सक्राइब चितराजी और आप किस बात पर आधार है। इस पर मुझे आप एक्षे ने तो जाहिर है कोर्ट सिस्पे तैय करता है और सारे की सारा फ्रूफ सब के सामने दिया गया है ऐसा कोई भी क्लीन चिट नहीं दिया गया है कनिया कुमार को कि उन्होंने उसवख जा उमर फाली यह सब नारे लगा रहे थे तो वहाँ पे मौजूद नी थे और उन्होंने इसके साथ समर्थन नहीं किया बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम मौगना इसकर आया है नाहीं उसके लिए कभी माफी मांगी है तो क्यूं नहीं हम मानें कि आफिस्फ में नारे नहीं आपकी सोच है यह पुरी तरह से दर्शाती है कि जो इंसान इस तरह के भाशन ऑगनाईज करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और उम्मीदबार बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे यह कि नहीं करनेया कुमार तो देश जोडने वाले लोगों में से है भारत जोडो यातरा में जो लोग मौजूत होते हैं कि उनमें से एक है भारत तोडो यातरा का में एहम भूमिका निभाने वाला कनेया कुमार उसको प्रतीक बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने और आपने उसको सुभीकारा है यह जाएगा कितने शर्मिंदा भाई तुम हमारे सुप्रीम कोट को लेकर बताओ देश की बरबादी की मनोकावना करते हो ना इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की समृति हो दो लोगों आपके पास आते वे अब बीजेपी इस परसेप्चन को बहुत बड़े पैमाने पर लेकर जा रही है और मेरे सवाल ये भी है राजिश गुपता जी देखे आप में और कॉंग्रिस पार्टी में सीटों का ताल मेल हो गया अब सब कुछ बड़ा गुड़ गुड़ होकर आप लोग चुनावी मैदान में जा रहे हैं तो क्या कर लेंगे आप मनुश्तिवारी जी का वोट प्रतिशत में तो दोनों मिल कर भी उनका कुछ भी बिगारते वे दिखाई नहीं दे रहे हैं अगर 2019 के लिहाज से देखे तो 2019 के चुनाव में पुलवावा के ऊपर खेला गया सेनाव के ऊपर वोट मांग लिया गया इस बार वो वाला चुनाव नहीं है दिखे कैसे लोगों को उकसाते हैं कि टू निशन थेरियू की बात करने वाले लोग और शाजिया भी कहरे हैं कि सनातर के खिलाफ है अरे मैं कौन सनातर के खिलाफ है नवजया बड़ा अचमबा होता है जो लोग सनातर को मानते ही नहीं वो सनातर की बात करने लगते हैं लोग जाके राश्टवाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुक्डे तुक्डे गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नह कि बेगु सराय में हमने देखा क्या जलवा था करहिया भाई साथ का अब यह वही जलवा यहां पे बिखेरेंगे दर दर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते हैं लेकिन सब जानते हैं कि तुक्डे तुक्डे गैंग भारत को तोड वाले जो लोग हैं जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है यह उसे और इस बार फिर से कॉंग्रेस से साबित कर दिया है कि जिस तरह से राहुल गांधी बाकाइदा जर्मिनी जाकर इंग्लेंड जाकर भारत का अपमान करते हैं तिरसकार करते हैं एक एक संस्थान का मज़ाक उ सर्जिकल स्ट्राइक हो चाहे जितने भी सुप्रीम कॉर्ट हो और इलेक्शन कमिशन हो आप देख रहे हैं कि चाहे आर्मी हो चाहे सरकार हो चाहे इलेक्शन कमिशन हो चाहे सुप्रीम कॉर्ट हो हमेशा सिर्फ देश को विभाजन करने वाली जो ताकते हैं उसके सरगना उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है राश्टरवादी ही नहीं ऐसे लोगों को जो कर्मट इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही अफसोस की बात है कि कॉंग्रेस ने इस बात के तदीक कर लिया है और मान लिया है कि वाकई में वो शेहनशाय आजम है तुक्डे तुक्डे गैंक कहकर ये लोग बार कर रहे हैं सनावादी पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं हो जाएगा राजेश जी देखिए चित्रा जी भाजपा का ये काम है कि वो एक ब्रांडिंग करने की कोशिश करती है अर्विन केद्रिवाल जी पे कोई नाम नहीं किसी चार्ट शीट में नाम नहीं एफ़ाईर में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना शीश महल संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नह किया हरे एक के ओपर एक ब्रांडिंग करनी है तुकडे तुकडे गैंग अरे भाई अगर ऐसी कोई बात है उसमें कोई सच्चाई है तो आपके पास में सारी एजनसीज है आप इस देश में एजनसीज को 49 पार्टियों के इलावा जिसके साथ आपका गढ़बंदन है उन मुझे पता नहीं है क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नयाले ने एक आदेश पारित करा कि दिल्ली को पावर है ट्रांट पर पुस्टिंग की वो भी आपने संसेट में छीन लिया तो ये सिरफ ब्रैंडिंग करते हैं लोगों के मनों में कुछ बात को जानते हैं अगर कि कि इतनी जुरत हुई इस देश में इतनी हिम्मत हुई कि वो भारत को भारत को तुकड़े-टुकड़े करने की बात करता है तो इसके खिलाफ ये एक्शन नहीं ले पाए ये जूट बोलते हैं ये ब्रैंडिंग है सिर्फ लोगों के मन में बात को डालने की देश को असली की बातने का काम केस सोच केंगे ऑपने लोगों केरा रिये बात केंगे पर दूब इसके बात नहीं जिस देए कि बल्कुल जल्ब केकि इस पिंडिंग ए बिलकुल जल्दी से चित्रा जी क charity कानया कुमार के खिलाफ केस अभी केंडिंग है दूसरी बात भाई साब जो बोल रहते हैं शायद जानते नहीं कि ब्रैंडिंग एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये थे जिन लोगों को चोर कहने वाले कटर बेईमान वाले कहने वाले वही लोग इनकी मदद में हैं और ये वो है जो कटर बेईमान है और इनका तो आगाज हुआ था ना असवराद से इनका अंजाम देखा अपने क्या हो गया शराब पर और यही इनका कहानी है जाडू से दारू तक की और इनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त क्या उनको पता है कि मनी से सोडिया भी अभी इनको तो बेली तक्मी मिली, देड़ साल से जेल में हैं, अर्विन केशिवाल की हिरासत और बढ़ा दी गई है, के कविता जी को भी हिरासत में ले लिया गया है, सतेंद्र जेहन तो बहुत दिनों से अपने बाकाइदा मसाज करवा रहे हैं जेल में, तो अलगी कहानी है, तो किस द कनिया कुमार के खिलाफ अदालत में जाने के लिए और बाफादा केस करने के लिए इन्होंने मनजूरी दी थी, भूल जाते हैं भाई साब, हम लों को याद रहता है, ठीक है, हाँ, बोले राजी जी, मैं जवाब दूँ, और न्यायले राहत नहीं दे रहा है ना, मुख्य चित्रा जी बिल्कुल ठीक कहा, कि हमने, हमने मन्दूरी दी थी, हम तो, हम तो कह रहे हैं, अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो ना, तो आपके एजन्सी क्या कर रही है, शाध्यादी ने कहा कि मैं अपने, मैं अकबार नहीं पढ़ता है, शाध्यादी मैं बहुत आती थी, मैं आपको भी देखता था, आपका भी बड़ा सभान करता था, आपकर था हूँ, लेकिन आपको एक रिक्स्वेक्ट करूबा, और आपको रिक्स्वेक्ट फुली एक बात पुछना चाहता हूँ, जिजिस सुप्रीम कोट ने हमको पावर दी इनली के अंदर, वो आदमी देश के खिलाब बोल रहा है, ट्राइल पेंडिंग चलता रहा, आरविन केजरिवाल जी को तो आपने प्या में एक्टिमें बंद कर दिया, इतनी क्या जल्दी थी, और जो आदमी तुक्डे तुक्डे की बात कर रहा था, उसमें ट्राइल पेंडिंग है, यह इतन पर रहते हैं, तैसीन कुनावाला जी, कॉंग्रिस पार्टी राष्ट्रिय पार्टी है, लेकिन क्या उसको आरजेडी की पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है, बिहार में यह आरूप बीजेपी वाले लगा रहे हैं, यह कहते हुए कि बेगुसराय से पिछली बार चुनाव लड़े, हार गए, दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे, लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब में साफ कह दिया, कि यह बिहार में नहीं रहेंगे, इनको बाहर भेजिए, इस वज़ज़ से कनिया कुमार को बिहार से बाहर का टेकर देना पड़ा है क्या, मजबूरी बन गई है कॉंग्रूस पार्टी की, तैसीन पुनावाला जी, तैंकिए चितरा जी, आपके शो में मुझे शिर्कत कने का मौका में ला, दो या तीन चीज़ को समझ लेते, मैं किसी कॉलेज बच्चे के बारे में, क्यों बड़ा न मंत्री जी ने भी कही, अब आप सोचे चितर जी, और मैं आपके दर्शकों के विवेक पे ये चोड़ता हूँ, कि मानन ये प्रतान मंत्री और ग्रह मंत्री मानते हैं, कि देश के सबसे ताकत वर दुनिया के सबसे ताकत वर लोग है, रश्य और युक्रीन के युद रुक मैं आप जानते हैं, आप या तो उनका ट्रेडर दाउन कीजिए या तो आप बोजे बोलेगा, जिसर जी पात हो जाएं उसके बाद बूलेगा, जिसर जी मैं एक चीज़ आपके शो में कहना चाहता हूँ, मैंने नोटिस किया राजी जी बोल रहे थे, भाजपा इसलिए ब सब्सक्राइब का लुका से, तो एक लड़का जो उधारी पे कैंटीन में खाना खाता है, उसको देश को तोड़ने की साधिश बना रहा है, अंतर राश्यों ग्रूप्स के साथ, आप आज तक उसको प्रॉसेक्ट नहीं कर पाएं, आज तक को जेल में नहीं है, अच्छा देखे, मैं आपको दूसरा एक उदारन देता है, गौतम नवलखा, आपी के आज तक पे मैं आता था, एनाए, डेश की सबसे प्रत्थम इंवेस्टिगेटिटिंग एजनसी आतरकवाद के खिला, क्योंकि देश को तोड़ने की साधिश है, उन्होंने आरोप लगाया कि मा मेरे प्रधान मंतरी को मारे, यह कैसे लोग है, अरे यह ऐसे लोग है चितरा जी, जो इलेक्ट्रोल बॉंस का चंदा का धंदा, सारे उन लोगों से लेते है, जो सारे गलत कामों में लिख थे, चाहे बीफ बेशने वाले हो, चाहे वो प्रॉड हो, चाहे वो इनके हिसाब स जो लोग मनी लोटे करते हैं, उनसे पैसे लेते, इन लोग यह लोग देश को बचाएगे, चलो मैं मान दिया कोई अच्छी पार्टी देश को बचाना चाहती, वो कनहिया के ओपर को आरोफ लगा दी बात, आपने जो सवाल पूछा था, तहसीम पुनावाले जी, आपने उसका जवाब नहीं दिया, बिहार के बाहर लाने की क्या जूरत थी कनहिया कुमार को उन्होंने पूरी ताकट जोग कर रखी भी थी, बीते पांच सालों में, मैंने खुद बेकुस सराय में उनको चुनाव लड़ते हुए देखा है, भले ही वो हार गय थे, गिरा सिंग मह के कदावर मंतरी हैं, उन्होंने जीत हासल की थी और बहुत बड़े मार्जिन के साथ जीत हासल की थी, लेकिन पांच सालों दक लगातार करने हैं, कुमार ने बिहार में पूरी ताकट जोगी आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं, फिर आप उ के अधारन से देता हूं को आपके उदारन से. परसली जी अअधार जी बहुत बहुत बढ़ा की पांधतित के. अगर मैं आपको पूछू कि चित्रा जी आपका शोव पांच बजे का नंबर वन श व है, आपक्यू स्टूडियों से नहीं करें, क्या है मत्रूरा गगी आज तो आपने अब पिखाए माना अपने अब अब लिए अब लिए कि बारी है अर्वंद बाजपेजी की बारी है प्लीज ठीक है ठीक है अर्वंद बाजपेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूं आप गलत उधारन देकर इसलिए फस गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूं दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़े से हमारा शो नंबर वन है लेकिन चुनाफ के वक्त वोटर बेगुसराय का आकर दिल्ली में वोट नहीं डालेगा और दिल् अमयों को क्या दिक्कत सो जाती है उनके नेता है जहां से उनको लगएगा चुनाफ जीतने के सितीव बनेगी वहां से वोतर जाएंगे मैदन में झाल हुँ क बूल गए खालिद को आज तक जवान पर नाम नहीं आएगा खालिद की बेल क्यों नहीं हो इसे लोगों को वोट मिलेगा और जिंदिगे बर ये सक्स को गाली देते रहे आज कॉंग्लेस के पाले में खड़े हो गए और ऐसे सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा ये देश की को गुमरान नहीं कर सकते हैं करेंगे लाल की क्या बैक्राउंड है लेफ्टिस रहे ना पूरी जिंदिगी कॉंग्रेस को गाली देते रहे कि नहीं देते रहे सबसे ज़्यादा अगर मुखर कोई होता था तो ये लेफ्ट वाली लोग होते थे आज ये बड़े-बारे इत टालाफ वालों का हो गया है इनके मुक्यमत्री भी जेल में हैं सुचोजियत आप भी जैल में है पंजाम में 3-4 मिनिस्टटर्ट जैल मैं क्या ओलेंगे चुनाव में देश की जनता को ये जादा देर अपूर्ख नहीं बना पाएंगे घुम्रा नहीं कर पाएंगे ये बा दिल्ली की जनता भी देख रही है किस मुझे चुनाव में जीतने की क्लेम कर रहे यह तो इनको बताना पड़ेगा देश की जनता को हमें कोई अतरज नहीं है कर दो बात नहीं की नेताओं के और से ठीक है सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादव के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़े नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रसाद्य यादव सबस्वेजरे बिहार से बाहर भेग दिया गया है इसमें रती भर बूम वे सचा है कि यह आप लोगर प्रता में बहुत आ गए हैं और ये बात भी सबको मालूम है कहीं वह एजूकेशन में कंपीट कर पाएंगे नहीं कर पाएंगे कहीं ब्यार की जंता के विश्वास उनकी दरफ चला गया तो क्या होगा लेकिन यह भूल जाते हैं कि चिराग पासवन भी ब्यार में हैं वह भी उनीका भी कद वह है जो इन लोगों का है और ब्यार की जो भविश्य है वह चिराग पासवन में भी दिखता है लालू यादव किसको काटेंगी फॉल्टिक्स में कोई काटेंगी थोड़ी जर के लिए तो काटेंगे लिए नहीं चाहते हैं कि तेजस्पी यादव कि शवी कंजोर हो इसलिए कनहया कुमार उभरते वे लीटर उनको बाहर कट दिया गया शाज़े इसके बाद में फॉर अच्छा बोलीजे दस सेकंड बोलीजे शाज़े देखिए आपको मैं ब्रेकिंग न्यूस बता दूँ आपको चित्रा जी बहुत जरूरी है जो नारे भी लगनेंगे और यह कॉंग्रेस पार्टी और आम मुझे लगता है आपको लगता है उसके बाद भी कोई टकर होगी तो आप समझ जाएएगा और कनिया जी ने ना तो कभी इसके लिए माफी मांगी है इसके रावा अगर मैं आपको पता दू जो उनकी ट्वीट्स हैं अगर मैं शादी करूँगा तो अपनी बीवी से कि दोनों की बीच में मतलब हासेसपद है और एक पर फिर से कॉंग्रेस दिखा रहे हैं साफ तौर से क्या उसका चरित्र है क्या कितनी विरोदी सनातन विरोदी हिंदू विरोधी देश विरोधी है वो पूरी तरह से और यह उन्होंने आप सबूत भी दे दिया कानिया जी का कैंडिटेशर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी पार्टी के बारे में तुम सब जानते ही है तितरा ची मैं उतर देगा है मुझे लगता है इस पर तैसी जी आप जवाब दे दीजे बोलिए बोलिए मैं इस पह पहे यह कह रहे है हिंदू भी रोधी राजीश भाई को मुझे यह लोग कह रहे है इनसे मैं सुनूगा कुछ नहीं सुनूगा अब आगे की बार नारे लगेगे भविश्य में इस तरह के नारे मेरे भारत मेरी दीश लिए यह भाजपा की ओफिशल प्रवक्ता ने आज त चितरा जी आज तक की और राहुल कवल की रिपोर्टी मैं अपने चिसी के बीच में ने बोलता हूँ आप में आपका सम्मानित कैस्ट तुछिता जी बात हो जाए शाज़ाज सब्सक्राइब बोलेगा वो जैसे ही चुपोंगे मैं आप से जवाब देलूंगी मैं आपसे तैंक यू चित्रा जी चित्रा जी ये आज तक थी इंडिया टुडे की और आपके कलीग राहुल कवल की एक्स्क्लूजिव रिपोर्ट थी कि वो जो नारे लगाए गए थे ये बाहर से थे वो और फॉरेंसिक जाज गलत थी ये आज तक की जाज थी ये चित्रा जी चित्रा जी चित्रा जी आया इस पर बाजपई जी ने तर्क दिये उस तर्क से या चित्रा जी इसे नहीं होता ने डिवेट चित्रा जी नहीं इसे डिवेट करता हूँ आप मुझे माफ के तीजे में जा रहा हूँ अगर आप लाइब डिवेट में आप चार बार ये कहेंगे कि मैं छोड़कर चला जाओंगा तो सर मैं पकड़ की तो बैठी नियुक्त आप छोड़कर जा सकते हैं लेकि अपर सिक्ष्टा होते हैं तो एक दूसरे के बीच में क्रॉस्ट्ट करते हैं अगर हम rally में speech दे रहे होते हैं तो वहाँ पर one way communication होता है आप भी जानते हैं इस बात को आप इतने senior हैं अगर मैं नहीं चाहूंगे आप छोड़कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाजय उसके बाद जबाद देंगी वो लिए अगर हमें कोई genuine बात पे रोके मैं इस चीज को मानता हूँ यह रोकते था कि हमारी बात ना जाए लेकिन अपनी बात समाप करना जाता हूँ बाद पर जी ने कुछ बुद्ध उठा है उन मुद्धों में तर्थ था हम उस पर अपोस कर सकते हैं हम कह सकते चिराग जी बड़े नेता है चीजे स्वी बड़े नेता है का नहीं है का नहीं है उस चीज़ पे मैं डिबेट करने को त्यार हूँ वह अच्छी डिबेट है यहां आकर कहना hypothetically दो रास्ट्र पार्टी देश के तोड़ने के नारे लगाने वाने चुनुके दाग चित्रा जी आप कितना बोले है जबाद जबाद इस्वार जी बाकाइदा हाई कॉड्ड में पेंडिंगे इन्हों ने भी बी क्या-क्या कि प्रसेक्यूट नहीं हुआ ना तो हमारी एजिंसी है और ये तो इनका ये तो इनका दावा है और ये तो इनका झूट है չूट है ये जानते हैं गर मामना चल रहा होता है तो जाहिर एक कॉर्स इस पे तेह करता है और सारे की सारा प्रूफ सब के सामने दिया गया है ऐसा कोई भी क्लीन चिट नहीं दिया गया है कनेया कुमार को कि उन्होंने उस वग्च अमर खालीद ये सब नारे लगा रहे थे तो वह वहाँ पे मौझूद नहीं थे और उन्होंने उसके साथ समर्थन नहीं किया बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम होगना इसकर आया है नहीं उसके लिए कभी माफी मांगी है तो क्यों नहीं हम मानें कि आप फिसमें वह नारे नहीं लगाएंगे इसी जिस वक्तत्व के लिए जिस भारत विरोधी नारों के लिए आपने उनका चैन किया है और आपने उनको उमीदवार बना है तो आपको क्या लगता है कि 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 और तरीके के आशंका होगी कि वो इनारे नहीं लगाएंगे आपकी सोच है यह पुरी तरह से दर्शाती है कि जो इंसान इस तरह के भाशन और गनाईज करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और उम्मीदवार बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे यह कि नहीं कनहिया कुमार तो देश जोडने वाले लोगों में से हैं भारत जोडो यातरा में जो लोग मौजूद होते हैं क्यों इनमें से एक है भारत तोडो यातरा का में एहम भूमिका निभाने वाला कनहिया कुमार उसको प्रतीक बना करेया कुमार की रैली में और यह पूछेगा कितने शर्मिंदा हो भाई तुम हमारे सुप्रीम कोड को लेकर बताओ देश की बरबादी की मनोकाबना करते हो है ना इसके लिए अरे देश की आबादी होगी देश की समर्दी होगी इसानला तब कहते ना तब मानते देश चित् ले लेती हो फिर उसके बाद बरना दो लोगों में यह डिवेट रह जाएगी दो लोगों राजिश गुपता जी आपकी पास आते वे अब बीजेपी इस परसेप्चन को बहुत बड़े पैमाने पर लेकर जा रही है और मेरे सवाल यह राजिश गुपता जी देखिए पर एक सर्फा मुकाबला है 50-55 फीसदी से जादा वोट उनको हासल हुए है दोनों लोग मिल भी जाएंगे अगर तो क्या कर लेंगे आप मनोश्तिवारी जी का वोट प्रतिशत में तो दोनों मिल कर भी उनका कुछ भी बिगारते वे दिखाईनी दे रहे हैं अगर 2019 के लि देंगे दुनिया बदल देंगे 2019 के चुनाव में पुलवावा के ऊपर खेला गया सेनाव के ऊपर वोट मांग लिया गया इस बार वह वाला चुनाव नहीं है लोग समझ चुके हैं कि इलेक्टरल बॉंड का धंदा करने वाली पार्टी जो विपक्षियों को बंद गेल मे अरे मैं कौन सनातर के खिलाफ है नवजय बड़ा अचंबा होता है जो लोग सनातर को मानते ही नहीं वो सनातर की बात करने लगते हैं मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे आईए मैं तो दो बार का विदाए कूँ मैं तो जमीन पे चलता हूँ अब जमीन पे आईए मेरे साथ म राष्टबाद दूसी तरफ जो खलीफाए तुक्डे तुक्डे गैंग है जो सबसे बड़ा उसका प्रतीक है उनको खड़ा किया आया है तो सोचने वाली बात है कि क्यों ऐसा कर रही है कॉंग्रेस अपने साथ आम आदमी पार्टी अपने साथ और मुझे लगता नहीं कि किसी तरह से भी काटे की टककर है और ये मुझे अफसोस होता है कि बेगु सराय में हमने देखा क्या जल्वा था कर नहीं या भाई साब का अब यह वही जल्वा यहां पर बिखेरेंगे दर दर एक स्टेट से दूसरे स्टेट जाते हैं और सिर्फ और सिर्फ गाली बगते ह हैं कि तुकडे तुकडे गाइंग भारत को तोड़ने वाले जो लोग हैं जो भाजन करके जिनको मज़ा आता है यह उसे और इस बार फिर से कॉंग्रेस से साबित कर दिया है कि जिस सरा से राहुल गांधी बाकाइदा जर्मिनी जाकर इंगलेंड जाकर भारत का अपमान कर करते हैं तिरसकार करते हैं एक-एक संस्थान का मजाक उडाते हैं जिससे मनी शंका रयर जाते हैं रशलमान कुर्ची जाते हैं पाकिस्तान से भीक मांगते हैं कि भई हमारी सरकार बदल दो जिस तरह से लगातार हम देख रहे हैं चाहे सर्जिकल स्ट्राइक हो चाहे और ज राजन करने वाली जो ताकते हैं उसके सरगना उसके प्रतीक को खड़ा किया गया है राश्टरवादी ही नहीं ऐसे लोगों को जो कर्मत इतने हैं तो मुझे लगता है बहुत ही अफसोस की बात है कि कॉंग्रेस ने इस बात की तदीक कर लिया है और मान लिया है कि वाकई में वो शेहनशाय आजम है तुकड़े तुकड़े गैंग के ठीक है मैं बात कर लेती हूँ राजेशी सीधे आपके पास आते हुए अब बार बार करने अकुमार के ओपर तुकड़े तुकड़े गैंग कहकर ये लोग बार कर रहे हैं सनावाद्वी पार्टी और कॉंग्रेस खड़ी है ऐसे में बचाफ करना कि आप लोगों के लिए मुश्किल नहीं हो जाएगा राजेशी देखे चित्रा जी भाजपा का ये काम है कि वो एक ब्रांडिंग करने की कोशिश करती है अर्विन केद्रिवाल जी पे कोई नाम नहीं किसी चार्ड शीट में नाम नहीं एफ आईयर में नाम नहीं लेकिन शराब सरगना शीश महल संजे सिंग जी का कोई लिना दिना नहीं जिन चीजों से टिकेट ब्लै किया हर एक के ओपर एक ब्रांडिंग करनी है तुकड़े तुकड़े गैंग अरे भाई अगर ऐसी कोई बात है उसमें कोई सच्चाई है तो आपके पास में सारी एजनसीज है आप इस देश में एजनसीज को 49 पार्टियों के इलावा जिसके सा नयाले पर भरोसा नहीं है वैसे मुझे पता नहीं है क्योंकि जब दिल्ली के फिवर में नयाले ने एक आदेश पारित करा कि दिल्ली को पावर है ट्रांस पर पोस्टिंग की वो भी आपने संसेट में छीन लिया तो ये सिरफ ब्रैंडिंग करते हैं लोगों के मनों में को डालने की देश को असली बाटने का काम केस पेंडिंग है आपको पता है कि अपने लोगों के अंदरी ये बाटते हैं सिर्फ जीतने के लिए शाल जाजा जी आप जब आप दे दीजिए इसके बाद बाकी बाटते हैं बिल्कुल जली से चित्रा जी करहिया कुमार के खिलाफ केस अभी पेंडिंग है दूसरी बात भाई साब जो बोल रहते शायद जानते नहीं कि ब्रैंडिंग ए एक्सपर्ट तो सबसे बड़े ये और इनका तो आगाज हुआ था ना अस finest लात से इनका अजाम देखा अपने क्या हो गया शराब पर और यही इनकी कहानी है झारू से दारू टक की और इनको क्या पता नहीं क्या हो रहा है इस वक्त कि अनको पता है कि मनी से सॉडिया भी अभी थमीन बेली तक कि निम मिली द ठीक है जाने के लिए और वाकादा केस करने के लिए इनों ने मन्जूरी दी थी भूल जाते हैं भाइसाब हम लोगो याद रहता है ठीक है हाँ बोले राजे जी मैं जवाब दूँ और न्यायले रहत नहीं दे रहा है ना मुख्यमंद्री को चित्रा जी बिल्कुल ठीक कहा कि हमने हमने मंदूरी दी थी हम तो हम तो कह रहे हैं अगर कुछ कराए तो किसी को पकड़ लो ना तो आपके एजनसी क्या कर रही है शाधिय कि अपने कहा कि आपने का ट्राइल अभी पेंडिंग है अगर कोई आदमी देश के खिलाप बोल रहा है ट्राइल पेंडिंग चलता रहा आर्विन केजरिवाल जी को तो आपने पीमें बंद कर दिया इतनी क्या जल्दी थी और जो आदमी तुक्डे-टुक्डे की बात कर तो उसके ट्राइल पेंडिंग है इतना लेट करा गया और यूपी तो एक ने करो यूपी एक सरकार ने बनाया था यह अगलता ही नहीं हूं पर रहते हैं प्लीज पुनावाला जी आपके पास आते हुए प्लीज तैसीन पुनावाला जी कॉंग्रेस पार्टी राश्ट्रिया पार्टी है लेकिन क्या उसको आर जेडी के पिछलगो पार्टी के तौर पर विवहार करना पड़ा है बिहार में या रूप बीजेपी बाले लगा रहे हैं ये कहते हुए कि बेगुसराय से पछली बार चुनाव लड़े हार गए दुबारा से चुनावी मैदान में जाने वाले थे लेकिन लालू यादब को तेजस्वी आदब में साफ कह दिया कि ये बिहार में नहीं रहेंगे इनको बाहर भेजिए इस वज हम दो या तीन चीज को समझ लेते हैं भाजपा के प्रवक्ता यहां कहते हैं कि दीश को तोड़ने की साधिश्ट के मान लिए इन्हों ने का कि दीश को टुखड़े टुखड़ा करना चाहते हैं और ये बात मानने में प्रधान मंत्री जी ने भी कही अब आप सोचे चितर और रहा है और ये लोग आज तक उसको प्रोसिक्यूट नहीं कर पाएं अच्छा खुद ही कहते हैं कि प्रोसिक्यूशन की जो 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 इजाज़त है वह आम आदमी पार्टी की सदकार या एची साधी मैं इसे डिवेट नहीं करता हूँ मैं आप जानते हैं आप या करने वाले तो प्लीज आप इनको रोकिए हम उनके बीच में नहीं बोलते हैं मैं दो ये तीन चीज़ के नहीं अगर आप दुनिया के ताकत वर लोग है इतने आप ताकत वर क्या प्रश्य युक्रीन का वार लुकास है तो एक लड़का जो उधारी पे कैंटीन में खाना अंतराश्य ग्रूप्स के साथ आप आज तक उसको प्रोसिक्यूट नहीं कर पाएं आज तक को जेल में नहीं है अच्छा देखें मैं आपको दूसरा एक उधारन देता है आप ही के आज तक पर मैं आता था एनाए डेश की सबसे प्रथम इंवेस्टिगेटिंग एजंसी कि देश के तोड़ने की साधिश है उन्होंने आरोप लगाया कि माननिया प्रधान मंतरी को मारने की साधिश गौतम नवलखा ने यह इमेल निकला आज वो सारे केसे उन्होंने विड्रॉय किये और जो इमेल था वो गलत साबित हुआ यह एनाए ने मैं टीवी पे चाटी है अरे एस से लोग है जो इलेक्टरो बॉंजक का सारे उन लोगों से तुसारे गलत काम Śकाने mistशने बाले हो उचाहे इन इनके हिसाब से जो लोग money laundering करते हैं उनसे पैसे लेते इन लोग ये लोग देश को बचाएगे चलो मैं मान दिया कोई अच्छी पार्टी देश को बचाना चाहती वो कनहिया के उपर कोई आरोप लगा है इस बात पांच सालों दक लगातार करनेया कुमार ने बिहार में पूरी ताकत जोगी आंद में पता चला कि दूसरी पार्टी की नेता नहीं चाहते हैं फिर आप उनको दिल्ली लेकर आए इसका जवाब आपने नहीं दिया लेकिन मैं अर्विंद बाजपेजी की अपने उम्मीद्व अगर मैं आपको पूछू कि चित्रा जी आपका शो पांच बजे का नंबर वन शो आपकी स्टूडियो से नहीं करी क्या है मतूरा गए आज तब की स्ट्रा जी की स्ट्राइजी आपको जैसे करना आप करोगे शो यह कोई तर्क होता है कि भाजपा कहेगी कि कॉंग्रिस की स्ट्राइजी क्या है कि बारी है प्लीज ठीक है ठीक है ठीक है अर्विंद वाजपेजी से बात कर लो उसके बाद में आती हूं देखिए आप गलत उधारन देकर इसलिए फस्ट गये हैं क्योंकि मैं एंकरिंग जहां से भी करूं दर्शक आज तक देखने के लिए आता ही आता है इसी वज़े से हमारा शो नंबर वन है लेकिन चुनाफ के वक्त वोटर बेगुसराय का आकर दिल्ली में वोट नहीं डालेगा और दिल्ली का वोटर बेगुसराय में नहीं करती है उनके नेता हैं जहां से उनको लगेगा चुनाफ जीतने के सिती बनेगी वहां से उतर जाएंगे मैदान में कि हमें कोई अत्राज नहीं है कोई अत्राज बिल्कुल नहीं है लेकिन अत्राज देश की जनता को दिल्ली की जनता को है दिल्ली की जनता यह जानेगी कि इस आदमी का इत्यास क्या है यह आदमी का वो टुकड़े टुकड़े गैंग वाला जेन्यू में जो क्रिमिनल के एक् लोगों को वोट मिलेगा और जिंदिगे वर ये सक्स कांग्रेस को गाली देते रहें आज कांग्रेस के पाले में कड़े हो गए और ऐसी सक्सों को कौन एप्रिशेट करेगा ये देश की जन्ता को गुमरान नहीं कर सकते हैं करेंगे लाल की क्या बैकराउंड है कि अकेले नहीं लड़ सकते इसलिए तो मिल गए ने कांग्रेस और आप और दोनों को लोगे कांग्रेस की गर्दन तक ये ब्रस्टाचार में डूबे हुए हैं इनके सीर्ट सेनेता अभी भी वेल पे हैं और यही हाल आप वालों का हो गया है इनके मुक्यमत्री भी जेल मे हैं सतंदर जैनवी जेल में हैं पंजाम में तीन चार मिनिस्टर जेल में क्या बोलेंगे चुनाओं में देश की जनता को ये ज़्यादा देर अब मूर्ख नहीं बना पाएंगे गुम्रा नहीं कर पाएंगे ये बात तैय है और इसलिए मनोस्तिवारी जी जो काम की है और मनोस्तिवारी जी के पीछे चैरा है मोधी का चैरा मोधी का चैरा मतलब मोधी की घरंटी मतलब मोधी की विश्रिसनीता दस सालों के जो काम है वो दिल्ली की जनता भी देख रही है देश की जनता भी देख रही है क्या बात देंगे किस मूसे चनाओं में जीतने क्लेम कर र देखे जेडियू के नेताओं के ओर से बीजेपी के नेताओं के ओर से ठीक है सवाल ये पूछे जा रहे हैं कि तेजस्वी यादब के सामने किसी बड़े नेता को या कोई बेबाक लीडर ऐसा हो जो अच्छा बोलता हो उसको खड़ी नहीं होना देना जाते हैं लालू प्रस पात तो सभी है कि कनईया वाक्पॉत्ता में तैजस्वी से बहुत आ गए हैं कर् feat अगर कना की जर्म से लोग आ गए तो कहीं तैजस्वी जो साहित education एंकी सबको मौलुम है कहीं वी ऐजुकेशन में कंपीट कर में भी दिखता है लालु यादव किसको काटेंगी पॉल्टिक्स में कोई काटेंगी तो थोड़ी जार के लिए तो आप नहीं चाहते हैं कि तेजस्पी यादव कि शवी कमजोर हो इस लिए कनहया कुमार उभरते वे लीडर उनको बाहर कर दिया गया शाज़े इसके बाद मे दस सेकंड बोलीजे शाज़े देखिए आपको मैं ब्रेकिंग न्यूस बता दूँ आपको चित्रा जी बहुत जरूरी है जो नारे भी लगनेंगे और यह कॉंग्रेस पार्टी और आम आदनी मिलकर जो नारे लगाएंगी वही सारे नारे हैं जो कनहया जे लगाते थे आपको लगता है उसके बाद भी कोई टकर होगी तो आप समझ जाएएगा और कनहिया जी ने ना तो कभी इसके लिए माफी मांगी है इसके रावा अगर मैं आपको पता दू जो उनकी ट्वीट्स हैं अगर मैं शादी करूँगा तो अपनी बीवी से कहूँगा कि अपना अपना नाम कर दो भारत माता की जै सोचिए ये किस तरह की बाते जो शक्स करता है वो है और ये नारे होंगे कॉंग्रेस और आम आदमी पार्टी के और आप सोच रही कि कोई जंग होगी दोनों की बीच में मतलब हासेस्पद है और एक बर फिर से कॉंग्रेस दिखा रही ह साफ तोर से कि क्या उसका क्या चरितर है क्या कितनी विरोधी सनातन विरोधी हिंदू विरोधी देश विरोधी है वो पूरी तरह से और ये उन्होंने आप सबूत भी दे दिया कनहिया जी का कैंडिटेशर इस बात का सबूत है कि पूरी तरह से भारत विरोधी है कॉंग्र पर चवाब देता हूं, तीन या चास चीज शाजिया ने कही, एक के कॉंग्रेस और आम आपनी पार्टी हिंदु विरोधी, मैं दुवारा से कहता हूं, बीफ कंपनी से चंदा, इन लोगों ने चंदा का धंदा किया, बीफ कंपनी से, धाइसो करोड रुपे, ये कह रहे हैं इनसे में सुनूगा, कुछ नहीं सुनूगा, अब आगे की बार, नारे लगेगे भविश्य में, इस तरह के नारे मेरे भारत मेरे दीश लिखिला, ये भाजपा की ओफिशल प्रवक्ता ने आज तक के मंच पेका है, अब चित्राजी में आपसे अगर करता हूं, हाठ कवल की रिपार्टी, मैं अपनी चिस्राजी में दिए छोड़ दोगा, आप मैं किसी के बीच में ने बोलता हूं, हम आपका सम्मानित कैस तो, चिता जी आप को स्टेपिं करना हूं, हाथ तुटि पलीजिज उनके बात हुजाए, तरह तुटिजी, प्लीज उनके बात हु आज तक की जाज थी, यह कोट में भी साविट हुई गलत नहीं, यह रिपोर्ट गलत निकली, यह जो नारे निकले, उसके बावचूद आज तक के मंच पर आके दो पुलिटिकल राश्ट्रिय पार्टी के बारे में भाजपा के प्रवक्ता इस तरह के छूट कहरे, चित्रा कि आपको और आज तक को यह लगता है, कि कॉंग्रस और आम आदमी पार्टी इस तरह के नारे लगाएगे जो भाजपा कह दिए, और यह फ्यूचर में लगाएगे करने के लिए, यह किस तरह की बात ही हो रही है, आप तर्खों पे इसका विरूट कीजिए, आपके शुप रही हो सब्सक्राइब लगेगा, तो वो इंटरफ करेंगी रहा है, ठीक है, अप मेरे बात में अपने दस बात हम की देदी है, कि मैं छोड़ देता हूँ, अगर आप के लिए चोड़ का जाना है, क्यों रोप होगी है, हम जब भी दिवेट नहीं आते हैं, शाजा जी का आ कि अघर वा सपर्म किता ना अप्ना को सवस् stato करते हैं कि अगर एक हम रैली-पीचा होते हैं तो वहां पर वहनविकनिकेश्न होता है आप भी जानते हैं अजब सब्छाने की जूरत नहीं है एनिवे मैं नहीं चाहूंगे आप छोड़ कर जाएं दो लाइन में अपनी बात पूरी करें शाजय उसके बाद जबाब देंगी बोलिए उन मुद्व में तर्थ था हम उस पर अपोस कर सकते हम कह सकते चिराग जी बड़े नेता है कर नहीं है कर नहीं है उस चीज़ पे मैं डिबेट करने को त्यार हूँ वह अच्छी डिबेट है यहां आकर कहना हाइपोटेटिकली दो राष्ट्र पार्टी देश के तोड़ने के नारे लगाने वाले चुनूब के दागया और भाजपा के राष्ट्र प्रवक्ता आज तक के पावन मंच पे इक है इसमें मुझे सक्त अबजेक्शन है चित्रा जी और यह इस बास के आधार पर यह कह र ले देंगी जी जी चित्रा जी मैं आपसे यह कहना चारी हूं कि देखे इस बात के लिए कनहिया कुमार जी जाने जाते हैं यह पूरा केस जो है बाकाइदा हाइपार्ट में पेंडिंग है इन्होंने अभी भी क्या क्या कि प्रॉसीक्यूट नहीं हुआ ना तो हमारी एज कुई भी क्लीं टिट नहीं दिया गया है कनहिया कुमार को कि उन्होंने उस वक्ड़ जामर खालीद ये सब नारे लगा रहे थे तो वह वहाँ पे मौझा नहीं थे और उन्होंने उसके साथ समर्थन नीक्या बलकि उन्होंने पूरा प्रोग्राम हौगistonा इसकर आया है न नारे नहीं लगाएंगे आपकी सोच है ये पुरी तरह से दर्शाती है कि जो इंसान इस तरह के भाशन और गनाईज करता है जिस पर केश चल रहा है उसी को आपने प्रतीक बनाए है अपना और उम्मीद्वार बनाए है कोई क्या कहेगा किसको किसको आप कहते पिरेंगे ये कि नहीं कनहिया कुमार तो देश जोडने वाले लोगों में से हैं भारत जोडो यातरा में जो लोग मौजूत होते हैं कि उनमें से एक है भारत तोडो यातरा का में एहम भूमिका निभाने वाला कनहिया कुमार उसको प्रतीक बनाया है कॉंग्रेस पार्टी ने और आपने इसको सुभी कारा है ये देश जान ले और मुझे नारे लगे थे जो सबसे भद्दे और गंदे नारे थे मुझे लगता है उसके लिए अभी तक जो माफी नहीं मांगी गई एक एक इनसान जाएगा करिया कुमार की रैली में और ये पूछेगा